Good morning everyone. Good morning guys. Is it audible? Voice clear है आप लोगों को? Good morning, good morning to everyone. Share कर दीजिए लेक्चर ताकि और लोग भी हमारे साथ ज्वाइन कर सकें। पहले कोई रिप्लाई करेगा, is it audible और not? Okay, thank you so much, thank you. So welcome to TLS Online, and, uh, here we are starting. Okay, very fine. Here we are starting with the mega revision series for your CSIR 2022, January 2022 examination. आज से हम लोग ऑलमोस्ट एक महीने में सभी यूनिट्स का, ठीक है, different different faculty members almost सभी यूनिट का आप लोगों को लाइव रिवीजन कराएँगे। ऑलमोस्ट सारे के सारे टॉपिक्स कवर होंगे, जितने भी सारे आपके सिलेबस में टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, वो सारे के सारे शुरू होंगे। शुरुआत करने से पहले कुछ चीजें हम आपको बताना चाहेंगे। Good morning, good morning to everyone, good morning, welcome. चलिए शुरुआत करने से पहले कुछ चीजें जो आपके लिए जानना जरूरी है, that is at different time. Good morning Saumya. अलग अलग टाइम ड्यूरेशन पे ऑलमोस्ट थ्रू आउट द डे आपको अलग अलग फैकल्टी अलग अलग यूनिट्स कवर कराएँगे। जैसे मॉर्निंग में मैं और आशीष सर आपको, okay okay okay, thank you, thank you, हाँ सारी यूनिट्स प्रिपेयर हो जाएँगी, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो मैं बात कर रही थी, जैसे अगर आप मॉर्निंग का स्लॉट देखें, एक मिनट होल्ड करेंगे, मॉर्निंग के स्लॉट में मी एंड आशीष सर, ठीक है, 10 टू अराउंड 12:30 आप लोगों को अभी फिलहाल के लिए इन द फर्स्ट वीक हम लोग यूनिट 1 पढ़ा रहे हैं, ठीक है। देन उसके बाद लेटर आपके 1 बजे से टिल 3 और 2:30 आपको एप्टीट्यूड का रिवीजन मिलेगा, including the topics as well as topics as well as the questions, ठीक है, दोनों ही चीजें। देन नेक्स्ट आपको श्रुति मैम रिवाइज कराएँगी, Shruti ma'am and Ashutosh sir, ठीक है। This will be starting from 5 and then later on Vineet sir will start with ecology revision, ठीक है। तो ये फिलहाल इस वीक का शेड्यूल है। इस वीक के शेड्यूल को आप इस तरीके से फॉलो कर सकते हैं। अगर आपने कोई भी यूनिट छोड़ी हुई है या फिर आप कोई भी यूनिट ऐसी है जो आपको डिफिकल्ट लगती है, आपको नहीं समझ में आता है कि उस यूनिट से क्या-क्या हमें प्रिपेयर करना है और क्या छोड़ देना है, तो ये सारी की सारी चीजें आपको सारे फैकल्टी मेंबर्स डिटेल करेंगे कि आप किस इंपॉर्टेंट पार्ट को आप ध्यान रख सकते हैं और कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट को आप छोड़ सकते हैं, ताकि जो भी एग्जाम है, जो भी अपकमिंग एग्जाम है, उसमें आप मैक्सिमम मार्क्स अटेन कर सकें। ठीक, another information, during this one month, जितने जिस like from today it is 27 up till 27th of January, अगर आप इसी रिवीजन वाले सेशन में अगर आप हमारा वन ईयर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं, one year registration is open, तो अगर आप हमारा वन ईयर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं, so you can use the code TLS10 और रिवाइज, इनमें से कोई भी कोड आप यूज कर सकते हैं, so you can avail a 10% discount. ये भी एक्सक्लूसिव वन मंथ के लिए है। जितने ड्यूरेशन में हमारे रिवीजन सीरीज चल रही है, डिफरेंट डिफरेंट फैकल्टी मेंबर्स आपको डिफरेंट डिफरेंट कोड्स बताएंगे। इन कोड्स का आप यूज करके हमारा वन ईयर सब्सक्रिप्शन में, that will be a paid subscription, हमारी क्लासेस जो कि सिस्को वेबएक्स पे होती हैं, आप सभी लोगों को पता होगा, तो सिस्को वेबएक्स में जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं वन ईयर सब्सक्रिप्शन, जो लोग भी अपकमिंग एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता है in the year 2022 you will be getting 3 exams. एक एग्जाम आप लोगों को जनवरी में मिलेगा, दूसरा एग्जाम आपको जून में मिलेगा, and another exam you will be having in December. तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो लोग भी शुरुआत से they are in the last year of your post graduation, जो लोग भी शुरुआत से स्टार्टिंग करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि वो शुरुआत से प्रिपरेशन कर सकते हैं। सारे के सारे यूनिट्स पढ़ाए जाएंगे, कुछ भी नहीं छोड़ा जाएगा, so that you can easily qualify your CS exam, CSIR exam. Is it fine? मेरी बात क्लियर है सभी को? चलिए, तो starting with the first unit, पहली यूनिट से शुरुआत करते हैं। ठीक, that is your molecular molecules and their interactions relevant to biology. ठीक है, ओके ओके, बिल्कुल बिल्कुल सभी कुछ पढ़ाया जाएगा निहारिका जी, सभी कुछ पढ़ाया जाएगा, परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं। And plus you will also get this PPT. ठीक है, लेक्चर के एंड में आपको ये पीपीटी भी शेयर कर दी जाएगी, तो that is very very good good I suppose. आप लोगों को नोट्स भी इस फॉर्म में मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। तो यूनिट वन की अगर हम पहले सेक्शन की बात करें तो इसमें कुछ भी ज्यादा कुछ नहीं है। सिंपली आप लोगों को स्ट्रक्चर ऑफ एटम देखना है, मॉलिक्यूल देखना है, कुछ बायोमोलिक्यूल्स के बारे में जानना है, कुछ कंपाउंड्स टेलीग्राम ग्रुप पे। Jyoti ji, you can join the Telegram group, Trimbak life sciences के नाम से आपके पास टेलीग्राम ग्रुप है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, आपको पीपीटी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए फाइन। तो अगर हम केमिकल फाउंडेशंस की बात करें तो ध्यान से समझने की कोशिश करिए।
सबसे पहले एटम्स, structure ऑफ एटम्स को देखते हैं, उसके बाद आगे बात करेंगे। तो structure ऑफ एटम्स में आपको क्या-क्या याद रखना है, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। सभी लोगों को पता होगा, चाहे आपके प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो, सभी कुछ, सभी कुछ किसके बने हुए होते हैं, एटम्स के बने हुए होते हैं। इवन इफ वी डिस्कवरी की बात करें तो सबसे पहले discovery was, it was done by a scientist which is known as Laurent Lavoisier, ठीक है। He noted the chemical simplicity of the mineral world and contrasted it with the complexity of the plant and animal world. तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सिंपली एक रिलेशन स्टैब्लिश किया inorganic, good morning Nikita, inorganic world में और ऑर्गेनिक वर्ल्ड में, जिसे हम प्लांट और एनिमल वर्ल्ड बोलते हैं। ही ऑल्सो नोटेड डाउन कि जितने भी सारे प्लांट और एनिमल वर्ल्ड हैं, they are essentially composed of some inorganic, inorganic molecules, और इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में भी सबसे ज्यादा जो थे that was carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Abundance की बात करें so carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen comprises of 99% of the mass of both plant and animal world. Then later आपको और भी बहुत सारे कंपाउंड मिलते हैं, बट अगर ज्यादातर कंपाउंड्स की हम बात करें so it is either carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Even इनकी, uh, इवन इनकी प्रोबेबिलिटी या इवन इनकी अबंडेंस भी इसी ऑर्डर में होती है। सबसे ज्यादा abundant carbon, then hydrogen, then oxygen and then nitrogen. इसीलिए जितने भी सारे बायोमोलिक्यूल्स हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करिए, जितने भी सारे बायोमोलिक्यूल्स हैं उनको बोला जाता है that they are derivatives of hydrocarbon. Derivatives of hydrocarbon का क्या मतलब है कि इसमें एसेंशियली कार्बन तो होगा ही होगा और कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए आपको हाइड्रोजन मिलेगा। अब एक क्वेश्चन अराइज होता है that why carbon is most abundant. So this question, that is why carbon is most abundant, this has simply the answer due to the bonding versatility of carbon. Bonding versatility का क्या मतलब है? कार्बन सिंपली अपने साथ सिंगल बॉन्ड बना सकता है अपनी ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। It can also form double bond with itself, also it can form the triple bond with itself. Even अगर कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करें तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में एक सिंगल बॉन्ड मिलता है। Then it can also bond with oxygen, double bond से ये कार्बन ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर सकता है एंड ट्रिपल बॉन्ड से ये नाइट्रोजन के साथ बाइंड कर सकता है। तो जितने भी सारे आपके मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट्स हैं जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इसमें ध्यान से समझेंगे कार्बन जो कि सेंट्रल मेटल आयन है या सेंट्रल मेटल एटम है, ये सिंगल बॉन्ड बना सकता है हाइड्रोजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बना सकता है और नाइट्रोजन के साथ ट्रिपल बॉन्ड बना सकता है।
Okay, okay, yes, yes, correct, correct. तो यहाँ पर जितने भी सारे आपको पीरियोडिक टेबल में एटम्स मिलते हैं या मॉलिक्यूल्स मिलते हैं, they are almost more than 90। उनमें से 30 are essentially required in our body, that is in plants and animals. तो बायोमोलिक्यूल्स का अगर हम कैरेक्टराइजेशन देखें तो यहाँ पर आपको एक पीरियोडिक टेबल दिया हुआ है। इस पीरियोडिक टेबल में रेड कलर से जितने भी सारे एलिमेंट्स मार्क किए गए हैं, they are your bulk elements. ये सारे के सारे आपके बल्क एलिमेंट्स हैं। तो बल्क एलिमेंट्स हम कैसे कैरेक्टराइज करेंगे? The bulk elements, they are the major components of cells and tissues. तो बल्क एलिमेंट्स को हम बोल सकते हैं they are the major component, major components of cells and tissues. Also अगर ये मेजर कंपोनेंट है, ज्यादा से ज्यादा structure बनाएँगे सेल्स और टिश्यू का, so they will be essentially required in our diet. तो बल्क एलिमेंट्स की हम बात करें तो अगर बल्क एलिमेंट है hydrogen, sodium, potassium, calcium, carbon, nitrogen, oxygen, phosphorus, sulphur and chloride. बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, हमेशा याद रखेंगे। Then second, if we talk about trace elements, they are required in micro quantities. Micro quantities का क्या मतलब है? फ्यू मिलीग्राम्स इनके इनफ होते हैं to perform the essential function. जैसे कि अगर हम हीमोग्लोबिन की बात करते हैं तो हीमोग्लोबिन का कोफैक्टर होता है iron, which is an example of trace element. अगर आयरन का एब्सेंस होगा तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी नहीं कर पाएगा। ऑल्दो आयरन का कॉम्पोजिशन सिर्फ 0.03% होता है हीमोग्लोबिन में, but it is essentially required for the transport of oxygen. तो ट्रेस एलिमेंट्स जितने भी होंगे वो कम क्वांटिटी में उनकी जरूरत होगी। They are also provided by the diet. Trace elements के एग्जाम्पल हैं जितने भी आपको येलो कलर से दिख रहे हैं, that is magnesium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, selenium. और सिर्फ तीन ऐसे एलिमेंट हैं, they have the molecular weight higher than selenium, that is your molybdenum, iodine and tungsten. ये बात समझ में आ रही है? तो इससे याद क्या रखना है, पहली स्लाइड से आपको याद रखना है कि सबसे ज्यादा अबंडेंट एलिमेंट कौन से होते हैं, that is your carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. 99% of mass compose करते हैं। Then later other elements, they can be divided into two categories, that is your bulk element and trace element. Bulk element जो ज्यादा क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होंगे, जो मेजर सेल्यूलर फंक्शंस करेंगे, component of cell and tissues के होंगे, that will be provided in the diet. इसमें मेजरली आपको Six plus four, ten bulk elements मिल जाएंगे। और ट्रेस एलिमेंट्स की बात करें तो ट्रेस एलिमेंट्स के ज्यादातर जो एलिमेंट्स हैं वो डी सबशेल के होंगे। अगर आप सबशेल्स के बारे में जानते होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यहां पर डी सबशेल के होंगे। सिर्फ तीन ऐसे एलिमेंट्स होंगे जिनका मॉलिक्यूलर वेट सेलेनियम से ज्यादा होगा, that is your molybdenum, iodine and tungsten. Is it clear? Shall I move further? इतनी बात समझ में आती है? बोलिए, सभी लोग कॉपी पेन लेके बैठे हैं, नोट करते हुए चल रहे हैं या नहीं? जो भी आपको पॉइंट नया लगे उसको आप नोट करते हुए चल सकते हैं। तो मूविंग फर्दर, जैसे हम बॉन्डिंग वर्सेटैलिटी ऑफ कार्बन की बात कर रहे थे, ठीक, बॉन्डिंग वर्सेटैलिटी ऑफ कार्बन की बात कर रहे थे, उसी में यहां पर आपको एक इमेज दी गई है, एक फिगर दिया गया है। कार्बन की सबशेल में प्रेजेंट होते हैं चार इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अगर हम कार्बन का कॉन्फ़िगरेशन देखें, so that is one s two, two s two and two p two, या इसी को हम टू कॉमा फोर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। That means it outermost shell has four electrons. To complete it its octet, इस ये क्या करता है, ये जनरली कोवैलेंट बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करता है। कोवैलेंट और आयनिक बॉन्डिंग में क्या बेसिक डिफरेंस है? कोवैलेंट बॉन्डिंग की जब भी हम बात करते हैं तो कोवैलेंट बॉन्डिंग हमेशा शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से होती है। यहीं पर अगर हम इसको आयोनिक बॉन्ड से कंपेयर करें तो आयोनिक बॉन्ड हमेशा क्रिस्टल लैटिस का फॉर्मेशन करते हैं और क्रिस्टल लैटिस के फॉर्मेशन के साथ साथ यहां पर आपकी डोनेशन और acceptance of electron is required. मतलब अगर कोई पॉजिटिवली चार्ज है तो वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके अपनी वैलेंस शेल कंप्लीट करता है, और अगर नेगेटिवली चार्ज एटम है तो वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करके अपनी वैलेंस शेल अटेन करता है in order to achieve its complete electronic configuration. और इस तरीके से इस तरीके से यहां को लैटिस फॉर्मेशन दिखता है, that is very ordered structure. इसको डिस्टर्ब करना बहुत मुश्किल होता है। यहीं पर अगर हम कोवैलेंट बॉन्डिंग की बात करें जो कि शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से होती है, इसमें सिंपली इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, सेंटर में आ जाते हैं दोनों एटम्स के, आपस में शेयर किए जाते हैं, such that the valency of both the atoms it is complete. तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो कार्बन हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाएगा, ऑक्सीजन के साथ सिंगल बॉन्ड भी बना सकता है, डबल बॉन्ड भी बना सकता है, नाइट्रोजन के साथ भी सिंगल बॉन्ड बना सकता है, डबल बॉन्ड बना सकता है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड बना सकता है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बना सकता है और even carbon carbon triple bond भी बना सकता है। अगर हम सिंगली बॉन्डेड की बात करें तो कार्बन मैक्सिमम चार कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड से एसोसिएट हो सकता है। This structure is known as a regular tetrahedron. Regular tetrahedron से क्या मतलब है? It simply forms the four corners of a pyramid like structure. यहां पर आपको जो बॉन्ड एंगल मिलता है that is 109 degree 5 minutes. इस तरीके का आपको बॉन्ड एंगल मिलता है। यहीं पर ध्यान से समझेंगे तो सिंगली बॉन्डेड में हमने मीथेन का structure अभी देखा, then doubly bonded में it leads to the formation of ethane. अगर दो कार्बन आपस में ज्वाइन करते हैं तो हाइड्रोजन इस तरीके से ओरिएंट हो जाता है और यहां पर आपको जो structure मिलता है कुछ इस तरीके का structure मिलता है। This is the structure of, of ethane. और अभी जो थोड़ी देर हमने पहले देखा था that was the structure of methane. तो ईथेन के structure में जो आपको याद रखना है that is two types of configuration. The first one is staggered configuration and the second one is eclipsed configuration. Staggered configuration कब अटेन होती है? स्टैगर्ड कॉन्फ़िगरेशन तब अटेन होती है, इसको इस तरीके से समझ सकते हैं। मान लीजिए ये आपका सामने वाला कार्बन है और ये पीछे वाला कार्बन है, then you have hydrogen, एक मिनट, एक minute, this is your front carbon having three hydrogen and this is your another carbon having three hydrogen. ये structure समझ में आता है? Yes, I can zoom a bit. Yes, I can zoom. अभी ठीक है, अभी ठीक है। तो ये structure समझ में आता है। तो when this structure, इस structure में जब दो हाइड्रोजन के बीच मैक्सिमम गैप होगा, मैक्सिमम गैप इसको हम कितना समझ सकते हैं? इसको हम समझ सकते हैं 60 डिग्री गैप, ठीक है। आ, सामने एक कार्बन लगा है और जस्ट पीछे एक कार्बन लगा है, दोनों कार्बन से अटैच तीन हाइड्रोजन होंगे। तीन हाइड्रोजन के बीच में अगर मैक्सिमम गैप होता है तो this is the maximum stable structure. इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है due to the least steric hindrance. यहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस सबसे कम होगा और स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। This structure it is known as staggered configuration. Staggered configuration. वहीं पर अगर हम दूसरे structure को एनालाइज करें जहां पर पहले कार्बन के ये हाइड्रोजन हो गए इस तरीके से, और जो दूसरे कार्बन के भी हाइड्रोजन है वो इस तरीके से, मतलब मिनिमम पॉसिबल डिस्टेंस पे अरेंज है, दोनों हाइड्रोजन एटम के बीच में मिनिमम पॉसिबल डिस्टेंस है। It can either be zero degree और it can be 180 degree. जब इस तरीके का कंफर्मेशन अटेन होता है, this is known as eclipsed conformation due to the maximum steric hindrance. यहां पर steric hindrance due to the near distance बहुत ज्यादा होगा, as a result of which it has maximum energy. इसकी एनर्जी उतनी ही ज्यादा होगी और स्टेबिलिटी उतनी ही कम होगी। तो यहीं पर आपको ये ग्राफ मेरे राइट हैंड साइड पे आप सभी लोगों को दिख रहा होगा, ध्यान से देखिए। Potential energy with respect to the torsion angles. तो ऊपर जितने भी आपको स्ट्रक्चर मिल रहे हैं दैट इज एक्लिप्स्ड, तो एक्लिप्स की एनर्जी सबसे ज्यादा होगी, that is around 12.1 kilo joule पर मोल। और जितने भी सारे स्टैगर्ड स्ट्रक्चर होंगे उन स्टैगर्ड स्ट्रक्चर की एनर्जी बहुत कम होगी। ऑल्सो ये 12.1 एनर्जी ये कोई बहुत ज्यादा एनर्जी नहीं है, है ना। So this all the staggered form, एक minute, all your eclipsed form they are interconvertible into the staggered form. ये आपस में रोटेट करके आपस में एक दूसरे के अबाउट इंटरकन्वर्ट हो सकते हैं। Is it clear? बात समझ में आ रही है? तो डबल बॉन्ड की अगर, सिंगल बॉन्ड की अगर हम बॉन्ड लेंथ की बात करें, ये भी याद रखने की जरूरत है, तो इट इज 0.154 नैनोमीटर्स सिंगल बॉन्ड की। वहीं पर अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की बात करें, so carbon carbon double bond has a bond length of 0.134 nanometers and carbon carbon triple bond has a bond length of 0.120 nanometers. तो सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ, जस्ट अ सेकंड, एक मिनट, कोई बात नहीं, गायब हो गया, खैर कोई बात नहीं, चलिए समझिए। तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की 0.154 nanometers, carbon carbon double bond की 0.134 nanometers and carbon carbon triple bond की इट इज point one two, point one two zero nanometers. तो सबसे ज्यादा, सबसे कम डिस्टेंस किसकी है? कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड की, दैट मींस ये सबसे ज्यादा स्टेबल बॉन्ड होगा। कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ है 0.134 नैनोमीटर्स, तो ये कंपैरेटिवली लेस स्टेबल होगा। Then third carbon carbon single bond की है bond length 0.154, that means it is least stable. तो अगर हम बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर बनाते हैं तो सबसे ज्यादा bond length carbon carbon single bond की, then carbon carbon double bond की, then carbon carbon triple bond की। बट अगर हम स्टेबिलिटी का ऑर्डर बनाते हैं तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा? Carbon carbon triple bond, then carbon carbon double bond and then carbon carbon single bond. ये ऑर्डर रिवर्स हो जाता है। Is it clear? ये बात समझ में आती है सभी लोगों को? ये बात सभी लोगों को समझ में आती है? तो मैं वापस से रिपीट कर रही हूं, ठीक है। जो लोग भी न्यू व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको मैं वापस से बताना चाहूंगी कि हमारा रिवीजन लेक्चर सीरीज चल रहा है, that is for 1 month. इस एक मंथ में अगर आप शुरुआत से preparation करना चाहते हैं तो हमारा ईयरली सब्सक्रिप्शन ओपन है। इस ईयरली सब्सक्रिप्शन के लिए आपको विजिट करना पड़ेगा हमारी वेबसाइट www.triambak.org पे। इस पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। You can use the code TLS10 और रिवाइज, इन दोनों ही कोड्स को आप यूज करके 10% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं।
ठीक है, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े। Good morning Pooja, very very good morning. तो ये बात हो गई कार्बन की। नाउ फर्दर इसी तरीके से बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स आपके मिल करके पूरा पूरा एक्वस फेज बनाते हैं, जिसे हम साइटोसॉल बोलते हैं। ठीक है, इज इट क्लियर? तो dissolve in the aqueous phase of all cell is a collection of perhaps a thousand different small organic molecules, जिनका मॉलिक्यूलर वेट 100 से लेकर 500 तक रेंज कर सकता है, with, with intracellular concentration ranging from nanomoles to millimoles. अब यहां पर बात आती है, जब हमने मॉलिक्यूल्स देख लिए तो अब यहां पर बात आती है कि हम मॉलिक्यूलर मास को कैसे डिफाइन करते हैं। तो कभी भी याद रखेंगे, मॉलिक्यूलर मास को डिफाइन करने के लिए आपको दो टर्म्स दिए जाते हैं। Either you can define it by the molecular weight या रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, या फिर इसको सिंपली मॉलिक्यूलर मास से डिनोट कर सकते हैं। यस, जूम कर रहे हैं। जिन लोगों को भी क्लियर नहीं हो रही है ना इमेज, वो अपने टॉप राइट कॉर्नर में देखें, आपको एक आइकन मिल रहा होगा, उससे उस पर आप क्लिक करके वीडियो क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं। ठीक है, वीडियो क्वालिटी को आप इंक्रीज करके 720p कर सकते हैं। क्लियर? चलिए समझिए, फिलहाल मैंने इनलार्ज भी कर दिया है। ठीक है, चलिए, okay, I hope it is visible now. तो हम बात कर रहे थे मॉलिक्यूलर मास की। तो मॉलिक्यूलर मास मॉलिक्यूलर वेट के टर्म्स में भी डिफाइन हो सकता है या फिर मॉलिक्यूलर मास के टर्म्स में भी डिफाइन हो सकता है। अब इसमें फर्क समझने की कोशिश करिए कि मॉलिक्यूलर वेट हम किसको बोलेंगे। जब किसी भी एटम का, ध्यान से समझिए, किसी भी एटम का मास कार्बन 12 के मास से कंपेयर किया जाए, सिंपली किसी भी एटम का मास, वापस से हम रिपीट कर रहे हैं, if it is compared with the approximate weight of carbon 12, then that is termed as molecular weight. तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो ऊपर भी मास है और नीचे भी मास है, तो that means this is unitless, इसको सिंपली एम आर से डिनोट किया जाता है। सो मॉलिक्यूलर वेट और relative molecular mass, it is, it is a unitless quantity. It is simply a ratio between the molecular mass of the atom and the mass of carbon 12. वहीं पर अगर हम मॉलिक्यूलर मास बोलते हैं तो मॉलिक्यूलर मास, जिसको वन एटम का मॉलिक्यूलर मास बोला जा सकता है, it is simply the molar mass. Molar mass क्या है? That is simply the mass of, uh, one mole, that is 6.022 into 10 to the power 23 molecules of an atom and divided by the Avogadro number, divided by the Avogadro number. तो मॉलिक्यूलर मास को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, and it is simply the mass, molar mass divided by the molar mass divided by the Avogadro Avogadro number. Then simply यहीं पर बात आती है एटॉमिक मास यूनिट की। सो सिंगल एटम या मॉलिक्यूल के वेट को डिफाइन करने के लिए आप यूज करते हैं atomic mass unit which is denoted by U, जिसको AMU भी बोला जाता है कभी-कभी। So this is defined as 1/12 of the mass of an atom of carbon 12। अगर रिलेशन की बात करें so 1 U is simply 1.66 into ten to the power minus twenty four gram पूछा जा सकता है, ठीक है, जनरली याद नहीं रहता है पर पूछा जा सकता है। तो ये बात हो गई मॉलिक्यूलर मास की। अब यही सारे एलिमेंट्स, यही सारे मॉलिक्यूल्स, यही सारे एटम्स डिफरेंट डिफरेंट बायोमोलिक्यूल के फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आइडियली आपको क्या मिलेगा, कार्बन और हाइड्रोजन तो मिलेगा ही सारे सारे बायोमोलिक्यूल्स में। Sometimes some functional groups are also present. In functional groups की अगर हम बात करें, good morning, good morning Shagun ji, in functional group की अगर हम बात करें तो ये फंक्शनल ग्रुप क्या हो सकते हैं, ये कोई भी अमाइनो ग्रुप हो सकता है, थायोएस्टर ग्रुप हो सकता है, फॉस्फोएनहाइड्राइड ग्रुप हो सकता है, aldehyde, ketone, n number of groups are available. यहां पर जो आप एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, this is the structure in which you have many functional group attach. जहां पे देखिए ये है आपका amino group, then you also have a imidazole like group, then phosphoryl group, phosphoanhydryl group, hydroxyl group, amido group and thioester group. तो इस स्लाइड का क्या टेक अवे है? इस स्लाइड का सिंपली टेक अवे है कि आपको याद रखना है मॉलिक्यूलर मास कितने तरीके से डिफाइन होता है, तो दो तरीके से डिफाइन होता है, either in the form of molecular weight और in the form of molecular mass. Molecular weight की अगर हम बात करें तो molecular weight, molecular weight is a unitless quantity, ये इसमें यूनिट नहीं होती है because it is simply the ratio between the mass of an atom and mass of carbon 12। वहीं पर मॉलिक्यूलर मास की बात करें so it is molar mass divided by the Avogadro number. This is, yes, now is it fine, okay. तो मॉलिक्यूलर मास की यूनिट हमने नहीं देखी थी, it is generally expressed in daltons, ठीक। Then 1 AMU is defined as the mass of 1/12 of the mass of an atom of carbon 12 and 1 U is simply 1.66 into 10 to the power minus 24 gram. Is it clear? Shall we move further? इतना क्लियर है? बोलिए, इतना समझ में आ रहा है या नहीं? Okay, very nice. चलिए फर्दर बात करते हैं। तो यहां पर भी आपको different different different, just a second, एक मिनट।
हम्म, डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स दिए हुए हैं। The first functional group it can be the methyl, जिसको हम अभी देख रहे थे। तो अगर CH4 में that is simply your methane, यहां पर एक हाइड्रोजन रिप्लेस करके अगर कोई भी आर ग्रुप, एल्काइल ग्रुप लगा जा, लगा दिया जाता है, then that is your methyl. Ethyl group में क्या होगा? इथाइल ग्रुप में C2H3 के साथ कोई भी आर ग्रुप लगा होगा, then in the phenyl group you will have a benzene ring attach. Carbonyl group सभी लोग जानते होंगे, इट इज एल्डिहाइडिक ग्रुप जो CHO से रिप्रेजेंट किया जाता है। कीटोन ग्रुप को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? कीटोन ग्रुप को simply C double bond O से रिप्रेजेंट किया जाता है। Carboxyl group is the acidic group that is in the form of unprotonated form, इसको simply C double bond O O minus से रिप्रेजेंट किया जाता है। देन लेटर और आपको कौन सा ग्रुप मिलता है? हाइड्रोक्सिल ग्रुप मिलता है जिसको आप OH से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इनॉल इज इंपॉर्टेंट, समझ सकते हैं इनॉल का फॉर्मेशन कैसे होता है। इनॉल में दो चीजें हैं, एक आपका अल्कोहल ग्रुप है and the second is your carbon carbon double bond. तो when ene and ol, that means carbon carbon double bond and OH alcohol group both are present, then that functional group is known as enol. Then simply ether को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ROR से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसमें ये दोनों आर सिमिलर भी हो सकते हैं, जिसको सिमेट्रिकल ईथर बोला जाता है, या फिर ये आर एंड आर डैश भी हो सकते हैं, this is known as unsymmetrical ether. Then ester formation में mainly this C double bond O and O group is attached to different alkyl groups. Acetyl group को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? एसिटाइल ग्रुप को सिंपली COCH3 से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एनहाइड्राइड लिंकेज बहुत जगह जगह आपको देखने को मिलेगा, बहुत जगह देखने को मिलेगा। So it is C double bond O, O and C double bond O, this is your anhydride linkage. काफी लोगों को कंफ्यूजन होता है between the anhydride linkage and phospho anhydride linkage, या फिर यहां पर एस्टर लिंकेज या एसिटाइल लिंकेज में भी कंफ्यूजन हो सकता है। तो ये कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है। कोई भी अगर फंक्शनल ग्रुप है, हमें प्रिलिमिनरी सिखाया जाता है, इवन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी सिखाया जाता है कि हमें वो फंक्शनल ग्रुप आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। देन अमाइनो ग्रुप की बात करें तो ये प्रोटोनेटेड हो सकता है, it is simply NH3 plus. Amido की बात करें so it is simply CONH3, CONH2। Then imine is also very very important. Imine group भी आपको जब आप अमाइनो एसिड्स पढ़ेंगे वहां पर आप देखेंगे इमीन ग्रुप भी कई बार मिलता है। So that is simply C double bond NH group. Guanidinium group भी इसी तरीके से आपको मिलता है, that is C double bond N, जिसपे एन पे एक पॉजिटिव चार्ज होता है, and hydrogen group. Imidazole ring भी मिलती है आपको, simply it is a Five atom heterocyclic ring, then sulfhydryl group, या इसी को थायोल ग्रुप भी बोला जाता है। सल्फाहाइड्राइल बोले या फिर थायोल बोले एक ही बात है, simply it is SH group. Then disulphide linkage सभी लोगों को पता होगा, simply sulphur single bonded to sulphur. Then thioester linkage, C double bond O and sulphur. Phosphoryl group बहुत जगह आप लोग पढ़ते हैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में, Biochemistry में, simply it is phosphorus attached to four oxygen and one hydrogen. Good morning Rahul ji. Then phospho anhydride linkage की अगर हम बात करें, जिसको हम अभी देख रहे थे, सिंपली दो फॉस्फेट मॉलिक्यूल्स या दो phosphoryl group when they are attached by a single oxygen, उन दोनों के बीच में एक ऑक्सीजन आ जाता है, then that is termed as phospho anhydride linkage. Mixed anhydride क्या हो सकता है, जिसमें ऑक्सीजन लिंकेज ग्रुप तो हो बट एक तरफ फॉस्फेट ग्रुप हो और एक तरफ कोई दूसरा ग्रुप हो, either it can be a ketone और एल्डिहाइड तो हो ही नहीं सकता क्योंकि एल्डिहाइड हमेशा टर्मिनल ग्रुप होता है, और इट कैन बी सिंपली जिसको बोल सकते हैं एसाइल फॉस्फेट। क्लियर? क्लियर है? यस, अलग अलग जगह से है गौतमी, अलग अलग बुक से है कंपाइल्ड, ठीक है। क्लियर है सभी को? फंक्शनल ग्रुप्स क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत बताते जाइए, रिवाइज भी करते जाइए, और कोई प्रॉब्लम है तो वी कैन डिस्कस, ऐसा नहीं है हमें सिर्फ रिवाइज कराना है, कोई प्रॉब्लम है तो हम डिस्कस भी कर सकते हैं। बोलिए, shall I move further, is it fine? बोलिए, is it fine? Okay, good morning, good morning Tusharendu ji, very very good morning. चलिए अब बात करते हैं बायोमोलिक्यूल्स की, ठीक। तो जैसे आप लोगों ने टर्म सुना होगा जीनोम, ठीक उसी तरीके से आपको टर्म मिलता है that is known as metabolome. So the entire collection of small molecules in a given cell under a specific set of conditions is known as metabolome. तो जीनोम तो सभी लोग जानते हैं, बट मेटाबोलोम अगर याद रहे तो बहुत अच्छी बात है। तो अब हम बात करते हैं different atoms and molecules, different functional groups via single bond, double bond, triple bond, they combine with each other, आपस में कंबाइन करके फॉर्मेशन करते हैं लार्ज स्ट्रक्चर का, that are known as macromolecules. Macromolecules की अगर हम बात करें तो they are large molecules having the molecular weight of greater than 5000. If we talk about the types, then they can be classified into proteins, nucleic acid, polysaccharide and lipids. जिसमें से प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड को आप मेजर मैक्रोमोलिक्यूल्स मान सकते हैं, and even your polysaccharide also. Lipids which have a molecular weight less than 500. Lipids का मॉलिक्यूलर वेट ऑल्दो कम होता है, but lipids oftenly they form aggregates. ये क्या करते हैं, आपस में अपने सिमिलर मॉलिक्यूल्स के साथ जुड़ करके एग्रीगेट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। That is why lipids are also, they are also categorized under macromolecules.
ये बात समझ में आती है? तो ट्रू मैक्रोमोलिक्यूल्स कौन कौन से होंगे? प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड और पॉलीसैकेराइड्स होंगे, जिनका मॉलिक्यूलर वेट 500 और लेस होगा। बट लिपिड्स इनमें ऐसे हैं जिनका मॉलिक्यूलर वेट सबसे कम होता है, फिर भी इनको मैक्रोमोलिक्यूल्स में इसलिए, इसलिए कैटेगराइज किया जाता है क्योंकि firstly they can form aggregates, और जैसे ही ये एग्रीगेट बना लेते हैं, ये लार्ज स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं, that can, that can be termed as macromolecules. Features अगर हम देखें तो प्रोटीन्स के simply they are the long polymers of amino acids, कुछ में कैटालिटिक एक्टिविटी भी होती है एंड सम में फंक्शन एज एंजाइम्स। इसीलिए लाइन भी बोली जाती है ना, all enzymes are proteins but all proteins are not enzymes, right? Is it clear? Then others can serve as structural elements, signal receptors, transporters, and even they are the most versatile of all biomolecules. तो most abundant, although polysaccharides होते हैं या carbohydrates को most abundant तो टर्म दिया जाता है, बट अगर कभी भी आपसे most versatile पूछा जाएगा तो most versatile will be proteins. Then nucleic acids अगर हम देखें तो दो टाइप के, deoxyribonucleic acid and ribonucleic acid. They all are the polymers of nucleotide. Polymer of nucleotide का क्या मतलब है? डीएनए हो चाहे आरएनए हो, उसकी monomer unit it is always a nucleotide. Nucleotide का फॉर्मेशन कैसे होता है? न्यूक्लियोटाइड का formation simply nucleoside when it attaches to a sugar plus phosphate group, it leads to the formation of a nucleotide. It is used in the storage and transmit of the genetic information. Storage में जो प्राइमरीली पार्टिसिपेट करता है that is RNA, and genetic information में जो पार्टिसिपेट करता है that is DNA. Then some RNA molecules, they can also have structural and catalytic roles as well. Then third type के मैक्रोमोलिक्यूल को अगर हम देखें that is polysaccharides. They are simply, इनकी मोनोमेरिक यूनिट क्या होती है? They are simple sugars, या हम बोल सकते हैं the monomeric unit is monosaccharide. When monosaccharides they join to each other, they can form polysaccharides. Then have three major functions. Functions की बात करें अगर तो they are energy rich fuel source. जितनी भी एनर्जी डिराइव होती है वो मोस्टली पॉलीसैकेराइड से डिराइव होती है, चाहे प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो। They form the structural components of cell wall, cell membrane, cell wall, it is ideally composed of polysaccharides. Then also as extracellular recognition elements that bind to proteins or other cells. So most of the times these polysaccharides, they are joined to various lipids and protein glycoconjugates का formation करते हैं. These glycoconjugates, they serve as recognition elements on the cell wall or plasma membrane. Then lipids, they are water insoluble. Hydrocarbon derivatives, they also are the structural component of membrane. Sometimes they are energy rich fuel sources, or they can be found in the pigments, intracellular signals, and so on and so forth. Is it clear?
जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्लियर है मैक्रोमोलिक्यूल्स की? बोलिए, इज इट क्लियर? आगे बढ़े, इतनी बात समझ में आती है सभी लोगों को? आपने यूनिट एट प्रिपेयर की है ऑल अबाउट, बिल्कुल परेशान मत होइए। आप अगर अच्छे से हमारा रिवीजन लेक्चर सीरीज अटेंड करेंगे, वन मंथ की रिवीजन लेक्चर सीरीज जो आज से शुरू हुई है, अगर आप उसको अटेंड करेंगे, आप सारी की सारी ट्वेल्व यूनिट्स कवर कर पाएंगे। कोई बड़ी बात नहीं बोल रहे हैं, ऐसे ही अगर अच्छे से सब चलता रहा तो ट्वेल्व यूनिट्स आप पूरी कंप्लीट कर पाएंगे बिल्कुल। Is it fine? Is it fine और नॉट? चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। कैसा लग रहा है आप लोगों को रिवीजन? कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा है? कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा है या नहीं? मजा आ रहा है? बोलिए, मजा आ रहा है या नहीं मजा आ रहा है? फास्ट तो नहीं लग रहा है? फास्ट लग रहा है, स्लो लग रहा है, कुछ तो बताओ। तुम लोग तो कुछ बता ही नहीं रहे हो, ऐसे सब सन्नाटे में चलेगा तब तो मजा नहीं आएगा ना। अच्छा लग रहा है? कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा है कि नहीं बिल्डअप हो रहा है? चलिए ठीक है, चलो। हाँ, तो थोड़ा तो फास्ट रहेगा ही ना, थोड़ा तो फास्ट रहेगा ही, क्योंकि हम मान के ये चल रहे हैं कि आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, आपको सिर्फ चीजें रिकॉल करना है, ठीक है। अच्छा, हम तो पढ़ाते भी अच्छा हैं, अच्छा चलो अब आ, बोल दिया, बुशरा ने बोल दिया, तब तो फिर हम मान लेते हैं, ठीक। चलिए ओके, वेरी फाइन। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं, ध्यान से समझिए। The sum of all proteins functioning in a given cell. तो जितने भी सारे प्रैक्टिस के लिए टाइम कैसे करेंगे, मतलब मैं समझी नहीं। चलिए चलिए ठीक है, स्पीड अच्छी है, ठीक है, फाइन फाइन, ठीक है। हाँ, तो अभी हम अराउंड टेन लीव करेंगे, ठीक है। और इसी लेक्चर में later it will be joined by Ashish sir, वो आपको अमाइनो एसिड्स एंड प्रोटीन्स पढ़ाएंगे, ठीक है। Amino acids and proteins revise कराएंगे, पढ़ाएंगे क्या, रिवाइज कराएंगे, ठीक। तो हम जैसे जैसे फर्दर मूव कर रहे हैं after this basic foundations of biochemistry, good morning Anam, after this basic foundations of biochemistry, I will be moving on to carbohydrates, nucleic acid. Then further this lecture will be carried forwarded by Ashish sir. He will, uh, he will detail you with the amino acids and the proteins as well. ठीक, चलो अब दिख रहा होगा। चलिए कुछ डेफिनेशंस याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। दैट इज प्रोटियोम। प्रोटियोम किसको बोला जाता है? Sum of all proteins functioning in a given cell is known as proteome, and proteomics is the systematic characterization of this protein complement under a given specific set of conditions. Likewise, जैसे entire sequence of cells DNA, it is known as genome, and genomics is the characterization of the structure, function, evolution and mapping of genome.
Then the cell's glycome, शायद लोगों को ना पता हो, the cell's glycome is its entire complement of carbohydrate containing molecules. Important है, पूछा जा सकता है। The lipid containing molecules in the cell constitute its lipidome. तो कितने टर्म्स मिले आपको? पहला आपको टर्म याद करिए मिला था मेटाबोलोम, मिला था या नहीं? मेटाबोलोम के बाद आपको जो दूसरा वर्ड मिला that is proteome. Then third word जो आप जेनेटिक्स में पढ़ते हैं that is genome. Fourth is glycome and the fifth is lipidome. सारे के सारे वर्ड्स, ये सारे वर्ड्स मैक्रोमोलिक्यूल से एसोसिएटेड हैं, सभी के बारे में सभी लोगों को पता होना चाहिए। यस भास्वती जी, भास्वती जी लेक्चर एंड में आपको टेलीग्राम ग्रुप पर पीपीटी मिल जाएगी, परेशान मत होइए, ठीक। So if we talk about the molecular components of E coli cells, तो ध्यान से समझने की कोशिश करिए। मेजर पोर्शन जो होगा that will be simply water, क्योंकि जितना भी साइटोसॉल होता है, चाहे एनिमल सेल हो और चाहे प्लांट सेल हो, उसका मेजर पोर्शन, अ, कौन कंप्राइज करता है? It is simply water. Number of molecular species, it is 1. Then later maximum portion, it is comprised of proteins. Percentage weight of cell के टर्म्स में अगर हम देखें so it is 15%, approximate weight 3000. Then later nucleic acids, और यहां पर अगर ई कोलाई सेल की बात हो रही है तो इसमें आरएनए कंपोनेंट ज्यादा होगा, डीएनए कंपोनेंट कंपैरेटिवली कम होगा। Then later polysaccharides comprises 3% of the total weight of the cells, lipid comprise 2% of the weight of the cell, monomeric subunits and intermediate comprise 2%, and some inorganic ions they also comprise 1%. तो मैक्सिमम वाटर, वाटर के बाद आपके आ जाते हैं प्रोटीन्स, प्रोटीन्स के बाद आ जाते हैं न्यूक्लिक एसिड्स, न्यूक्लिक एसिड्स के बाद आ जाते हैं आपके carbohydrates, that is polysaccharides, then comes your lipids, and lipids and other molecules they are equivalent. Is it fine? Clear है? Lipid is a macromolecule. Raghavendra ji, lipid हमेशा वाटर इनसॉल्युबल पूल में मिलता है। जब आप सेपरेशन कराते हैं, मेरी बात ध्यान से समझिए, एक रीजन तो ये था कि, अ, ये एग्रीगेट बनाकर लार्ज स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशन करते हैं, जिसकी वजह से इनको मैक्रोमोलिक्यूल टर्म दिया जाता है। दूसरा रीजन ये है, कभी भी आप सेपरेशन करते हैं तो लिपिड हमेशा, लिपिड हमेशा आपको वाटर इनसॉल्युबल पूल में मिलता है, कभी भी वाटर सॉल्युबल पूल में नहीं मिलता है। ऑल्दो जितने भी सारे माइक्रो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, वो सारे के सारे आपको वाटर सॉल्युबल पूल में मिलते हैं, इसीलिए लिपिड को मैक्रोमोलिक्यूल टर्म दिया गया है। मॉलिक्यूलर वेट के टर्म्स में अगर हम देखेंगे तो आपको लगेगा ये माइक्रो मॉलिक्यूल है, but it is a macro molecule.
Is it fine? चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर मूव करते हैं। Now let us talk about the three D structure of molecules. ठीक, कॉन्फ़िगरेशन और कंफर्मेशन की बात करते हैं। तो ये दोनों ही टर्म्स इंटरचेंजेबली यूज किए जाते हैं। ठीक है, fatty acid, fatty acid can be termed as the monomer, although fatty acid को नहीं बोला जा सकता, बट, uh, सिंपली हम मान सकते हैं कि monomer fatty acid derived monomer है। ठीक है, क्लियर है? चलिए समझिए, तो दो टर्म्स हम इंटरचेंजेबली यूज करते हैं। The first one is configuration and the second one is conformation. Yes, it is a retentate, correct, बिल्कुल ठीक। कॉन्फ़िगरेशन एंड कंफर्मेशन। कॉन्फ़िगरेशन की कभी भी अगर बात करते हैं तो configuration is simply the molecules having the same chemical bond and same chemical formula. तो मॉलिक्यूलर, ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनके केमिकल बॉन्ड सेम हो, सेम केमिकल फॉर्मूला हो, but they are not interconvertible. मेरी बात ध्यान से समझेंगे, but they are not interconvertible to each other without the breaking of bond. अगर बॉन्ड ब्रेक करके किसी भी, बिना बॉन्ड ब्रेक किए किसी भी मॉलिक्यूल को आपस में इंटरचेंज नहीं किया जा सकता या इंटरकन्वर्ट नहीं किया जा सकता, then that is termed as configuration. That is the fixed spatial arrangement of atoms. If we talk about conformation, तो कंफर्मेशन कैसे हो सकते हैं? It can be in the form of geometrical isomers. Geometrical isomers, they are interconvertible to each other. ये आपस में इंटरकन्वर्ट हो सकते हैं अगर हम बॉन्ड बिना ब्रेक किए simply via rotation of the bonds आपस में अगर हम दो आइसोमर्स को एक दूसरे में इंटरकन्वर्ट कर पाते हैं, then that is known as conformation. Very very important, आ सकता है, याद रहना चाहिए, बहुत जरूरी है। Then to describe the structure of molecules, तीन तरीके के अरेंजमेंट आपको मिलते हैं। It can either be represented in the form of wedge and dash. तो पहला जो आपको यहां पर मिल रहा है this is simply wedge dash representation. दूसरा जो structure आपको मिल रहा है that is ball and stick model, और थर्ड जो मिल रहा है that is space filling model. Space filling model. Wedge and dash representation क्या रिप्रेजेंट करता है? तो ये आपको बॉन्ड दिखाता है कि किन दो एटम्स के बीच में सिंगल बॉन्ड है, किन दो एटम्स के बीच में डबल बॉन्ड है, इवन ये आपको ये भी बताता है कौन सा group towards the observer present है और कौन सा group away from the observer present है। जो भी group towards the observer present होगा उसको डैश से रिप्रेजेंट किया जाता है, that is your bold line, और जो भी group that is the line away from the observer that is represented by a dash. ठीक, then ball and stick model क्या रिप्रेजेंट करता है? बॉल एंड स्टिक मॉडल कुछ हद तक structure बताता है कि कौन सा कितना मॉलिक्यूल कितना बड़ा है। Then space filling model, it simply represents the structure which is ideally found within the cells. ये structure यहां पर ये रिप्रेजेंट करता है कि मॉलिक्यूल किस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है। ऑल्सो यहां पर जो स्पेस फिलिंग मॉडल में जो रेडियाई होती है that corresponds to van der Waals radii of the elements. Clear? Yes. Conformation without breakage of covalent interaction if they can be interconverted, and configuration when the interconversion requires the breakage of bonds. Good morning Anjali ji, good morning. चलिए, तो कॉन्फ़िगरेशन किसके किसके अबाउट हम बोलते हैं? It can be represented either by double bond which allows limited rotation. जितने भी सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड की एनर्जी बहुत कम होती है, सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ ज्यादा होती है, इस वजह से जितने भी सिंगल बॉन्ड होते हैं दे शो फ्री रोटेशन। यहीं पर अगर डबल बॉन्ड को अगर हम देखें तो carbon carbon double bond shows restricted rotation, restricted rotation, और वहीं पर कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड अगर हम देखें so it allows no rotation, no rotation. तो इसी कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के अबाउट फ्री रोटेशन से अराइज होती है different configuration which are either termed as cis trans, इस तरीके से इनको टर्म किया जाता है। Then if we talk about तो configuration give rise to geometrical isomers. Geometrical isomers का क्या मतलब है? ऐसे कंपाउंड्स जिनके spatial arrangement of atoms it is different, they are termed as geometrical isomers. दूसरे टाइप के जो आइसोमर्स आपको मिलते हैं they are termed as stereo isomers which are generally the mirror images of each other and they are termed as enantiomers. अगर enantiomers की सिंगल लाइन डेफिनेशन अगर, अगर हम दें तो enantiomers it is simply, simply mirror images, mirror images, and that too non superimposable mirror images, non superimposable mirror images. Then pair of stereoisomers that are not mirror images, जितने भी सारे enantiomers नहीं होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं? डायस्टीरियोमर्स। तो अगर enantiomers non superimposable mirror images हैं तो डायस्टीरियोमर्स क्या होंगे? ये ना ही सुपरइम्पोजेबल होंगे और ना ही मिरर इमेजेस होंगे। Why carbon carbon triple bond is most stable? Gautami ji simply देखिए ना, इस तरीके से अगर कोई मान लीजिए दो कार्बन एटम्स के बीच में तीन बॉन्ड बन रहे हैं, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड और तीन बॉन्ड, तो इसको ब्रेक करने के लिए उतनी ही ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। यस और no? Good morning Garima ji, very good, very good morning. बताइए, इसको ब्रेक करने के लिए उतनी ही एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी या नहीं? तो सबसे ज्यादा इसीलिए स्टेबिलिटी, जिस मॉलिक्यूल को ब्रेक करने के लिए, जिस भी बॉन्ड को हाइड्रोलाइज करने के लिए सबसे ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, उसको हम सबसे स्टेबल बोलते हैं। क्लियर? Is it fine? बात समझ में आ रही है? चलिए, तो यहां पर आपको एग्जाम्पल दिया है सिस मैलेइक एसिड और ट्रांस फ्यूमरिक एसिड। तो अगर हम दोनों कंपाउंड्स को देखें तो दोनों कंपाउंड्स में केमिकल बॉन्ड्स भी सेम है, नंबर ऑफ एटम्स भी सेम है। सिंपली है क्या, स्पेशियल अरेंजमेंट में डिफरेंस है, इसीलिए इसको बोला जाएगा सिस और इसको बोला जाएगा ट्रांस। सिस कॉन्फ़िगरेशन किसे बोलते हैं? सिस कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं जब दोनों ही, दोनों ही ग्रुप्स एक ही साइड में अलाइन हो, तो that is termed as cis. और वहीं पर ट्रांस बोला जाता है when both the groups they are opposite to each other, then that is termed as trans. इसमें भी हम स्टेबिलिटी देख सकते हैं। सिस कंफर्मेशन में दोनों ग्रुप एक तरफ अलाइन है, दैट मींस उनके बीच स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा होगा, और कभी भी अगर स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा होता है दैट मींस उस मॉलिक्यूल की एंट्रोपी उतनी ही ज्यादा होती है, एंथैल्पी या स्टेबिलिटी उतनी ही कम होती है। So we can say that trans is always more stable than cis. Is it clear? Clear है? बोलिए, इतनी बात समझ में आ रही है? Am I clear? Am I clear और नॉट? आगे बढ़ा जाए? बोलो भाई, बोल बोल नहीं रहे हो, बता बता नहीं रहे हो तुम लोग। हम्म, क्लियर है? चलो आगे देखिए, आगे देखिए। तो इनएंशियोमर्स को कैसे हम डिफाइन कर रहे थे, वापस से रिकॉल करेंगे। इनएंशियोमर्स को simply, good morning Shravya ji, very very good morning. Enantiomers were simply non superimposable mirror image. तो प्री रिक्विजिट क्या है इनएंशियोमर्स के लिए कि मिरर इमेजेस तो होने ही चाहिए। तो मिरर इमेजेस किस फॉर्म में हो सकते हैं, या फिर इस तरीके का आपको कंपाउंड मिल सकता है, it is two carbon containing, uh, bonded with each other via single bond, इससे डिफरेंट ग्रुप्स अटैच हैं। अगर इससे अटैच ग्रुप्स, जैसे यहां पर एक्स और वाई ग्रुप लिया गया है, ये एक साइड पर है, ठीक, वहीं पर इसकी मिरर इमेज में दूसरी साइड पर होगा। तो अगर आप दोनों को सुपर इंपोज करें, सुपर इंपोज करने का क्या मतलब होता है, एक कंपाउंड उठाएं और उसको दूसरे के ऊपर रख दें, तो वो पूरी तरीके से ओवरलैप नहीं करेगा, इसीलिए हम इसको non superimposable mirror images बोलते हैं। देन सिंपली ऐसा भी हो सकता है कि एक group left hand side oriented हो और दूसरा group right hand side oriented हो।
In this case also अगर आप एक कंपाउंड को उठाएं और दूसरे के ऊपर रख दें तो ये भी सुपर इंपोज नहीं करेगा। तो ये दोनों आपस में क्या हो गए, इनएंशियोमर्स हो गए, और ये दोनों आपस में क्या हो गए, ये भी इनएंशियोमर्स हो गए। बट अगर हम स्ट्रक्चर वन और स्ट्रक्चर थ्री को आपस में कंपेयर करें, पहला ले लें और थर्ड ले लें, तो ये ना तो आपस में मिरर इमेज होंगे और ना ही सुपर इंपोजिबल होंगे। तो इसको क्या टर्म दिया जाएगा, तो चाहे वन थ्री हो, वन फोर हो, टू थ्री हो या टू फोर हो, ये सभी के सभी क्या होंगे, डायास्टीरियोमर्स। बात समझ में आ रही है? बोलिए, बात समझ में आ रही है या नहीं? फर्क समझ में आ रहा है दोनों में? बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है और पूछा जा भी सकता है इवन, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है पूछा नहीं जा सकता है। Then simply these enantiomers, they have the ability to rotate plane polarized light. They form, they form a racemic mixture which shows no optical rotation. जैसे समझेंगे, अगर इनएंशियोमर में कोई पहला मॉलिक्यूल है वो अगर right hand side plane polarize को, प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करता है, then that is known as D form, capital D form यहां पे बोलते हैं। और अगर लेफ्ट साइड रोटेट करता है तो उसे लीवो रोटेटरी बोला जाता है, दैट इज स्मॉल डी और स्मॉल एल से रिप्रेजेंट किया जाता है। सिंपली इसको समझने के लिए हमें कायरल सेंटर की जानकारी होनी चाहिए। कायरल सेंटर कैसे डिफाइन करते हैं? कायरल सेंटर में कुछ भी नहीं है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, ध्यान से समझिए। कायरल सेंटर उन सारे कार्बन एटम्स को कायरल कार्बन्स बोला जाता है जिनसे सारे के सारे ग्रुप्स जो जुड़े हुए हैं वो सारे के सारे ग्रुप्स अलग-अलग हों। जैसे एक एक्स मान लीजिए, वाई, जेड और यहां पर मान लो डब्ल्यू, तो ये कार्बन कैसा हो गया, ये कार्बन हो गया कायरल कार्बन। ये सभी chiral carbon they have the ability to rotate plane polarized light, और yes they are optically active, they can be termed as optically active molecules. Optically active molecules अगर राइट हैंड साइड में प्लेन पोलराइज्ड लाइट रोटेट करते हैं तो उन्हें बोला जाता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, और अगर लेफ्ट हैंड साइड में एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं then that are termed as levo rotatory. इस स्मॉल डी और स्मॉल एल से कभी भी कैपिटल डी और कैपिटल एल कॉन्फ़िगरेशन को नहीं कंफ्यूज करेंगे। कैपिटल डी और कैपिटल एल टर्म्स हमेशा इन टर्म्स ऑफ ग्लिसरल्डिहाइड दिया जाता है, ये भी समझाएंगे, ठीक है, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो मान लीजिए आपके पास एक कायरल कार्बन है, ठीक है, उस एक कायरल के कार्बन के अबाउट कितने स्टीरियो आइसोमर्स होंगे ये कैसे निकाला जाएगा? तो इसको सिंपली निकालने के लिए फॉर्मूला दिया जाता है two to the power n, where n stands for the number of chiral centres.
कायरल सेंटर्स। तो जैसे अगर N वन है, एक कायरल सेंटर है, तो सिंपली दो कायरल कंपाउंड्स मिलेंगे, एक डेक्स्ट्रो रोटेटरी रोटेट करेगा और एक लीवो रोटेटरी रोटेट करेगा। Simply if n is equal to two, अगर दो कायरल सेंटर्स हैं तो सिंपली उनमें से दो डेक्स्ट्रो रोटेटरी हो जाएंगे और दो लीवो रोटेटरी हो जाएंगे। समझ में आया? बोलिए, समझ में आ रही है बात? Is it clear? अब बात करते हैं कैपिटल डी और कैपिटल एल सिस्टम की, या इसकी बात करने से पहले हम प्रियोरिटी भी देखना जरूरी है। जनरली जो सबसे अच्छा तरीका होता है डिफाइन करने का, that is your rectus and sinister configuration. ठीक है, रेक्टस और सिनिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को ऑल्दो यहां पर उतना डिटेल में नहीं पढ़ाया जा सकता है, ठीक है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। मेरा एक लेक्चर पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, अगर आप उसको देख लेंगे तो आप जिन लोगों को भी रेक्टस और सिनिस्टर में कॉन्फ़िगरेशन होगी उनको ये चीज क्लियर हो जाएगी। ठीक, फिलहाल के लिए हम आपको इतना बता सकते हैं कि जितने भी सारे रेक्टस सिस्टम होते हैं they rotate the plane polarized light towards right, and जितने भी सिनिस्टर होते हैं they simply rotate the plane polarized light towards left. तो आर को हम किससे रिलेट कर सकते हैं? आर को हम डेक्स्ट्रो रोटेटरी से रिलेट कर सकते हैं और एस को हम सिंपली लीवो रोटेटरी से रिलेट कर सकते हैं। इसमें किया कुछ भी नहीं जाता है, थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं, वो किया कुछ भी नहीं जाता है। जो भी कायरल सेंटर है उसमें जो लोएस्ट प्रियोरिटी ग्रुप है उसको हमेशा बॉटम पे रख दिया जाता है। मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करिए, जो भी लोअर प्रियोरिटी ग्रुप है, lower most priority group, generally ये हाइड्रोजन होता है। यस, पीडीएफ मिल जाएगी शीतल जी, पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी। ऑल्सो आप हमारा वन ईयर बैच ज्वाइन कर सकते हैं। Good morning Harish ji, very good morning. तो वापस से मैं बता देती हूँ, हमारे हंड्रेड व्यूअर्स कंप्लीट हो गए हैं। जितने भी सारे हमारे न्यू व्यूअर्स हैं दे आर मोस्ट वेलकम। हमारी मेगा रिविजन सीरीज चल रही है। इस मेगा रिवीजन सीरीज में आपको एक बेनिफिट है, अगर आप अपकमिंग csir एग्जाम्स के लिए हमारा पेड सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो you can use the code TLS ten, आप कोड यूज कर सकते हैं टी एल एस टेन या फिर रिवाइज, इन दोनों में से अगर आप कोई भी कोड यूज करके वन ईयरली सब्सक्रिप्शन लेते हैं, this is exclusive for one year subscription, और ये सिर्फ इस एक महीने में जब तक रिवीजन सीरीज चल रही है तब तक वैलिड होगा। अगर आप वन ईयर सब्सक्रिप्शन लेते हैं और इस कोड का यूज करते हैं तो you can attain a ten percent discount. Clear? बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो लोग भी पढ़ना चाहते हैं, जो लोग भी शुरुआत से तैयारी करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा ऑफर है। टेलीग्राम पर पीडीएफ मिल जाएगी।
तो हम किसकी बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे रेक्टस और सिनिस्टर कॉन्फ़िगरेशन की। तो हम आपको बता रहे थे किसी भी कायरल सेंटर के अबाउट अगर lowest priority group bottom position पे रख दिया जाता है, ध्यान से समझेंगे, देन बाकी के जितने भी ग्रुप्स हैं अगर एक्स वाई जेड हैं, such that the priority is X Y Z, मतलब X top most priority group है, then second is Y and the third is Z. तो फिर इसके अबाउट रोटेशन देखा जाता है, वन टू थ्री, तो ये किस तरीके से रोटेट कर रहा है? क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है, और अगर ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है then simply it is termed as rectus configuration. Then अगर इसके एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेगा तो इसको क्या बोला, बोल दिया जाएगा? सिंपली इसको बोल दिया जाएगा सिनिस्टर कॉन्फ़िगरेशन। तो इसी प्रियोरिटी लिस्ट को याद रखना जरूरी है। तो ऐसा नहीं है कि रेक्टस और सिनिस्टर जान लिया तो काम हो जाएगा, बिल्कुल काम नहीं होगा अगर आप ये प्रियोरिटी लिस्ट नहीं याद रखते हैं। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला प्रियोरिटी ग्रुप कौन सा होता है? दैट इज OCH3, उसके बाद अल्कोहल, उसके बाद NH2, then carboxylic, aldehyde, primary alcohol, methyl and hydrogen. या फिर आप इसको किस तरीके से याद रख सकते हैं, या फिर आप इसको डिक्रीजिंग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे भी याद रख सकते हैं। सबसे ज्यादा कौन सा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है? तो इलेक्ट्रोनेगेटिव पीरियोडिक टेबल में अगर हम देखें so it is fluorine, oxygen, nitrogen and chloride. सबसे ज्यादा फ्लोरीन होता है, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, फिर क्लोरीन। बट यहां पर तो हमें फ्लोरीन नहीं मिल रहा है तो फ्लोरीन छोड़ दीजिए, फ्लोरीन मत याद रखिए। सबसे ज्यादा कौन होता है? ऑक्सीजन होता है, फिर नाइट्रोजन होता है, फिर क्लोराइड होता है। Mainly we are concerned about oxygen and nitrogen. तो जितने भी सारे डायरेक्टली लिंक्ड ऑक्सीजन ग्रुप्स होंगे, देखो ये ट्रिक है, याद रखना इस चीज को, जितने भी डायरेक्टली लिंक्ड ऑक्सीजन ग्रुप होंगे जैसे OCH3 group and OH group, वो सारे पहले आ जाएंगे प्रियोरिटी में। अब OCH3 और OH में से OCH3 ही क्यों पहले आया, तो ये भी समझने की जरूरत है। OCH3 इसलिए पहले आया क्योंकि यहां पर ऑक्सीजन से डायरेक्टली अटैच कार्बन है, तो कार्बन की भी, carbon is more electronegative than hydrogen, तो पहला सबसे ज्यादा क्या इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया, ऑक्सीजन हो गया। फिर उसके साथ जो जुड़ा हुआ ग्रुप है ये भी अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो उसकी प्रियोरिटी सबसे आगे आ गई। देन सेकंड नंबर पे कौन आ गया, ऑक्सीजन जो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उसके साथ जुड़ा हुआ hydrogen. Then third priority group पे कौन आया, थर्ड प्रियोरिटी पे जितने भी डायरेक्टली लिंक्ड नाइट्रोजन से हैं, तो डायरेक्टली लिंक्ड नाइट्रोजन से सिर्फ आपको एक ग्रुप मिलता है जिसे NH2 ग्रुप बोला जाता है। देन हम बात करते हैं डायरेक्टली लिंक्ड कार्बन की, तो कार्बन के साथ अगर दो ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं जो कि हाईलो, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं तो ये ग्रुप पहले आएगा प्रियोरिटी सीरीज में। Then comes your single oxygen and hydrogen, then comes your two hydrogen, फिर ऑक्सीजन एंड लेटर ऑन। तो इस तरीके से ये प्रियोरिटी ग्रुप याद रखी जा सकती है अगर हमें रेक्टस और सिनिस्टर कॉन्फ़िगरेशन डिफाइन करना है। क्लियर? क्लियर? बोलिए।
Lecture will be available और not, this can not be assured, ठीक है, इसीलिए कोशिश करिए मैक्सिमम लाइव लेक्चर में रहने की। लेक्चर अवेलेबल रहेगा या नहीं, this will be entirely dependent upon your response, ठीक है। ये हमारा एक, एक आप लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, या हम लोगों के लिए कह सकते हैं एक ट्रायल है जिसको हम ट्रायल कर रहे हैं, ठीक है। पूरा का पूरा आपको इंटायर सिलेबस रिवाइज करा रहे हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि लेक्चर अवेलेबल रहेगा या नहीं रहेगा। So in order to get the maximum benefits, be in live session. Clear? Clear है? चलिए अब बात करते हैं डी और एल फॉर्म की, ठीक है। इसी तरीके से जैसे आर और एस सिस्टम मिलता है, ठीक उसी तरीके से स्लाइड थोड़ा क्लियर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, स्लाइड क्लियर ही है, आप वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिए, स्लाइड क्लियर है, ठीक है। चलिए चलिए वीडियो क्वालिटी बढ़ाइए, टॉप राइट कॉर्नर पे आइकन दिख रहा होगा, उस आइकन पे क्लिक करिए, 720p करिए, सब कुछ साफ साफ बिल्कुल क्लियर दिखेगा, ठीक। चलो डी और एल कॉन्फ़िगरेशन को अब समझते हैं। तो डी और एल कॉन्फ़िगरेशन हमेशा ग्लिसराल्डिहाइड के टर्म्स में दी जाती हैं। जैसे समझेंगे ग्लिसराल्डिहाइड कैसे बनता है, सिंपली तीन कार्बन कंपाउंड है, पहले में एल्डिहाइड ग्रुप का अटैचमेंट है, सेकेंड में OH और H अटैच है, then later you have CH2OH। इस तरीके का मॉलिक्यूल है। यहां पर अगर सेंट्रल एटम की बात करें, ये कायरल कार्बन है क्योंकि इससे जुड़े हुए चारों ग्रुप अलग हुए हैं। इस कायरल कार्बन के अबाउट हमें देखना है, अगर इस कायरल कार्बन के अबाउट जो OH ग्रुप जुड़ा हुआ है वो OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड पर प्रेजेंट है, तो इसे बोला जाएगा L कॉन्फ़िगरेशन, और ये कैपिटल L है, इसको स्मॉल l से या लीवो रोटेटरी से कंफ्यूज नहीं करेंगे, ठीक है, यस ओके। देन अगर ये राइट हैंड साइड है OH, तो इसको हम D कॉन्फ़िगरेशन बोलेंगे। तो जितने भी सारे कंपाउंड्स, जितने भी सारे कंपाउंड्स जिनमें एल ग्लिसराल्डिहाइड की तरीके से कॉम्पोजिशन मिलेगी या पोजीशन मिलेगी जुड़े हुए ग्रुप्स की, उन सभी को कैपिटल एल बोला जाएगा। और जिन भी सारे कंपाउंड्स में डी ग्लिसराल्डिहाइड से रिजेंबल कॉन्फ़िगरेशन या कंफर्मेशन मिलेगी उसे सिंपली कैपिटल डी बोला जाएगा। ये बात समझ में आती है? बोलिए, ये बात क्लियर है? ये स्लाइड क्लियर है? किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? चलिए अब फर्दर बात करते हैं आगे की। तो यहां पर, यहां पर बहुत जरूरी है कि आप ये डी और एल कॉन्फ़िगरेशन या कंफर्मेशन को ध्यान से देखें। कैसे देखेंगे? Simply this D and L configuration is very very important, क्योंकि जितने भी सारे एंजाइम्स होते हैं जो भी ग्रुप्स को आपस में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, they are very stereo specific. Stereo specific का क्या मतलब है? That they can bind to the molecule in one conformation and they cannot bind to the molecule in the another conformation.
At which carbon number present, मतलब मैं समझी नहीं, कोई भी कार्बन नंबर की बात हो सकती है ना, कोई भी कायरल कार्बन के अबाउट जुड़े हुए सारे ग्रुप्स को देखेंगे, उन सारे ग्रुप्स में प्रियोरिटी असाइन करेंगे। प्रियोरिटी असाइन करने के बाद हम उसको, अगर वो राइट हैंड साइड रोटेट कर रहा है तो उसको डेक्स्ट्रो रोटेटरी बोला जाएगा और लेफ्ट हैंड साइड कर रहा है तो लीवो रोटेटरी बोला जाएगा। सिंपली यस, ग्लूकोज की भी बात करेंगे, अभी बात करेंगे। बूस्ट एकेडमी थोड़ा सा होल्ड करिए, कार्बोहाइड्रेट जब शुरू करेंगे तो उसकी भी बात करेंगे। तो सिंपली यहां पर आपको structure दिख रहा, दिख रहा है कार्बन का, which is, which smells like और विच टेस्ट लाइक स्पीयरमिंट। यहीं पर इसका अगर हम एस कंफर्मेशन देखते हैं सो दैट टेस्ट लाइक और स्मेल्स लाइक कैरवे, जिसको अजवाइन बोला जाता है, है ना। तो काफी दोनों में आपस में बहुत ज्यादा कॉन्ट्राडिक्टरी है। Then aspartame which is used as a artificial sweetener, ये है एस्पार्टेम की एल कंफर्मेशन और ये है एस्पार्टेम की आर, आर कंफर्मेशन या डी कंफर्मेशन, जिसे that is bitter. So if it is in L conformation it taste sweets, uh, sweet, which is used as an artificial sweetener, and if it tastes, uh, if it is in its D conformation it will taste bitter. Then likewise D configuration में कौन सा कार्बन देखना है अभी सब बताएंगे, सब बताएंगे, बिल्कुल परेशान मत हो। देन यहां पर आपको structure देखना है सिटालोप्राम का। Citalopram this is therapeutically active in its S conformation and therapeutically inactive in its D conformation. तो D और L या R और S या डेक्स्ट्रोरोटेटरी, लीवोरोटेटरी सभी का, सभी का इंपॉर्टेंस बहुत बहुत जरूरी है। क्लियर? ये बात क्लियर होती है? ये बात क्लियर होती है? तो यहां पर हमारा जो पहला यूनिट का पहला पार्ट है, मेरी बात ध्यान से समझिए, जो आप लोगों को थंबनेल में टॉपिक्स दिखे होंगे ना, सब टॉपिक्स, उसमें जो पहला पार्ट था structure of atom, molecules and chemical bond, वो पार्ट यहां पर खत्म होता है। Now I am switching on to part one B. One B में हमारे, हमें दो चीज पढ़नी है, या मैं आपको दो चीज पढ़ाऊंगी। Structure नॉट क्लियर, किसका structure नॉट क्लियर? Structure आपको याद नहीं रखना है पुष्पा जी, structure याद नहीं रखना है, सिंपली आपको ये समझना है कि जितने भी सारे एंजाइम्स होते हैं वो पर्टिकुलरली स्पेसिफिक होते हैं डी कंफर्मेशन और एल कंफर्मेशन के लिए। और यहां पर आपको जो कंपैरिजन किया गया है वो सिंपली यही बताया गया है कि अगर एक कंफर्मेशन के अबाउट चेंज होता है, मेरी बात ध्यान से समझिए, जैसे अगर एक सिस है और एक ट्रांस है तो सारे के सारे मॉलिक्यूल्स या जितने भी ग्रुप्स हैं वो सेम रहेंगे, बॉन्ड्स सेम रहेंगे, जितने डबल बॉन्ड हैं, जितने सिंगल बॉन्ड हैं वो सब सेम रहेंगे। सिर्फ एक बॉन्ड के अबाउट कंफर्मेशन में डिफरेंस होगा, जिसकी वजह से प्रॉपर्टीज में बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाता है, बस, और कुछ नहीं याद रखना है। क्लियर?
क्लियर है? तो यहां पर आपका पार्ट वन ए खत्म होता है। अब शुरुआत करते हैं पार्ट वन बी की, दैट इज योर कार्बोहाइड्रेट्स, जो पहला मैक्रो मॉलिक्यूल है। तो कार्बोहाइड्रेट्स के अगर हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक या फंक्शंस देखें तो carbohydrate they are most abundant, सबसे ज्यादा मिलते हैं। फोटोसिंथेसिस नहीं, एग्जाम्पल्स याद नहीं करने श्रव्या, एग्जाम्पल्स याद नहीं करने, परेशान मत होइए, ठीक है। Photosynthesis is the primary source of carbon, क्योंकि carbohydrates they are the derivatives of hydrocarbon. जैसे हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, जितने भी सारे मैक्रोमोलिक्यूल थे सभी क्या हैं, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव है। और हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव्स में से सबसे ज्यादा कौन से होंगे? सबसे ज्यादा होंगे कार-, कार्बोहाइड्रेट। और सबसे वर्सेटाइल जब हम बोलते हैं तो सबसे वर्सेटाइल होते हैं प्रोटीन्स। क्लियर? तो प्राइमरी रिक्वायरमेंट किसकी है या फिर प्री सोर्स क्या है कार्बन का अर्थ पे? That is photosynthesis that converts billion metric tons of carbon dioxide and water into cellulose and other plant products. Then likewise, they are also the dietary staple in most of the world, and oxidation of carbohydrate yields energy. जो आप ग्लाइकोलिटिक पाथवे देखते हैं ना, that is also carbon derived. MSG is a derivative of monosaccharide, MSG is a derivative of carbohydrate, carbohydrate, ठीक है। चलिए, carbohydrate polymer serve as structural and protective function. तो कार्बोहाइड्रेट को हम दो तरीके से कैटेगराइज या कैरेक्टराइज कर सकते हैं। पहले आपको जो मिल जाते हैं that is your storage carbohydrate. Storage carbohydrate में स्टार्च, ग्लाइकोजन, इस तरीके के डेक्स्ट्रन, इस तरह तरीके के मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे। और जितने भी सारे आपके स्ट्रक्चरल कार्बोहाइड्रेट्स हैं उनमें आपके जितने भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे या सेल वॉल पे प्रेजेंट, प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो नहीं, सेल वॉल पे प्रेजेंट जो कार्बोहाइड्रेट है वो सारे आ जाएंगे। That can be your either cellulose, chitin, इस तरीके के स्ट्रक्चर आपको मिल सकते हैं। देन कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट पॉलीमर्स किस तरीके से एसोसिएटेड होते हैं? So when carbohydrates they are linked to proteins और लिपिड्स, तो इनको बोला जाता है ग्लाइकोकॉन्जुगेट। तो अगर कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन से अटैच है तो इन्हें ग्लाइकोप्रोटीन बोला जाएगा, और अगर कार्बोहाइड्रेट लिपिड से अटैच है तो इन्हें हम ग्लाइकोलिपिड्स बोलते हैं। Structure of carbohydrate very very important, समझ में आना चाहिए, याद रहना चाहिए that they are mainly polyhydroxy aldehyde या कीटोन। तो फंक्शनल ग्रुप कार्बोहाइड्रेट में कौन कौन से हो सकते हैं? Functional group can either be aldehyde और it can be the ketone group, ठीक है। यस, जूम कर रहे हैं, जूम कर रहे हैं, परेशान मत होइए, जूम कर रहे हैं।
ठीक है, तो या तो कार्बोहाइड्रेट में फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड हो सकता है या फिर कीटोन हो सकता है। अगर एल्डिहाइड ग्रुप होगा फंक्शनल, मेरी बात ध्यान से समझिए, अगर एल्डिहाइडिक ग्रुप फंक्शनल होगा तो हमेशा उस कार्बन की नंबरिंग वहीं से शुरू होगी। ठीक है, उस कार्बन की नंबरिंग वहीं से शुरू होगी। और अगर कीटोन ग्रुप है तो इस तरीके से नंबरिंग की जाएगी कि जो भी कीटोन ग्रुप हो उसको मिनिमम नंबर मिले। मेरी बात समझ रहे हैं? क्लियर है ये बात? तो जनरल फॉर्मूला क्या है carbohydrates का? CH2ON, जैसे समझ सकते हैं। अगर ये N सिक्स के बराबर हो जाए तो आपका क्या बन जाता है? ग्लूकोज बन जाता है, that is simply C six H twelve O six, इस तरीके का structure मिल जाता है। कभी-कभी इन बेसिक एलिमेंट्स के अलावा, दैट इज कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो हाइड्रोकार्बन और कार्बोहाइड्रेट में क्या डिफरेंस है, ये भी क्वेश्चन आता होगा ना दिमाग में, हाइड्रोकार्बन और कार्बोहाइड्रेट में क्या डिफरेंस है। तो हाइड्रोकार्बन में प्राइमरीली कौन होगा? हाइड्रोजन होगा और कार्बन होगा, नाम में ही सब कुछ समझ में आता है। बट वहीं पर अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट में ऑक्सीजन भी एसेंशियल कंपाउंड या एलिमेंट है for the formation of carbohydrate. इन तीन एलिमेंट्स के अलावा कभी-कभी आपके पास नाइट्रोजन, फास्फोरस, क्लोरीन और सल्फर भी प्रेजेंट हो सकता है। तो क्या-क्या मॉलिक्यूल, क्या-क्या एलिमेंट्स हो सकते हैं? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus and sulphur. Simplest carbohydrate की को अगर हम देखें so it is D glyceraldehyde. D glyceraldehyde इसे क्यों बोला गया है? क्योंकि दोनों OH राइट हैंड साइड पर प्लेस्ड हैं। नंबरिंग कैसे करेंगे? सिंपली एल्डिहाइड ग्रुप को पोजीशन नंबर वन दे देंगे, देन टू, देन थ्री। इसमें कायरल सेंटर्स कैसे देखेंगे? तो कायरल सेंटर्स वो सेंटर्स होते हैं जिनसे जुड़े हुए सारे ग्रुप्स अलग हो, तो carbon number two will be chiral as well as carbon number three will also be chiral. Then three का, थ्री कार्बन कीटोन को अगर हम देखें सो इट इज डाईहाइड्रोक्सी कीटोन। ठीक, इस डाईहाइड्रोक्सी कीटोन की नंबरिंग कहीं से भी हो सकती है, वन टू थ्री भी कर सकते हैं या वन टू थ्री भी कर सकते हैं। क्यों ऐसा दोनों तरीके से कैसे हो सकती है? क्योंकि दोनों ही केसेस में जो कीटोन ग्रुप है उस कीटोन ग्रुप, उस कीटोन ग्रुप को नंबर टू मिल रहा है, राइट। देन डी ग्लूकोज जो जनरली आप लोग सबसे ज्यादा पढ़ते हैं, डी ग्लूकोज में क्या होगा? This is carbon number one, two, three, four, five and six. Numbering हमेशा एल्डिहाइड ग्रुप से होगी। CH2O ही तो है, होल ऑफ CH2O। ये क्या लिखा हुआ है? CH2ON, इसका मतलब CnH2nOn। इस तरीके से याद रख लीजिए। बायोबूस्ट अगर इस तरीके से समझ में नहीं आता है तो जब आप ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये क्या बन जाएगा? CN बन जाएगा, H2N बन जाएगा और ON बन जाएगा। और लाइकवाइज इसमें आप N की कोई भी नंबरिंग दे के आप उसका एम्पेरिकल फॉर्मूला जान सकते हैं। क्लियर?
हाँ, तो हम बात कर रहे थे ग्लूकोज की, तो ग्लूकोज में कायरल सेंटर्स देखे जा सकते हैं। This is first, second, third, fourth, चार कायरल सेंटर्स प्रेजेंट होते हैं ग्लूकोज में। इसी तरीके से fructose which is a ketone, third carbon won't be chiral. क्यों भाई? हाँ, डीएचएपी की अगर हम बात करें तो डीएचएपी एक इकलौता ऐसा कार्बोहाइड्रेट है जहां पर आपको कायरल कार्बन नहीं मिलते हैं। वैशाली त्यागी, बहुत अच्छा आपने पॉइंट उठाया है, हम बताने भी जा रहे थे, स्किप हो गया हो मे बी दिमाग से। तो D glyceraldehyde which is a aldehyde containing three carbon, यहां पर तो आपको दो कायरल सेंटर, अ, मतलब एक कायरल सेंटर मिलेगा, बट यहां पर डीएचएपी में अगर हम देखें तो यहां पर कायरल सेंटर नहीं मिलेंगे, क्योंकि आप अगर पहले कार्बन को देखें तो यहां पर भी दो हाइड्रोजन है, दूसरे कार्बन पे तो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है और तीसरा जो कार्बन है उस पे भी दो हाइड्रोजन है, करेक्ट। देन डी ग्लूकोज को अगर हम देखें तो ये भी कायरल कार्बन होगा, ये भी होगा, ये भी होगा और ये भी होगा। That means carbon number two, three, four and five all will be chiral. D fructose में कौन कौन से कायरल कार्बन होंगे? Carbon number three, four and five. D ribose, D ribose का फॉर्मेशन बहुत आसान है, सिंपली अगर हम डी ग्लूकोज से इसको रिमूव कर दें, है ना, डी ग्लूकोज से अगर हम इसको रिमूव कर दें तो फाइव कार्बन कार्बोहाइड्रेट मिलता है हमें, that is known as D ribose. Two deoxy D ribose में क्या होगा? सिंपली टू प्राइम पोजीशन से OH अगर हम रिमूव कर दें, so this becomes two deoxy D ribose, which is an aldopentose and it is an essential component of your nucleic acid, that is DNA. और राइबोस कहां मिलेगा? It will be simply found in the RNA. Clear है? स्लाइड क्लियर है? आगे बढ़े, बेसिक्स क्लियर हैं कार्बोहाइड्रेट के? रिवाइज हो रहा है कि नहीं? बताते चलिए। चलिए अब कैरेक्टराइजेशन करते हैं कार्बोहाइड्रेट की। तो carbohydrate can be divided into three, monosaccharide, oligosaccharide and polysaccharide, जिसमें ओलिगोसैकेराइड जो हमें पढ़नी है दैट इज डाइसैकेराइड, और polysaccharide they can compose of more than twenty number of monosaccharides. ठीक, समझिए समझिए। तो मोनोसैकेराइड्स क्या हैं? They are simply simple sugars consisting of single polyhydroxy aldehyde या कीटोन यूनिट। सबसे ज्यादा अबंडेंट जो मोनोसैकेराइड है that is your D glucose. ठीक, इसी को कभी-कभी डेक्सट्रोज भी बोला जाता है। अब नेक्स्ट पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, की पॉइंट है, कभी भी अगर मोनोसैकेराइड में कायरल कार्बन कैसे काउंट कर रहे हैं? कायरल कार्बन सिंपली अभी हम बताएंगे, जैसे अभी हम बताएंगे, परेशान ना होइए प्रीति जी।
हमारे साथ जुड़े रहिए, अभी बताते हैं कायरल कार्बन कैसे देखेंगे, ठीक है। हाँ, आप लोग बता सकते हैं, अपने डाउट बता सकते हैं कि हमें मैम ये चीज नहीं आती है तो आप ये चीज बता दीजिए। रिवीजन का मतलब यही थोड़ी ना होता है कि हम बस बोलते जाएं और आप सुनते जाएं। जो आपको डाउट है आप उसको मैसेज करिए, चैट बॉक्स में रिप्लाई करिए, हम अभी नहीं तो हो सकता हो थोड़ी देर में आपका डाउट जरूर क्लियर करेंगे, ठीक है। तो परेशान मत होइए। कभी भी ये पॉइंट ध्यान से समझिए, मोनोसैकेराइड में अगर चार या ज्यादा, चार से ज्यादा कार्बन होंगे तो होगा क्या, जो भी फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन होगा, चाहे एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप हो चाहे कीटोन फंक्शनल ग्रुप है, जो भी फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन होगा वो अटैक करता है over most distant chiral carbon पे, मोस्ट डिस्टेंट कायरल कार्बन पे, और अटेन कर लेता है साइक्लिक structure, ठीक। तो सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट में क्या हो सकता है, एल्डिहाइड या कीटोन हो सकता है, इसमें एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा हो सकता है, दो जुड़े हो सकते हैं, तीन जुड़े हो सकते हैं, इवन पांच तक जुड़े हो सकते हैं। physical फीचर्स की बात करें तो मोनोसैकेराइड्स दे आर कलरलेस, इनका कोई कलर नहीं होता है, crystalline solid and freely soluble in water but insoluble in polar solvent. Freely soluble in water क्यों होंगे? क्योंकि बहुत सारे अल्कोहल ग्रुप्स अटैच होंगे, alcohol groups they are polar, water soluble, hydrogen bonding में पार्टिसिपेट करेंगे। तो जितने भी मोनोसैकेराइड होंगे सभी कैसे होंगे, वाटर सॉल्युबल होंगे, but non polar solvent such as benzene और क्लोरोफॉर्म में डिसॉल्व नहीं होंगे। Mostly they have a sweet taste, ठीक। Then all carbon atoms they will be linked by single bonds. आपस में दो कार्बन के बीच में बैकबोन में जो बॉन्ड्स होंगे that will be simply single bonds. Then यहां पर देखो वो पॉइंट भी लिखा गया है, एक्सेप्ट डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन, सिर्फ डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन में एक भी कायरल कार्बन नहीं होता है, अदरवाइज जितने भी सारे मोनोसैकेराइड्स आपको मिलेंगे सभी में कायरल सेंटर मौजूद होंगे। अब प्रीति जी के क्वेश्चन पर आते हैं कि कैसे हम देख रहे हैं कायरल कार्बन, तो ध्यान से समझने की कोशिश करिए। ये है अगर आपका स्ट्रक्चर डी ग्लूकोज का, ठीक है, ध्यान से देखिए, जिन लोगों को भी कायरल सेंटर नहीं देखना आता है अभी वो मौका है, अभी उसको याद किया जा सकता है। सबसे पहले नंबरिंग कर लो। नंबरिंग कैसे करेंगे, फंक्शनल ग्रुप को देख के। This is one two three four five and six, ये फंक्शनल ग्रुप हो गया। अब कायरल सेंटर अगर हमें देखना है तो पहले कार्बन को देखो, तो ये वाला कार्बन क्या इससे चार ग्रुप्स जुड़े हैं? तो बिल्कुल नहीं, इससे चार ग्रुप्स नहीं जुड़े हैं, सिर्फ ऑक्सीजन जुड़ा है, हाइड्रोजन जुड़ा है और बाकी ये एक नीचे का ग्रुप जुड़ा है। वहीं पर अगर हम दूसरे कार्बन की बात करें, ये वाले कार्बन की, तो इससे क्या चार ग्रुप्स जुड़े हैं? तो हाँ, चार ग्रुप्स जुड़े हैं। एक ये ऊपर वाला पूरा ग्रुप जुड़ा है, एक OH जुड़ा है, एक हाइड्रोजन जुड़ा है और एक ये पूरा नीचे वाला ग्रुप जुड़ा है। और क्या ये चारों ग्रुप डिफरेंट हैं? तो yes, all the four groups are different, so this is chiral centre. इसी तरीके से जब आप थर्ड कार्बन को देखेंगे तो थर्ड कार्बन भी कायरल सेंटर हो जाएगा, इसके लिए ये ग्रुप अलग हो जाएगा, ये हाइड्रोजन अलग हो जाएगा, OH अलग हो जाएगा और नीचे वाला ग्रुप अलग हो जाएगा। लाइकवाइज अगर आप फोर्थ कार्बन के लिए देखेंगे तो यहां पर भी ये भी कायरल मिलेगा और ये भी कायरल मिलेगा। अभी समझ में आया प्रीति जी कैसे कायरल कार्बन देखते हैं? तो कितने कायरल कार्बन हो गए? एक, दो, तीन और चार। तो इसके number of stereo isomers possible कितने हो जाएंगे? 2 to the power n, that will 2 to the power of 4, 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16। That means 8 मिलेंगे आपको कैपिटल डी फॉर्म में और 8 मिलेंगे आपको कैपिटल एल फॉर्म में। मोस्टली जो कंफर्मेशन हमें मिलती है वो हमें मिलती है डी कंफर्मेशन। ये याद रखेंगे, जितने भी सारे पॉलीसैकेराइड्स होते हैं उनमें मोस्टली जो कंफर्मेशन मिलती है आपको that is D conformation. Is it clear? Yes. So glucose has 16 stereoisomers. Absolutely correct, absolutely correct. तो डी फ्रक्टोज में कौन कौन से कायरल कार्बन होंगे? एक, दो, तीन। यहां पर एक कायरल कार्बन कम हो जाएगा due to the presence of double bond O group. Then ribose में कितने कायरल कार्बन मिलेंगे? राइबोज में भी इसी तरीके से निकाल सकते हैं। टू डीऑक्सी डी राइबोज में भी इसी तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है। क्लियर? मोनोसैकेराइड्स क्लियर? आगे बढ़ा जाए, बोलिए मोनोसैकेराइड्स क्लियर है? कुछ नोट करते चल रहे हैं साथ में? नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट लगे तो आप नोट कर सकते हैं। अब आपको स्क्रीन पर यहां पर कुछ एग्जाम्पल्स दिख रहे हैं कार्बोहाइड्रेट के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल में सबसे सिंपलर जो कार्बोहाइड्रेट है या सबसे सिंपलेस्ट मोनोसैकेराइड है that is three carbon monosaccharide, जिसे हम डी ग्लिसराल्डिहाइड बोल रहे हैं। जितने भी पिंक कलर से कार्बन दिख रहे हैं वो सारे के सारे कायरल कार्बन होंगे। फोर कार्बन के दो एग्जाम्पल हैं, it can be D erythrose और डी थ्रियोस। ये दोनों आपस में एक दूसरे के एपीमर होंगे। एपीमर किसको बोला जाता है? अगर दो कंपाउंड जिसमें सेम नंबर ऑफ एटम्स हैं, सेम नंबर ऑफ बॉन्ड्स हैं, किसी भी एक कायरल कार्बन के अबाउट अगर उनकी ओरिएंटेशन ऑपोजिट है, जैसे यहां पर समझिए ये जो कार्बन नंबर टू जो कि एक कायरल कार्बन है, डी एरेथ्रोज में उसमें OH right hand side place है और डी थ्रियोज में उसमें लेफ्ट हैंड साइड प्लेस है, तो ये दोनों इनको बोला जाएगा they are epimeric around C two, epimeric around C two. तो इसको भी समझा जा सकता है। फाइव कार्बन में आपके पास चार एग्जाम्पल हैं, D ribose, D arabinose, D xylose and D lyxose. D ribose containing five carbon, Three chiral centres, D arabinose and D ribose, they are epimer around C2, ये भी आपस में कार्बन नंबर टू के अराउंड एपीमर होंगे। डी जाइलोज को अगर हम देखें so this is epimeric around C3। Comparison किससे कर रहे हैं? कंपैरिजन डी राइबोज से कर रहे हैं। डी लिक्सोस ये एपीमर नहीं होगा क्योंकि यहां पर दो कार्बन के अबाउट कंफर्मेशन में चेंज है। श्रेया क्या पूछ रही है? Number of carbon in monosaccharide oligosaccharide में डिसाइड कैसे होता है? नंबर ऑफ कार्बन मोनोसैकेराइड का मतलब एक है ना, नंबर ऑफ कार्बन मतलब कोई भी एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज हो सकता है, अराबिनोज हो सकता है, गैलेक्टोज हो सकता है, कोई भी अगर एक कंपाउंड है तो उसको हम मोनोसैकेराइड बोलेंगे। ओलिगोसैकेराइड कैसे बोलेंगे? Oligosaccharide when different monosaccharides they join to each other, जब आपस में एक से ज्यादा मोनोसैकेराइड आपस में ज्वाइन करते हैं, कितने ज्वाइन कर सकते हैं? दो ज्वाइन कर सकते हैं, तीन ज्वाइन कर सकते हैं, चार ज्वाइन कर सकते हैं, अप टू ट्वेंटी, बीस तक इसको ओलिगोसैकेराइड बोला जाता है। नहीं, नाइन तक नहीं, ट्वेंटी तक इसको ओलिगोसैकेराइड बोला जाता है। And if it exceeds twenty, जब ये ट्वेंटी से बढ़ जाता है तब इसको क्या बोला जाता है? तब इसको पॉलीसैकेराइड्स बोला जाता है। क्लियर? अच्छा, नोट नहीं कर रहे हैं, कोई बात नहीं, हाँ बिल्कुल ध्यान से बस सुनते रहिए, काम हो जाएगा, परेशान मत होइए, ठीक है। ध्यान से सुनते रहिए तब भी मैक्सिमम काम हो जाएगा। अब सिक्स कार्बन में आपको कौन कौन से याद रखते हैं? पहला याद रखना है डी ग्लूकोज, जिसका structure आप बहुत बार पढ़ते हैं, कई जगह पढ़ते हैं। फिर डी मैनोज याद रखना है। डी मैनोज और डी ग्लूकोज किसके अराउंड एपीमर होंगे? तो ये हमेशा कार्बन नंबर टू के अराउंड एपीमर होते हैं। वहीं पर डी ग्लूकोज को डी गैलेक्टोज से भी कंपेयर करना आना चाहिए। D glucose and D galactose they are epimeric around carbon number four. और बाकी के जितने भी कार्बोहाइड्रेट हैं, चाहे डी एलोज हो, एल्ट्रोज हो, गुलोज हो, आइडोज हो, टैलोज हो, इनका भी structure अगर याद रहे तो याद रखिएगा, अगर नहीं याद रहे तो छोड़ दीजिएगा, क्वेश्चन नहीं बनेगा। ठीक, एपीमर याद बिल्कुल नहीं होता। क्यों नहीं याद होता है? बहुत आसान होता है, कुछ नहीं याद होता, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। देखो जनरली सी टू और सी फोर मतलब डी ग्लूकोज मैनोज और डी ग्लूकोज गैलेक्टोज के बीच में ही पूछा जाता है। अभी तक ऐसा कभी भी नहीं हुआ है कि किसी और के अबाउट पूछा गया हो, तो ये एक तरीके से थ्रेट भी है, क्योंकि अगर नहीं पूछा गया है तो पूछा जा सकता है, है ना। समझ में आ रही है? सभी बुक्स में दिया गया है, biochemistry की कोई भी बुक उठा लीजिए, biochemistry की कोई भी उठा लीजिए। कायरल कार्बन कितने हैं याद होना चाहिए? नहीं, याद कायरल कार्बन नहीं होना चाहिए, याद होना चाहिए structure. ठीक है प्रियंका शर्मा, याद कायरल कार्बन करोगी तो कभी याद नहीं होगा कि ऐसे रट लो कि ग्लूकोज में तीन कायरल कार्बन, इसमें चार कायरल कार्बन, इस तरीके से याद करोगे कभी नहीं याद होगा।
एपीमर और एनोमर में क्या डिफरेंस है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया तुषारेंदु जी, अभी अभी बताते हैं, अभी बताते हैं एनोमर। अभी हमने साइक्लिक structure की बात ही नहीं की ना, एनोमर हमेशा साइक्लिक structure में बताया गया है, ठीक है। चलो फिलहाल के लिए कीटोन देखते हैं, ठीक है, डेविएट नहीं होते हैं टॉपिक से। थ्री कार्बन में डीएचएपी डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन, जिसमें एक भी कायरल कार्बन नहीं होगा। फोर कार्बन में कीटोन का एग्जाम्पल है डी एरिथ्रुलोस, यहां पर लोस सफिक्स जुड़ जाता है, ठीक है। If your carbohydrate is ketone derivative तो यहां पर लो सफिक्स जुड़ जाएगा। तो डी एरिथ्रुलोस एग्जाम्पल है फोर कार्बन का। देन फाइव कार्बन में you have D ribulose and D xylulose. Then six carbon में you have psicose, fructose, sorbose and tagatose, जिसमें डी फ्रक्टोज तो आना ही चाहिए, और डी फ्रक्टोज अगर आपको आता है तो डी सॉर्बोज और डी टैगटोज को आपको एपीमर आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि ये किस कार्बन के अराउंड डी फ्रक्टोज से एपीमर होगा, ठीक। यस, बिल्कुल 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 बिल्कुल। चलिए, तो ये एग्जाम्पल्स क्लियर होंगे आई सपोज। अब बात करते हैं साइक्लाइजेशन की। तो हमने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर कोई भी मोनोसैकेराइड हो उसमें तीन कार्बन से ज्यादा होंगे अगर चेन में तो वो साइकिल का फॉर्मेशन कर लेगी। उससे पहले एक और चीज देखिए कि most of the sugars they exist in their D form, जैसे हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था। बट कुछ शुगर ऐसी भी होती हैं और कुछ शुगर क्या, the only example is L arabinose, ये मेनली अपने एल फॉर्म में एग्जिस्ट करती है। तो इसको की पॉइंट के तरीके से याद कर लेना कि एल अराबिनोस एक ऐसा मोनोसैकेराइड है जो प्राइमरीली अपने एल फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अब बात करते हैं साइक्लाइजेशन की। तो कोई भी अगर मोनोसैकेराइड हो, अगर उसको साइक्लिक structure में कन्वर्ट होना है तो पहली बात तो ये वो साइक्लिक structure तभी बन पाएगा जब मोनोसैकेराइड में तीन से ज्यादा कार्बन हो। This reaction proceeds via hemi acetal और हेमी कीटाल रिएक्शन। इसमें होता क्या है, सिंपली सिंपली एक एल्डिहाइड एक अल्कोहल से के साथ रिएक्ट करके हेमी एसिटाल का फॉर्मेशन करता है। हेमी एसिटाल के रिएक्शन में वापस से अल्कोहल अटैक करता है और एसिटाल का फॉर्मेशन करता है। इसी तरीके से अगर कीटोन है आपस में अल्कोहल के साथ कंबाइन कर रहा है तो सबसे पहले बनाएगा हेमी कीटल, और हेमी कीटल के बाद वापस से अगर एक अल्कोहल बनाएगा तो बनाएगा कीटल। अब ये structure या ये चीज हमें यहां पर समझने की जरूरत है। जितने भी सारे मोनोसैकेराइड्स होते हैं, यहां पर आपको सिक्स कार्बन मोनोसैकेराइड दिख रहे हैं, दैट इज ग्लूकोज. इस they resemble the structure of pyran ring, और इसीलिए इनको बोला जाता है ग्लूकोपायरानोज। तो जब जब लीनियर structure साइक्लिक structure में चेंज होता है तो कुछ चीजें होती हैं, जैसे कि हमेशा number of chiral centre increase करते हैं। तो अगर ग्लूकोज के लीनियर structure में आपको चार कायरल सेंटर मिल रहे थे तो ग्लूकोपायरेनोज के structure में आपको पाँच कायरल सेंटर मिलने लगेंगे due to the cyclisation. Next, जैसे लीनियर structure में आपको एपीमर आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, ठीक उसी तरीके से साइक्लिक structure में आपको एनोमर आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, जैसे कि हमें तुषारेंदु, तुषारेंदु जी अभी थोड़ी देर पहले हमसे पूछ रहे थे। तो एनोमर कैसे बोलेंगे? तो जो कार्बन अटैक करता है, जैसे समझिए one two three four five and six, इससे जुड़ा हुआ O H O H H H O H O H H O H H C H two O H. Simply होगा क्या, जो कार्बन अटैक करता है उसको बोला जाता है एनोमेरिक कार्बन, ठीक। तो ये कार्बन एल्डिहाइड भी हो सकता है या कीटोन भी हो सकता है। हमने आपको बताया ये मोस्ट डिस्टेंट कायरल कार्बन पे अटैक करेगा, तो मोस्ट डिस्टेंट कायरल कार्बन कौन सा है इसके लिए, that is carbon number five. तो कार्बन नंबर फाइव के पर ये जब अटैक करेगा तो इस तरीके का साइक्लिक structure बनाएगा। दिखाते हैं, दो मिनट होल्ड करिए। इस तरीके का ये साइक्लिक structure बनाएगा, इसी को बोला जाता है हेमी एसिटाल। और फिर फर्दर जब इसमें OH और H दे दिया जाता है तो इट चेंजेस इनटू एसिटाल। तो सिंपली आपका साइक्लिक structure इस तरीके का मिल जाता है। इस साइक्लिक structure में अगर एनोमरिक कार्बन पे OH नीचे की तरफ प्लेस है, ध्यान से समझिए, तो इसको बोला जाएगा अल्फा कंफर्मेशन, और अगर ये OH ऊपर की तरफ प्लेस है देन इसको बोला जाएगा बीटा एनोमेरिक फॉर्म। ये बात समझ में आती है? ये दोनों ही anomeric form, they are interconvertible to each other and the process in by which alpha and beta anomers they convert to each other, it is known as mutarotation. तो जो भी मिक्सचर होगा उसमें वन थर्ड डी ग्लूकोज प्रेजेंट होगा और टू थर्ड एल ग्लूकोज प्रेजेंट होगा। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, वन थर्ड एल ग्लूकोज प्रेजेंट होगा और टू थर्ड डी ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, और कुछ स्मॉल अमाउंट में आपको लीनियर और फाइव मेंबर्ड रिंग भी देखने को मिलेगी। तो अगर आपके पास कोई भी हेट्रोसाइक्लिक रिंग है, ध्यान से समझिए, अगर कोई भी हेट्रोसाइक्लिक रिंग है तो वो हेट्रोसाइक्लिक रिंग अगर छह एटम से मिलके बनी है, हेट्रोसाइक्लिक क्यों बोल रहे हैं? हेट्रोसाइक्लिक इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहां पर सारे ना, ना ही कार्बन है ना सारे ऑक्सीजन है, carbon oxygen carbon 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 carbon, इस तरीके से आपको एक हेट्रोसाइक्लिक रिंग मिल रही है, इसको पायरॉन रिंग बोला जाता है। जितने भी मोनोसैकेराइड पायरॉन रिंग को रिजेंबल करेंगे उनको पायरेनोज बोला जाएगा, और जितने भी फाइव एटम हेट्रोसाइक्लिक रिंग को रिजेंबल करेंगे उन्हें फ्यूरानोज बोला जाएगा। Is it clear? And this structure is known as Haworth projection formula. Haworth projection formula, is it clear?
रिंग में कैसे समझे? बताया हमने तो, बताया ना, अभी तो बताया। समझिए रिंग में कैसे समझना है। कार्बन नंबर वन जो होगा वही एनोमेरिक कार्बन होगा इन केस ऑफ एल्डिहाइड, हाँ या ना बोलो। कार्बन नंबर वन जो होगा वही एनोमेरिक कार्बन होगा इन केस ऑफ एल्डिहाइड। और अगर कीटोन है तो कौन सा कार्बन होगा? कीटोन है तो कार्बन नंबर टू एनोमेरिक होगा। तो कार्बन नंबर वन के अबाउट या कार्बन नंबर टू के अबाउट देख लो। अगर कार्बन नंबर वन के अबाउट OH नीचे की तरफ है तो उसे अल्फा कंफर्मेशन या अल्फा एनोमेरिक फॉर्म बोला जाएगा। अगर ऊपर की तरफ है तो उसको बीटा एनोमेरिक फॉर्म बोला जाएगा। अगर कीटोन, अ, कीटोन ग्रुप है आपके पास तो अगर C H two O H और ओ एच, जिसमें से ओ एच हमें देखना है तो ओ एच अगर नीचे है तो अल्फा और ओ एच अगर ऊपर है तो बीटा। अभी क्लियर हुआ श्रव्या? अभी क्लियर हुआ या नहीं? चलिए अब बात करते हैं ग्लूकोज फैमिली की। तो ग्लूकोज में डिफरेंट पोजीशंस पे सब्स्टिट्यूशन हो सकता है और बन सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट हेक्सोज डेरिवेटिव्स। जैसे बीटा डी ग्लूकोज में अगर सेकेंड पोजीशन पे अमाइनो ग्रुप लग जाता है तो इसे बिल-, बोला जाता है बीटा डी ग्लूकोसामीन। अगर सेकेंड पोजीशन पे एन एसिटाइल ग्रुप का अटैचमेंट होता है देन इसको एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन बोला जाता है। इसी तरीके से यहां पर बीटा डी गैलेक्टोसामीन भी मिलता है, बीटा डी मैनोसामीन मिलता है। लाइकवाइज अगर सिक्स्थ पोजीशन पे हाइड्रोजन की जगह फॉस्फेट का एडिशन हो जाता है तो इसे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बोला जाता है। म्यूरामिक एसिड का फॉर्मेशन कैसे होता है? कार्बन नंबर टू से अटैच एन एच टू रहेगा और एक आपको एल्काइल चेन मिलेगी, that will be mainly your lactic acid. Then S N acetyl muramic acid which is an essential component of bacterial cell wall, जिसे नाम बोला जाता है। यहां पर सेकेंड कार्बन पे अटैच एन एसिटाइल ग्रुप होगा और थर्ड कार्बन पे जुड़ा होगा एल्काइल ग्रुप। देन फ्यूकोज में क्या होगा? कार्बन नंबर सिक्स पे मिथाइल ग्रुप का अटैचमेंट होगा और रैमनोज में भी इसी तरीके का स्ट्रक्चर मिलेगा आपको, बट आपस में एक दूसरे के अबाउट कार्बन नंबर थ्री में कंफर्मेशन अलग-अलग होगी। Clear? Anomeric carbon only distinct carbon पे ही अटैक करेगा during mutarotation. Yes yes, mutarotation is the interconversion of alpha and beta. तो अल्फा और बीटा फॉर्म में कन्वर्ट करने में अटैक की जरूरत नहीं पड़ती है श्रेया, ठीक है, वो अपने आप से ही कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये बात हो गई मोनोसैकेराइड की। अब डाइसैकेराइड की बात करते हैं। तो डाइसैकेराइड किस तरीके से बनते हैं? डाइसैकेराइड के फॉर्मेशन में कुछ नहीं होता है। डाइसैकेराइड में सिंपली एक मोनोसैकेराइड, ठीक, इसमें एक ओ एच एच होगा और इस तरीके से दूसरा मोनोसैकेराइड जिसमें एक ओ एच एच होगा। तो यहां से अगर वाटर मॉलिक्यूल निकल जाएगा तो सिंपली जो लिंकेज बन जाता है that is known as O glycosidic bond when one hydroxyl group attacks reacts with the anomeric carbon of the other. But ध्यान से समझेंगे, इसी के बेसिस पे आपको रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग शुगर मिलती है। जैसे समझने की कोशिश करिए, मान लीजिए आपके पास एक मोनोसैकेराइड है जिसका एनोमेरिक कार्बन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज में इन्वॉल्व है, वहीं पर मतलब पहला कार्बन, वहीं पर दूसरा मोनोसैकेराइड है जिसका एनोमेरिक कार्बन इस तरफ है और कार्बन नंबर फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज में इन्वॉल्व है। In this case this sugar will be termed as reducing sugar. क्यों ये रिड्यूसिंग शुगर होगी? क्योंकि इस तरफ ये जो सेकेंड मोनोसैकेराइड है उसका जो पहला कार्बन है जिससे जुड़ा OHH, मतलब एनोमेरिक कार्बन से जुड़ा हुआ OH अगर फ्री है राइट मोस्ट मोनोसैकेराइड पे, तो it is termed as reducing sugar. वहीं पे अगर कोई दूसरी शुगर है जहां पर दोनों एनोमेरिक कार्बन इन्वॉल्व हैं ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड फॉर्मेशन में, मतलब पहले का भी कार्बन नंबर वन और दूसरे मोनोसैकेराइड का भी कार्बन नंबर वन, अगर ये दोनों आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज का फॉर्मेशन कर रही हैं तो यहां पर दोनों तरफ आपको फोर्थ कार्बन मिलेगा और फोर्थ कार्बन एनोमेरिक कार्बन नहीं होता है, तो that is why it is termed as non reducing sugar. ये बात समझ में आ रही है? बोलिए। तो देखिए लिखा हुआ है when the anomeric carbon is involved in the glycosidic bond it is termed as non reducing, the end of the chain with free anomeric carbon it is termed as reducing. तो बहुत तरीके के आपको यहां पर डाइसैकेराइड्स मिलते हैं। जैसे पहला डाइसैकेराइड अगर हम देखें दैट इज माल्टोज। ये नहीं समझ में आया, ये समझ में नहीं आया, कोई बात नहीं प्रीति, अभी हम यहाँ पे हम लोग रिवाइज करा रहे हैं कार्बोहाइड्रेट के डिटेल लेक्चर मेरे यूट्यूब, हमारे यूट्यूब चैनल पे हमने लिए हैं, अवेलेबल हैं, ठीक है, carbohydrates के नाम से, तो उसको सर्च करके उसको अच्छे से पढ़िएगा। हम यहाँ सिर्फ आपको रिवाइज करा रहे हैं इसलिए इतना डिटेल में नहीं जा सकते क्योंकि थोड़ा सा टाइम लिमिटेशन है, ठीक है। क्लियर हो जाएगा? कर लेंगी प्रीति? नहीं करेंगी? नाराज तो नहीं हो जाएंगी कि मैम बता नहीं रही हैं, हम पूछ रहे हैं तो बता नहीं रही हैं? क्यों प्रीति? प्रीति बताइए, नाराज तो नहीं हो जाएंगी? हाँ तो नाराज वाराज मत होना यार, क्योंकि लेक्चर पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। सिंपली करेंगे क्या, आप सीधे हमारे चैनल पर जाइएगा, ठीक है, वहां की प्लेलिस्ट चेक करिएगा और प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे लेक्चर, ठीक। चलिए, बिल्कुल, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, maltose, maltose is a disaccharide that is made up of D glucose unit. इसमें क्या होगा, C1 और C4 glycosidic linkage में इन्वॉल्व होगा। तो अगर C1 और C4 glycosidic linkage में इन्वॉल्व होगा तो दूसरी वाली मोनोसैकेराइड का कार्बन नंबर वन फ्री होगा और इससे जुड़ा OH फ्री होगा। That is why maltose is termed as reducing disaccharide. Abbreviation याद रहने चाहिए, ठीक है, एब्रीविएशन बिल्कुल याद रहने चाहिए, that is alpha one two four, क्योंकि लिंकेज पर ही क्वेश्चन आता है और कहीं से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। कार्बोहाइड्रेट बहुत अंडररेटेड टॉपिक है, ठीक है, तो ज्यादातर क्वेश्चन कहां से बनता है, लिंकेज से बनता है। तो अगर ये माल्टोज है तो लिंकेज कौन सा होगा, अल्फा वन टू फोर। ठीक उसी तरीके से लैक्टोज किससे मिलके बना होगा, डी गैलेक्टोज और डी ग्लूकोज से मिलके बना होगा। ये भी एक रिड्यूसिंग डाइसैकेराइड है क्योंकि इसमें भी पहले मोनोसैकेराइड का beta carbon, beta anomeric form of carbon number one glycosidic linkage में इन्वॉल्व होगा और दूसरा मोनोसैकेराइड का कार्बन नंबर फोर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज में इन्वॉल्व होगा, जहां पर एक मोनोसैकेराइड गैलेक्टोज होगा और दूसरा मोनोसैकेराइड ग्लूकोज होगा। Then third sucrose which is a table sugar, इसी से क्वेश्चन बनता है और क्वेश्चन कैसे बनता है, which of the following is not a reducing sugar, तो आंसर क्या हो जाता है, सिंपली सुक्रोज एग्जाम्पल हो जाता है। क्यों सुक्रोज इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल होता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो sucrose which is made up of glucose and fructose, glucose का anomeric carbon that is alpha carbon one, fructose का anomeric carbon that is beta form carbon number two. जब ये दोनों आपस में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज का फॉर्मेशन करते हैं तो दोनों ही anomeric carbon glycosidic linkage formation में इन्वॉल्व हो जाते हैं, कोई भी फ्री एनोमेरिक कार्बन नहीं मिलता है, that is why it is a non reducing sugar. ठीक इसी तरीके से एक और नॉन रिड्यूसिंग डाइसैकेराइड हमें मिलता है which is trehalose. This is also composed of glucose. Difference क्या है यहां पर, माल्टोज और ट्रीहेलोज में डिफरेंस सिर्फ इतना सा ही है कि माल्टोज में जो दो ग्लूकोज आपस में जुड़े हुए होते हैं उनके बीच में पहला का, पहला जो मोनोसैकेराइड है उसका कार्बन वन इन्वॉल्व होगा, दूसरा मोनोसैकेराइड उसका कार्बन फोर इन्वॉल्व होगा। बट ट्रीहेलोज में जो दोनों ग्लूकोज होंगे उनके दोनों कार्बन नंबर वन इन्वॉल्व होंगे, मतलब एनोमेरिक कार्बन इन्वॉल्व होंगे। और अगर एनोमेरिक कार्बन इन्वॉल्व होंगे तो फ्री कार्बन नहीं मिलेगा, that is why non reducing sugar. तो कौन कौन से रिड्यूसिंग मिले, माल्टोज रिड्यूसिंग मिला और लैक्टोज रिड्यूसिंग मिला, और नॉन रिड्यूसिंग कौन कौन से मिले, sucrose and trehalose. Is it clear? Clear? हाँ बिल्कुल। क्या पूछ रही हैं? मेरा क्वेश्चन ये है कि कौन कौन से शुगर याद करना होगा स्ट्रक्चर फॉर दिस वन। इसके लिए आपको ध्यान से समझिए, बिल्कुल देख लीजिए, इसके लिए आपको लैक्टोज का स्ट्रक्चर याद रहना चाहिए, सुक्रोज का स्ट्रक्चर याद रहना चाहिए और ट्रीहेलोज का स्ट्रक्चर याद रहना चाहिए, तभी आप रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग कर पाएंगे। ठीक है, क्लियर?
ग्लूटामीन देख लेना अमन यादव, अगर आपको डिटेल पढ़ना है तो डिटेल कार्बोहाइड्रेट लेक्चर अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप देख सकते हैं। ठीक, अब बात करते हैं पॉलीसैकेराइड की। तो हमने मोनोसैकेराइड पढ़ लिया, ओलिगोसैकेराइड में डाइसैकेराइड पढ़ लिया, अब हम पॉलीसैकेराइड्स की बात करते हैं। तो पॉलीसैकेराइड्स को ग्लाइकन्स भी टर्म दिया जाता है। ग्लाइकन्स क्यों टर्म दिया जाता है? क्योंकि ये जनरली लिपिड से एसोसिएटेड हो सकते हैं या फिर ये प्रोटीन से एसोसिएटेड हो सकते हैं। अगर लिपिड से एसोसिएटेड होंगे तो ग्लाइकोलिपिड्स टर्म देंगे, अगर प्रोटीन से एसोसिएटेड रहेंगे तो ग्लाइकोप्रोटीन टर्म दिया जाता है। बहुत तरीकों से आपस में डिफर करेंगे, जैसे रिकरिंग मोनोसैकेराइड यूनिट अलग-अलग हो सकती है कि एक ही मोनोसैकेराइड आपस में जुड़ के पॉलीसैकेराइड बना रहा है या अलग-अलग मोनोसैकेराइड जुड़ा है। Length of the chain differ कर सकती है, कितनी लंबी चेन है, उसका मॉलिक्यूलर वेट क्या है, इसके बेसिस पर भी पॉलीसैकेराइड्स की classification की जाती है। Then type of bond linking the unit भी इंपॉर्टेंट है कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कौन सा बन रहा है, और डिग्री ऑफ ब्रांचिंग भी इंपॉर्टेंट है कि लीनियर पॉलीसैकेराइड है या फिर ब्रांचिंग उसमें एग्जिस्ट कर रही है। वहीं पर अगर हम classification करें पॉलीसैकेराइड की तो दो में क्लासिफाई किया जा सकता है। होमोपॉलीसैकेराइड, अगर सारे के सारे मोनोसैकेराइड दे आर सिमिलर, एक ही मोनोसैकेराइड यूनिट बार बार जुड़ के अगर पॉलीसैकेराइड बना है तो उसे होमोपॉलीसैकेराइड बोलेंगे। वहीं पर अगर two और more than two types of different monosaccharides they are joined to each other, then that is termed as heteropolysaccharide, right. Homopolysaccharides के एग्जांपल्स हैं स्टार्च एंड ग्लाइकोजन, और वहीं पर ये सारे के सारे कैसे हो गए, स्टोरेज होमोपॉलीसैकेराइड, और वहीं पर स्ट्रक्चरल होमोपॉलीसैकेराइड के एग्जांपल हैं सेल्यूलोज एंड काइटिन। क्लियर है? क्लियर है इतनी बात? चलिए अब बात करते हैं इंडिविजुअल होमोपॉलीसैकेराइड्स की। तो पहला जो होमोपॉलीसैकेराइड मिलता है that is your starch. Starch is composed of amylose and amylopectin, जिसमें से जो अमाइलोज है वो रिपीटिंग ग्लूकोज रेजिड्यूज का बना हुआ होगा और सबके बीच में अल्फा वन फोर लिंकेज होगा। अमाइलोपेक्टिन ब्रांचिंग प्रोवाइड करता है स्टार्च को, ठीक है, इट इज हाईली ब्रांच। जो बैकबोन होगी that will be an alpha one four linkage, और जो ब्रांच पॉइंट्स होंगे they will be occurring after every 24 to 30 residues and they will consist of alpha one six linkage. वहीं पर glycogen which is a main polysaccharide of animal cell, तो जैसे आपको स्टार्च प्लांट सेल में देखने को मिलता है, ठीक उसी तरीके का रिजेम्बलिंग होमोपॉलीसैकेराइड जो एनिमल सेल में मिलता है that is glycogen. It also consist of alpha one four linkage. यहां पर भी ग्लूकोज आपस में अल्फा वन फोर लिंकेज के साथ अटैच होंगे और ब्रांचिंग भी अल्फा वन फोर की ही होगी, and even it is more extensive branching. तो स्टार्च कंपैरेटिवली कम ब्रांच होता है क्योंकि इसमें यहां पर 24 टू 30 रेजिड्यूज के बाद ब्रांचिंग मिलती है, बट यहां पर glycogen it is highly branch, it is more extensively branch and branching arises after every 8 to 12 residues, so it is comparatively more compact than starch. Glycogen सबसे ज्यादा अबंडेंट कहाँ होता है? लिवर में होता है, क्योंकि ग्लूकोज का कन्वर्जन ग्लाइकोजन में कहाँ होता है? लिवर में प्रेजेंट होता है। Then third category of homopolysaccharide, it is dextrins. Bacteria और ईस्ट में मिलते हैं। यहां पर जो लिंकेज मिलेगा अल्फा वन टू सिक्स मिलेगा, सभी में अल्फा वन टू थ्री ब्रांचिंग मिलेगी और कुछ में अल्फा वन टू टू और अल्फा वन टू फोर ब्रांचिंग भी मिलेगी। Dental plaque, it is characteristic of dextrins. Dental plaques जो कीड़ा लग जाता है ना दांत में जिसको बोलते हैं, तो that is composed of dextrins. कुछ सिंथेटिक डेक्स्ट्रन भी हमें देखने को मिलते हैं, जैस-, जैसे Sephadex column in size exclusion chromatography, सभी लोगों ने पढ़ा होगा। ये क्या करते हैं, अपनी ब्रांचिंग की वजह से डिफरेंट पोर साइज प्रोवाइड करते हैं। क्लियर? क्लियर है? होमोसैकेराइड्स, होमोसैकेराइड्स क्लियर है। अब बात करते हैं स्ट्रक्चरल होमोपॉलीसैकेराइड्स की। तो स्ट्रक्चरल होमोपॉलीसैकेराइड्स में जो आपको देखना है that is cellulose. Cellulose, it forms the cell wall of plants, stalk, stem. Cellulose is a linear unbranched homopolysaccharide और यहां पर बहुत सारे 10,000 to 15,000 D glucose they are attached to each other via beta glycosidic linkage and that too beta 1 to 4 glycosidic linkage. तो जितने भी हमारी बॉडी में एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं वो generally they are adapted to break beta 1 to 4 glycosidic bond. इसीलिए किसी की भी बॉडी में सेल्यूलोज का डाइजेशन नहीं होता है apart from some termites and ruminant animals जिनके गट में आपको सेल्यूलेज एंजाइम मिलता है that is capable of breaking alpha 1 to 4 linkage. तो ज्यादातर जो एंजाइम्स हमारी बॉडी में है वो क्या करेंगे, बीटा 1 टू 4 लिंकेज को तो तोड़ सकते हैं बट अल्फा 1 टू 4 लिंकेज को नहीं तोड़ सकते हैं, इसीलिए सेल्यूलोज डाइजेशन बॉडी में प्रेजेंट नहीं होता है। नेक्स्ट काइटिन की अगर हम बात करें तो it is composed of N acetyl glucosamine residue which is NAG residue. Linkage यहां पर बीटा 1 टू 4 लिंकेज मिलेगा। सिर्फ डिफरेंस इतना होगा सेल्यूलोज से कि यहां पे कार्बन नंबर 2 जो भी मोनो, मोनोसैकेराइड मोइटी होगी उसमें carbon number 2 that will consist of acetylated amino group, मतलब वहां पर CONH2 group present, NHCOCH3 group, not this, NHCOCH3 group आपको देखने को मिलेगा। ऑल्सो सेल्यूलोज की अगर हम बात करते हैं तो हमेशा याद रखिएगा सेल्यूलोज शीट लाइक स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट करता है और ब्रांचिंग की वजह से यहां पे आपको इंटरचेन हाइड्रोजन बॉन्ड देखने को मिलते हैं। और इसी को अगर हम अमाइलोज से कंपेयर करें तो अमाइलोज एक लीनियर मोइटी है, ब्रांचिंग एग्जिस्ट नहीं कर सकती, तो amylose mainly exist in coiled form, alpha helix like structure आपको अमाइलोज का मिलता है और सेल्यूलोज का स्ट्रक्चर रिजेंबल करता है बीटा शीट लाइक स्ट्रक्चर को। Is it clear?
क्लियर? तो अगर लिंकेज याद नहीं होते हैं तो ये टेबल बहुत अच्छा है लिंकेज याद करने के लिए। यहां पर सभी टाइप के पॉलीमर आपको डिफरेंट रिपीटिंग यूनिट और लिंकेजेस के साथ दिए हुए हैं, तो इसको आप यहां से पढ़ सकते हैं। Is it fine? Clear है? आगे बढ़ें। अब बात करते हैं अपने third category of third category of macromolecule की, that is nucleic acid. तो ऑल्दो जब हम डीएनए और आरएनए का डिटेल्ड रिवीजन करेंगे तब हम आपको अच्छे से स्ट्रक्चर बताएंगे। यहां पर सिर्फ आप रिवाइज कर सकते हैं कुछ बेसिक चीजें, जैसे कि समझेंगे all the nucleic acid they are they are polymers, they ये पॉलीमर फॉर्म है और किसके पॉलीमर होंगे? न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर होंगे। न्यूक्लियोटाइड कैसे बनता है? न्यूक्लियोटाइड सिंपली बनता है न्यूक्लियोसाइड और फॉस्फेट ग्रुप पे, ग्रुप से। वहीं पर न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन कैसे होता है? न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन होता है simply when the sugar it attaches to the nitrogenous base. तो इसमें अगर हम शुगर की बात करें तो दो तरीके की शुगर मिलती है जो अभी हम carbohydrates में ऑलरेडी देख चुके हैं, that is your ribose sugar which is a component of ribonucleic acid and deoxyribose sugar which is a component of deoxyribonucleic acid. दोनों ही साइकिल में कन्वर्ट हो सकते हैं, तीन कार्बन से ज्यादा है। कैरेक्टरिस्टिक अगर हम देखें तो पेंटोज शुगर होगी, पांच कार्बन की होगी, ठीक, that means किससे डिराइव्ड होगी? फ्यूरनोज से डिराइव्ड होगी। साइक्लिक स्ट्रक्चर होगा, हेट्रोसाइक्लिक होगा। हेट्रोसाइक्लिक क्यों? क्योंकि different car different atoms are linked to each other. Then beta anomeric form of carbon, beta anomeric form का मतलब OH आइडियली ऊपर प्लेस होगा। यहां पर तो आपको अल्फा फॉर्म दिखा रहे हैं, बट जो ज्यादातर फॉर्म मिलती है that is your beta form of sugar. Optically active होगा। क्यों ऑप्टिकली एक्टिव होगा? क्योंकि हम अभी जानते हैं क्योंकि यहां पर कायरल सेंटर्स मौजूद हैं। पोलर मॉलिक्यूल होगा due to the presence of OH group, also it is non planar. Planar के बेसिस पर ही आपको शुगर पकरिंग देखने को मिलती है। शुगर पकरिंग कितने तरीके की हो सकती है? C2 endo हो सकती है, C3 endo हो सकती है, C2 exo हो सकती है और C3 exo भी हो सकती है। Where endo form is more favored over exo conformation, क्योंकि endo conformation is a more compact conformation, steric hindrance minimize होता है, इसीलिए एंडो फॉर्म ज्यादा स्टेबल होती है। तो different forms of the DNA अगर हम बात करें ए डीएनए की, तो उसमें जो शुगर एग्जिस्ट करती है it is in endo conformation. B DNA has C2 endo, Z DNA has C2 endo for pyrimidine and C3 endo of purine. और वहीं पर आरएनए में जो शुगर कंफर्मेशन एग्जिस्ट करती है that is primarily C3 endo. इसके बारे में हम डिटेल पढ़ेंगे, हम वापस से बता रहे हैं डिटेल रिवीजन इसका होगा जब हम आरएनए और डीएनए का structure देखेंगे। Then यहां पर आपको जो याद रखना है that is nitrogenous bases, sugar, चार तरीके के नाइट्रोजनस बेसिस के साथ। What is sugar puckering? For that, for that you need to see my detailed lecture Sneha सीस। आप, uh, प्लेलिस्ट चेक करिए, प्लेलिस्ट पे आपको मेरा लेक्चर मिल जाएगा। अभी हम रिवाइज कर रहे हैं, डिटेल में पढ़ाने का टाइम बिल्कुल भी नहीं है। तो वहां पर हमने शुगर पकरिंग, इस लेक्चर का नाम है absorbance of nucleic acid, absorbance of nucleic acid के नाम से मेरा लेक्चर है, आप उसको देखिए, शुगर पकरिंग क्लियर होगा, ठीक है। चलिए नाइट्रोजनस बेसिस की बात करें तो इन्हें हम न्यूक्लियो बेसिस भी बोलते हैं। ये दो टाइप के होते हैं, it can either be purine that is adenine और ग्वानिन, आर से रिप्रेजेंट किया जाता है, और इट कैन बी पिरिमिडीन जिसको वाई से रिप्रेजेंट किया जाता है। प्यूरिन के दो टाइप, एडेनिन, ग्वानिन, पिरिमिडीन के तीन type, cytosine, thymine and uracil. General characteristics अगर हम देखें, हेट्रोसाइक्लिक होंगे, नॉन प्लेनर होंगे। शुगर से कैसे डिफरेंट होंगे कि ये प्लेनर होंगे। शुगर कैसी थी? पोलर थी और नॉन प्लेनर थी, ठीक उसका ऑपोजिट। बेसिस कैसे, कैसे होते हैं? नॉन पोलर होते हैं और प्लेनर होते हैं। वाटर इनसॉल्युबल होंगे क्योंकि यहां पर OH ग्रुप कहीं भी नहीं मिल रहा है। Position number 1379 will be occupied by nitrogen. सभी लोगों को पता होगा नंबरिंग कैसे करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9। तो पोजीशन नंबर 1379 पर आपको थोड़ा सा गलत हो गया है यहाँ पे, एक minute, this is 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो पोजीशन नंबर 1379 पर आपको नाइट्रोजन मिलेगा। प्यूरिन्स को अगर हम देखें तो ये डबल रिंग structure होगा, एक रिंग 6 एटम से मिलके बनी होगी और दूसरी रिंग 5 एटम से मिलके बनी होगी। इसी तरीके से पिरिमिडीन अगर हम देखें तो पिरिमिडीन एक ही रिंग होगी, 6 एटम से मिलके बनी होगी। ये कुछ बेसिक्स हैं जो सभी लोगों को पता होंगे, इसमें बिल्कुल भी हैरान होने की, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो when these bases they combine with the sugar, although थोड़ा हेजी डायग्राम है बट समझ सकते हैं, कभी भी जब न्यूक्लियो बेसिस आपस में शुगर के साथ अटैच होते हैं तो एक ग्लाइकोसिडिक एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज का फॉर्मेशन होता है। पूछा जाता है एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज का फॉर्मेशन होता है जिससे शुगर आपस में बेसिस से अटैच हो जाते हैं और न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन करते हैं। तो न्यूक्लियोसाइड के नाम किस तरीके से हो सकते हैं? इट कैन बी साइटिडिन, अगर साइटोसिन अटैच है, यूरिडिन हो सकता है, एडिनोसिन हो सकता है, गुआनोसिन हो सकता है एंड लाइकवाइज। इसमें भी कुछ भी ऐसा डिफिकल्ट नहीं है। कुछ minor purine and pyrimidine bases भी मिलते हैं जिनमें कुछ और पोजीशन पे सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन हो जाता है। जैसे अगर साइटिडिन में फिफ्थ पोजीशन पे मिथाइलेशन हो जाए तो इट इज 5 मिथाइल साइटिडिन। अगर एडिनोसिन की सिक्स्थ पोजीशन पे मिथाइलेशन हो जाए तो it is N six methyl adenosine. Then likewise अगर गुआनोसिन के सेकेंड पोजीशन पे मिथाइलेशन हो जाए it changes into N two methyl guanosine. And likewise अगर साइटिडिन के फिफ्थ पोजीशन पे हाइड्रोक्सी मिथाइलेशन हो जाए, CH2OH का एडिशन हो जाए, then it is 5 hydroxy methyl cytidine. Likewise inosine भी सब्सटीट्यूटेड प्यूरिन है, स्यूडोयूरिडिन कंटेनिंग, यहां पर क्या होगा डिफरेंस, फिफ्थ पोजीशन के साथ राइबोस का अटैचमेंट होगा, then N seven methyl guanosine भी इसी तरीके से मिलेगा, ये मेनली आप कैपिंग में देखते हैं। फोर थायोयूरिडिन भी मिलेगा, फोर्थ पोजीशन पे डबल बॉन्ड ओ की जगह यहां पर डबल बॉन्ड एस आ जाएगा। So these are some examples of minor purine and pyrimidine bases that you can look at. ठीक है, क्लियर? आप सभी लोगों को इंफॉर्मेशन है कि आप लोगों को टेलीग्राम पर नोट्स अवेलेबल हो गए हैं। ठीक है, जिस पीपीटी से मैं पढ़ा रही हूं वापस से थोड़ा सा होल्ड करते हैं, ठीक है, और समझने की कोशिश करते हैं। ये सीरीज चल रही है that is mega revision series, आज से इसकी शुरुआत हुई है। हम और आशीष सर मॉर्निंग में यूनिट नंबर वन कवर कर रहे हैं। लेटर ऑन आपको जो आफ्टरनून सेशन मिलेगा उसमें आपका एप्टीट्यूड कवर होगा, ठीक है, by Sanjay sir. Then later on Shruti ma'am आपको इवनिंग में रिवाइज कराएंगी दूसरी यूनिट, देन उसके बाद आपको विनीत सर रिवाइज कराएंगे, ठीक है। So this is mega revision series. इस मेगा रिवीजन सीरीज के बेनिफिट क्या हैं? पहला बेनिफिट ये है कि आपको एक महीने में लगभग सारी यूनिट का सारा पार्ट कवर करा दिया जाएगा। सेकेंड थिंग, जितने भी नोट्स हैं वो सारे नोट्स आपको पीपीटी के फॉर्म में मिल जाएंगे टेलीग्राम ग्रुप पे, ठीक। टेलीग्राम ग्रुप के अलावा यहां पर आपको एक और एडिशनल बेनिफिट है, हमारा वन ईयर सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है। ध्यान से समझिए, हमारा वन ईयर सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है। अगर आप with in this month join करते हैं हमारा वन ईयर पेड सब्सक्रिप्शन और कोड यूज कर सकते हैं टी एल एस टेन या रिवाइज, इन दोनों में से कोई भी एक कोड अगर आप यूज करते हैं तो you can avail a ten percent discount. This is all for your new subscribers. New जितने भी नए लोग हमारे साथ जुड़े हैं उन लोगों के लिए ये सारी इंफॉर्मेशन थी। तो अभी हम ऑलमोस्ट टेन मिनट्स हम ही कंटिन्यू करेंगे। लेटर ऑन इस सेशन को आशीष सर ज्वाइन करेंगे, आपको फर्दर अमाइनो एसिड और प्रोटीन के बारे में डिटेल करेंगे, आपको अच्छे से रिवाइज कराएंगे। सो स्टे ट्यून्ड, कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, बैठे रहिए, कॉपी पेन पकड़े, नोट्स बनाते रहिए, आराम आराम से घर बैठे रजाई के अंदर रिवाइज करते रहिए। और क्या ही चाहिए, है ना, और क्या ही चाहिए। चलिए, तो न्यूक्लियोसाइड फॉर्मेशन कैसे हो रहा था? एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन हो रहा था। अब बात करते हैं न्यूक्लियोटाइड के फॉर्मेशन की। तो न्यूक्लियोटाइड सिंपली कैसे बनेगा? न्यूक्लियोसाइड में अगर फाइव प्राइम पोजीशन पे CH2OH की जगह फॉस्फेट का एडिशन हो जाता है तो न्यूक्लियोसाइड आपका न्यूक्लियोटाइड में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे न्यूक्लियोसाइड का क्या नाम था? एडेनोसिन था, तो न्यूक्लियोटाइड का नाम क्या हो जाएगा? Deoxy adenosine. Guanosine deoxy guanosine में कन्वर्ट हो जाएगा, यूरिडिन डीऑक्सी थाइमिडिन में कन्वर्ट हो जाएगा और साइटिडिन डीऑक्सी साइटिडिन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसमें भी कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। तो व्हेन दीज न्यूक्लियोटाइड, अब बात करते हैं फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लिक एसिड की। तो जब न्यूक्लियोटाइड आपस में, बिल्कुल सर अभी आएँगे, बिल्कुल बिल्कुल रुके रहिए धनंजय जी, हमें पता है आप सभी लोग बेसब्री से सर का इंतजार कर रहे हैं, सब हमें पता है, सर भी ज्वाइन करेंगे, सर भी थोड़ी ही देर में आएँगे, बिल्कुल परेशान मत होइए, ठीक है। चलिए, तो अब हमारे पास बन क्या गए? हमारे पास मोनोमेरिक यूनिट न्यूक्लियोटाइड बन गई। न्यूक्लियोटाइड जब दूसरी न्यूक्लियोटाइड के साथ कंबाइन करती है, अच्छा हाँ, यहां पर लिंकेज की बात हमने नहीं की थी, तो थोड़ा सा एक बार और देख लेते हैं, एक बार और देखते हैं। तो हुआ क्या, शुगर, शुगर अटैच हुई किसके साथ? बेस के साथ। किस लिंकेज के साथ? ग्लाइकोसिडिक लिंकेज के साथ, राइट, and that too N glycosidic linkage के साथ बन गई न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड फॉस्फेट के साथ अटैच हुई, कौन सा linkage? Phosphomonoester, monoester linkage. Good morning, good morning Faizal Khan. Phosphomonoester linkage बन गया न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड, एक न्यूक्लियोटाइड आपस में दूसरी न्यूक्लियोटाइड के साथ कंबाइन हुई, किस लिंकेज के साथ? फॉस्फोडाइएस्टर लिंकेज के साथ। हम इतना स्ट्रेस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि क्वेश्चन आया है। तो फॉस्फोडाइएस्टर लिंकेज के साथ जब आपस में एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से कंबाइन हो जाती है तो आपकी बन जाती है बैकबोन दोनों की ही, चाहे डीएनए हो और चाहे आरएनए हो। डिफरेंस क्या होगा? डीएनए और आरएनए में सिर्फ इतना ही डिफरेंस होगा कि डीएनए में जो थ्री प्राइम पोजि-, टू प्राइम पोजीशन है उस पे हाइड्रोजन प्रेजेंट रहेगा, मतलब डीऑक्सीराइबोज शुगर प्रेजेंट रहेगी, और अगर आरएनए है तो यहां पर थ्री सेकेंड प्राइम पोजीशन पे ओएच मिलेगा, और कोई फर्क नहीं होता है। दूसरा जो फर्क हमें मिलता है इन टर्म्स ऑफ बेसिस मिलता है। आरएनए की चेन में जो बेसिस मिलेंगे it can either be adenine, guanine, cytosine और यूरेसिल, वेयर एज डीएनए की चेन में जो हमें बेसिस मिलेंगे that will be adenine, guanosine, cytosine and thymine. Clear? तो ये कुछ बेसिस हो गए। अब बात करते हैं लास्ट टॉपिक की, that is your absorbance in the bases. तो कभी भी अगर हम प्रोटोनेशन करते हैं, प्रोटोनेशन का क्या मतलब है? कभी भी अगर पीएच डिक्रीज किया जाता है, जो जनरल structure हम न्यूक्लियोबेसिस का देखते हैं वो हमें पीएच 7 पर मिलता है। जैसे जैसे पीएच 7 से आप पीएच कम करते जाते हैं, protonation occurs at various position. सबसे पहले जो पोजीशन प्रोटोनेट होती है that is N1, उसके बाद जो पोजीशन प्रोटोनेट होती है that is N2, और थर्ड में जो प्रोटोनेशन होता है that is N9। N3 पर प्रोटोनेशन नहीं होता है क्योंकि N3 पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आपको structure में नहीं मिलती है। क्लियर? अब सिंगल चेन जितनी भी होंगी, चाहे डीएनए की चेन हो और चाहे आरएनए की चेन हो, सिंगल चेन में प्रेजेंट होते हैं एक्सपोज्ड हाइड्रोफोबिक बेसिस। ये exposed hydrophobic bases benzene ring derived है, सभी में पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड प्रेजेंट होगा। भाई बेंजीन रिंग का कैसा structure होता है? इस तरीके का प्लेनर structure होता है, ऊपर की तरफ भी पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है और नीचे की तरफ भी पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है। ये pi electron cloud it has the ability to absorb light, ये लाइट एब्जॉर्ब करता है। तो on the basis of Beer Lambert's law which is equal to A is equal to E lambda CL, यहां पर absorbance of nucleic acid determine की जा सकती है and it is found that absorbance at 260 nanometers it is maximum for the mono nucleotides, जैसे कि एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट, ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट। सबसे ज्यादा किसके लिए मिलेगा? एएमपी के लिए मिलेगा, उसके बाद जीएमपी के लिए मिलेगा, उसके बाद यूएमपी और डीटीएमपी का ऑलमोस्ट बराबर होगा और सबसे कम मिलेगा सीएमपी के लिए। Is it clear? So this is known as absorption. और इस प्रॉपर्टी को क्या बोला जाता है? इस प्रॉपर्टी को बोला जाता है हाइपरक्रोमिसिटी। तो हाइपरक्रोमिसिटी क्या है? हाइपरक्रोमिसिटी सिंपली ये कहता है कि डीएनए की सिंगल चेन जिसमें एक्सपोज्ड हाइड्रोफोबिक ग्रुप्स प्रेजेंट है उनमें एब्जॉर्बेंस की वैल्यू 37% टू 40% ज्यादा होती है compare to the duplex form और the double helical form of the DNA. Clear? तो जब आप एब्जॉर्बेंस देखते हैं तो ये कुछ ग्राफ आपको इस तरीके से मिलते हैं। पहला ग्राफ ये बताता है कि एब्जॉर्बेंस 260 नैनोमीटर पर मैक्सिमम होगा। दूसरा ग्राफ क्या बताता है? दूसरा ग्राफ हमें ये बताता है कि अगर हम structure को डीनेचर कर दें, नेटिव structure कैसा है? नेटिव structure duplex structure है, राइट? तो नेटिव structure duplex structure है, तो इसमें क्या होगा? ड्यूप्लेक्स structure में जितने भी हाइड्रोफोबिक बेसेस होंगे they will be buried in the core, और जब ये कोर में बरिड होंगे तो एब्जॉर्बेंस की वैल्यू कम हो जाएगी, इसीलिए यहां पर एब्जॉर्बेंस कम मिल रहा है। बट जैसे ही हम इसको डीनेचर करेंगे दोनों स्ट्रैंड आपस में सेपरेट हो जाएंगे और डीनेचर्ड कॉइल की हमेशा एब्जॉर्बेंस की वैल्यू बढ़ जाएगी। बिल्कुल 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 फैजल जी, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अब बात करते हैं एब्जॉर्प्शन की। तो ये टेम्परेचर सेंसिटिव भी होता है, इवन टेम्परेचर सेंसिटिव होता है, पीएच सेंसिटिव होता है, जीसी कंटेंट सेंसिटिव भी होता है। जीसी कंटेंट सेंसिटिव क्यों होता है? क्योंकि जितना ज्यादा जीसी कंटेंट होगा किसी भी डीएनए या आरएनए में, उतना ही ज्यादा टेम्परेचर रिक्वायर्ड होगा उसके डीनेचुरेशन के लिए, उसके बेसिस को एक्सपोज करने के लिए। So this absorbance is also dependent on temperature, pH, GC content and even the salt concentration. तो ये भी देखा गया है कि अगर ज्यादा टेम्परेचर है तो एब्जॉर्बेंस की वैल्यू ज्यादा होगी और अगर टेम्परेचर कम कर दिया जाता है तो एब्जॉर्बेंस की वैल्यू घट जाती है। एक बीच में आपको ट्रांजिशन टेम्परेचर मिलता है जिसे टीएम बोला जाता है। ये वो टेम्परेचर है जिसपे 50% मॉलिक्यूल्स आपके डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं और 50% मॉलिक्यूल्स सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। ये टीएम जिसे ट्रांजिशन टेम्परेचर बोला जा रहा है, ध्यान से मेरी बात समझेंगे, ये मेल्टिंग टेम्परेचर से कैसे अलग है। मेल्टिंग टेम्परेचर वो टेम्परेचर होता है जिसपे डीएनए मेल्टिंग शुरू हो जाती है, तो that starting temperature is known as melting temperature. But when 50% DNA ये डबल हेलिक्स के फॉर्म में है और 50% ओपन हो गया है और इसने सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर बना लिया है, that temperature is known as transition temperature. दोनों में फर्क समझ में आना चाहिए। देन लेटर यहां पर जो स्ट्रक्चर हमें मिलता है that is your backbone structure made up of sugar phosphate groups. इसमें आपको सेवन बॉन्ड्स के अबाउट रोटेशन भी देखने को मिलता है। कौन कौन से सेवन बॉन्ड्स, ध्यान से समझेंगे। पहला बॉन्ड ये वाला फॉस्फेट के साथ, दूसरा this one, third, fourth, fifth, sixth and seventh. इन सभी बॉन्ड्स के अबाउट आपको रोटेशन मिलता है, जिसमें से बॉन्ड नंबर फोर के अबाउट आपको रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन मिलता है। ये रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन क्यों मिलता है? क्योंकि बॉन्ड नंबर फोर आपका शुगर पकरिंग में इन्वॉल्व है, इसी की वजह से तो दो कॉन्फ़िगरेशन मिल रही थी, एंडो और एक्सो, तो इस वजह से ये रिस्ट्रिक्शन रोटेशन प्रोवाइड करता है। क्वेश्चन कहां से पूछा गया है? क्वेश्चन पूछा गया है सीएसआईआर में टोटल कितने रोटेशन बॉन्ड मिलते हैं, तो सेवन डिफरेंट बॉन्ड्स रोटेट होने वाले मिलते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है तो आगे चल के ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा बॉन्ड रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन शो करता है। तो अपकमिंग क्वेश्चन क्या हो सकता है? अपकमिंग क्वेश्चन ये हो सकता है कि bond number four restricted rotation provide करता है। So this was all about for my revision. तो हम लोगों ने क्या-क्या रिवाइज कर लिया, वापस से समझिए। हम लोगों ने स्ट्रक्चर ऑफ एटम, मॉलिक्यूल और बॉन्ड्स रिवाइज कर लिए। सेकेंड हम लोगों ने क्या रिवाइज किया? Basic structure and function, function of carbohydrates revise किया।
थर्ड हम लोगों ने क्या रिवाइज किया? Basic structure and function of nucleic acid, that is your DNA and RNA. ये पार्ट हम थोड़ा सा डिटेल में तब भी पढ़ेंगे जब हम इंडिविजुअली इन दोनों चैप्टर्स का रिवीजन करेंगे। Clear? So this was all about my session. I hope आप लोगों को पसंद आया हो, बट रुक जाइए, you have to stay tuned. इसी लेक्चर में आशीष सर प्रोसीड करेंगे। आशीष सर आप लोगों को क्या पढ़ाएँगे हम बता देते हैं। आशीष सर आप लोगों को अमाइनो एसिड्स के बारे में बताएँगे। अमाइनो एसिड्स के बाद he will also detail the proteins, about protein formation, then PI भी कैलकुलेट करना सिखाएँगे। पीपीटी ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दी गई है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ our subscription for 1 year batch is open. इस एक महीने में जिस महीने में हमारी रिवीजन सीरीज चल रही है, that is from 27th of December to 27th of January, अगर आप 1 ईयर सब्सक्रिप्शन लेते हैं और कोड यूज करते हैं टीएलएस लाइव 10 या फिर रिवाइज, इन दोनों कोड को अगर आप यूज करते हैं, इनमें से कोई एक कोड अगर आप यूज करते हैं तो इस कोड को यूज करके you can avail a 10% discount. Also registrations are open for the test series. Test series के लिए भी आप रजिस्टर कर सकते हैं for both CSIR and GATE. Thank you so much. See you tomorrow in the next session. Ashish sir continue करेंगे within 2 minutes. Thank you.
कुर्सी ऊपर कर लेनी चाहिए।
हेलो, वॉइस आ रही है? नहीं आ रही? वॉइस आ रही है? ग्रेट।
Good morning, good morning everyone, सभी को नमस्कार। वॉइस क्लियर सभी के लिए? वॉइस क्लियर होगी मेरे ख्याल से। Everybody will have a clear voice I suppose. Yeah, that's a perfectly fine. Yeah, yes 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 yes. So welcome to the revision session. Welcome all to the revision session. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यस, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत नमस्कार। Good morning, very very good morning to all of you. आप सभी लोगों को नमस्कार। मेरा जो टॉपिक है unit first, molecules and their interaction relevant to the biology. इसका जो फर्स्ट पार्ट है that is composition, structure and function of the biomolecules, and उसका जो फर्स्ट पार्ट है, मतलब फर्स्ट सी पार्ट है, that is amino acid and proteins. Actually amino acid नहीं मेंशन है, प्रोटीन मेंशन है, तो अमाइनो एसिड को तो हमें बाय डिफॉल्ट डिस्कस करना है। ठीक है, आज के लेक्चर में, आज के जो रिवीजन है, अभी आज का जो रिवीजन है वो किन किन चीज़ों पर बेस्ड रहेगा उसको पहले समझ लेते हैं, फिर हम उसके बाद बात करेंगे। आज हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ अमाइनो एसिड के बारे में बात करेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ अमाइनो एसिड के बारे में बात करेंगे, पीआई ऑफ अमाइनो एसिड के बारे में बात करेंगे, पेप्टाइड चेन और प्रोटीन्स के बारे में बात करेंगे, पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे और पेप्टाइडेजेस के बारे में बात करेंगे। इन सारी चीजों के बारे में आज के लेक्चर में हम डिस्कशन करेंगे। And I hope this lecture will last long till 1 PM। तो आप लोग आराम से बैठेंगे, अपनी अपनी कॉपी किताब नोट कर लेंगे, कॉपी जो भी जिसको नो, जो भी नोट करना है वो नोट कर लेंगे। आ, बिल्कुल बहुत चिल होकर, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं बैठा हुआ हूँ। कोई भी कहीं पर भी कोई डाउट हो तो उसको क्लियर कर लीजिएगा, मुझसे पूछ लीजिएगा, I will help you out there, there is no problem, absolutely there will be no problem. Okay, दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट, <clears throat> रिवीजन सेशन है, चलेगा एक महीने तक चलेगा। हम लोग ऊपर वाले का आशीर्वाद रहेगा तो हम लोग पूरा पूरा एक महीने आप लोगों को सारी की सारी चीजें सॉल्व कराएंगे।
ठीक है, हाँ बिल्कुल पटेल, पटेल जी, Dev Patel ji, chemical reaction equilibria will be in the second और थर्ड लेक्चर आई सपोज, जिसमें पीएच बफर और केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रिया होगा। Ashna ma'am will deal with it, so please wait for the second और third lecture. I am not really sure which lecture it is, but good morning. तो ये इस लेक्चर में आपका कंप्लीट कराया जाएगा, तो जो पढ़ाया जा रहा है उसको बहुत ध्यान से, बहुत मोहब्बत से उसको कंप्लीट करने की कोशिश करिए, ये ज्यादा बेहतर होगा। डिविएशंस नहीं होने चाहिए, डिविएशंस की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। चलिए बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करता हूं। Good morning Fareen, very good morning Fareen. So <clears throat> शुरू करने से पहले एक, एक इंपॉर्टेंट पार्ट, uh, हमारा ईयरली सब्सक्रिप्शन uh, चल रहा है, ईयरली सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है। ईयरली सब्सक्रिप्शन पर टेन परसेंट ऑफ है अगर आप एक कोड इस्तेमाल करते हैं, that is revise. If you are using this code revise, then this will be ten, there will be a ten percent discount on the fee, entire fee. So I hope, um, you, you have, you are well aware of this thing. So every time we will repeat it. Every video private nahi honge, not sure. It all depends on, it all depends on circumstances and will of Anu ma'am. <laughs> So let's begin. Let's begin with that. Okay. Sir, fee is twenty-five thousand five hundred rupees. Fee is twenty-five thousand five hundred rupees for one year subscription. For one year subscription, it is twenty-five thousand five hundred rupees. So once you will use rev-, code revise, code revise का इस्तेमाल करेंगे, then you will be, you will get two thousand five hundred fifty rupees discount, flat discount on the fees for the yearly subscription only. तो जो लोगों को नहीं पता है मैं बता देता हूँ, by the way you can get it by, ठीक है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो, अ, अमाइनो एसिड को शुरू करने से पहले कुछ एक चीजें हैं जो आप सभी लोगों को समझ लेनी चाहिए। अमाइनो एसिड में, यस, <laughs> थैंक यू मीर मंजूर, बहुत बहुत शुक्रिया। अमाइनो एसिड में, अ, सभी लोगों को पता है, मैं बहुत ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूंगा। अ, ये रिवीजन सेशन है, तो मैं उम्मीद करता हूं यहां पर जो लोग आए होंगे वो पहले से कुछ ना कुछ पढ़ चुके होंगे। नमस्कार। जो, जो लोग आए होंगे वो लोग काफी सारी चीजों को पहले पढ़ चुके होंगे, तो इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप लोग ये सारी की सारी चीजें जानते होंगे। जैसे एब्रीविएशन और सिंबल्स आप लोगों को पता होंगे। एब्रीविएशन और सिंबल्स में G A P V L I M, that is simple, कोई भी इसमें डिविएशंस नहीं है। Phenylalanine for F, Y for tyrosine, W for tryptophan, serine के लिए एस, थ्रियोनिन के लिए टी, सिस्टीन के लिए सी, एस्पेराजिन के लिए एन, ग्लूटामिन के लिए क्यू, लाइसिन के लिए के, हिस्टिडीन के लिए एच, आर्जिनिन के लिए आर, एस्पार्टेट के लिए डी और ग्लूटामेट के लिए ई। ये सभी को पता होगा।
जिनको नहीं पता है वो लोग, जिनको थोड़ा सा रिवीजन के सेंस में अगर पता करना है तो रिवीजन के सेंस में कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो ऑड मेंस हैं उनको याद कर लीजिए, जैसे फिनाइल एलेनिन एफ याद कर लीजिए, वाई याद कर लीजिए, डब्ल्यू याद कर लीजिए, फिर उसके बाद एन याद कर लीजिए, क्यू याद कर लीजिए, के याद कर लीजिए, आर याद कर लीजिए, डी याद कर लीजिए और ई याद कर लीजिए। बस इतना कर लीजिए रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। कभी-कभी एग्जामिनेशन में ग्लाइसिन का मॉलिक्यूलर वेट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यस, ग्लाइसिन के मॉलिक्यूलर वेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। अभी अभी सेशन में मैम ने आपको ग्लाइसिन के मॉलिक्यूलर वेट या दूसरे मॉलिक्यूलर वेट के बारे में आपसे डिस्कशन किया होगा, आपको डिस्कशन किया होगा, तो आप लोग ये बात देख सकते हैं कि ग्लाइसिन का मॉलिक्यूलर वेट 75 होता है। नहीं मालूम है तो कैलकुलेट करना सीख लीजिए, बहुत आराम से कर लेंगे। दूसरी बात, पीआई के बारे में, पीके वन के बारे में, पीके टू के बारे में और पीआई के बारे में हम अभी इस सेशन में डिस्कशन करेंगे। हम ये जो अभी मैं बता रहा हूं, मैं, मैं इस चीज को जो डिस्कशन कर रहा हूं, this is a very on a light mode, बहुत सिंपल चीजें हैं, दिमाग में होंगी तो अच्छा रहेगा। Hydropathy index directly denotes the hydrophobicity of any amino acid. याद रखेंगे, hydropathy index for any amino acid directly denotes the hydrophobicity. याद रखिएगा, hydrophobicity of any amino acid. Good morning everyone. ठीक है, तो जिनका हाइड्रोपैथी इंडेक्स पॉजिटिव है, ध्यान देंगे, जिनका हाइड्रोपैथी इंडेक्स पॉजिटिव है, they are hydrophobic amino acids, hydrophobic amino acid, clear. जिनका हाइड्रोपैथी इंडेक्स नेगेटिव है, दे आर पोलर और हाइड्रोफिलिक अमाइनो। क्या है वो? हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड्स हैं। क्लियर? इतनी बात आप सभी लोगों को क्लियर हो गई होगी, तो इसलिए इसमें बहुत ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर एक और मिलना चाहिए आप लोगों को, बहुत ध्यान से अगर देखने की कोशिश करें। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि that is a frequent occurrence of the amino acid in the proteins. अगर याद रखेंगे 9.1 इज फॉर ल्यूसिन, हालांकि हम इसको प्रॉपर्टी में भी कैलकुलेट करेंगे तो 9.1% of amino acids in any protein is leucine. So that's a, that's a relevant point, so you need to remember this. So in this chart केवल दो ही तीन पॉइंट थे जो आपको याद रखने की जरूरत है। एक तो, uh, सिंबल्स एंड एब्रीविएशंस। ग्लाइसिन का मॉलिक्यूलर वेट देख सकते हैं, थोड़ा बहुत अगर और देखना चाहते हैं तो ट्रिप्टोफैन का 204 है, ट्रिप्टोफैन के एक 204 से एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। कई बार, अ, हो सकता है कि, अ, जो ट्रिप्टोफैन का मॉलिक्यूलर वेट है प्लस उसको किसी और चीज से कंपेयर करते हैं, फिर उसके बाद टोटल मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट कराते हैं, तो वो आपको यहां पर 204 याद रहेगा। तो highest is 204 and lowest is 75। तो glycine is lowest, tryptophan is highest, that is 204। Clear? इतना पार्ट बहुत ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, सिर्फ रिवीजन में रखिए, दिमाग में रखिए। Not necessarily they will ask a question from you, बराबर। चलिए फिर इसके बाद आ जाइए अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर्स पे। अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर्स क्या, अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर्स क्या कहते हैं? अगर ग्लाइसिन का structure है तो ग्लाइसिन के structure में हम NH3 plus CH C double bond O and H, बराबर सिंपलेस्ट structure है, नॉन कायरल है, नॉन कायरल है, ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ऑप्टिकली इनएक्टिव है। तो सब लोग थोड़ी थोड़ी अगर प्रैक्टिस करने का सभी के पास समय हो, थोड़ा सा आज ही के दिन में अगर समय हो थोड़ा सा, तो एक काम सब लोग कर सकते हैं कि इस structure को इस तरीके से बनाना सीख सकते हैं, ऐसे। That's a, that's a linear और line diagram of the structure. Strier में दिया हुआ है, लेरिंजर में जो आपके सामने ये जो ये वाले जो स्ट्रक्चर्स दिए हुए ये दिए हुए, लेकिन लेरिंजर स्ट्रायर में इस तरीके के स्ट्रक्चर्स दिए गए और आईआईटी जैम में, गेट में इसी तरीके के structure से क्वेश्चन बनता है। तो हो सकता है कि आपको इस तरीके के क्वेश्चन से, इस तरीके के structure से एक आध क्वेश्चन मिल जाए, तो दैट्स आल्सो इंपॉर्टेंट पार्ट। तो अगर आपने ग्लाइसिन इस, इस structure को बनाने के लिए बेसिकली आपको ध्यान क्या रखना है, इस structure को बनाने के लिए आपको ध्यान ये रखना है कि कार्बन और हाइड्रोजन को शो नहीं करना है। ध्यान देंगे आप कार्बन और हाइड्रोजन को शो मत करिए। जैसे कि अगर आप एलेनिन के structure को अगर आप देखें, यस टीएफआई में भी पूछते हैं, तो अगर आप एलेनिन के structure को अगर आप देखें तो एलेनिन का आपका structure ये है, ये आपका एलेनिन का structure है, ठीक है। तो इस एलेनिन के structure को अगर आपको बनाना है तो एलेनिन के structure को किस तरीके से ड्रॉ करेंगे, इस तरीके से ड्रॉ कर लीजिए, NH3 plus, ये इस तरीके से, और एक सीधी लाइन से आप एलेनिन के structure को दिखा सकते हैं। हालांकि केमिस्ट्री में इस, इस लाइन को दो तरीके से दिखाते हैं, above the plane, plane and below the plane, लेकिन अगर आप दिखाना चाहते हैं तो सीधी लाइन से दिखा दीजिए, मैं इसको, इसको अबव द प्लेन और बिलो द प्लेन दिखा सकता हूं। इस तरीके से भी आप शो कर सकते हैं। लेकिन आप ज्यादा बेहतर है कि आप उसको एक सीधी लाइन से दिखाइए। सीधी लाइन से दिखाने का मतलब ये हो गया कि ये आपका CH3 ग्रुप है। तो अगर तुम आप देखोगे तो ये जो है ये, ये वाला अल्फा कार्बन हो गया, यहां पर मैंने कोई भी, कोई भी कार्बन नहीं शो किया हुआ है, कोई भी हाइड्रोजन शो नहीं किया है, यहां पर मैंने आपको कोई भी CH3 शो नहीं किया हुआ। इस लकीर का, इस लाइन का मतलब सीधा सीधा एलिफेटिक ग्रुप है, बस इतना ही करना होता है। इसी तरीके से अगर आपको प्रोलिन का structure बनाना है, बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करिए, अगर आपको प्रोलिन का structure बनाना है, ये, ये वाला जो structure है जिसमें आपके पास टेट्राहाइड्रोपायरोल रिंग है, तो अगर आप उस structure को बनाना चाहते हैं तो ये इस तरीके से बना लीजिए। बहुत सिंपल structure है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। बस यहां पर आप NH2 plus दिखा दीजिए, तो ये आपका प्रोलिन बन जाएगा, है ना। तो इस तरीके से आप सारे के सारे सारे के सारे structure को प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको इसी तरीके से जैसे आपको वैलिन बनाना है, यहां पर वैलिन का structure दिया हुआ है ना, ये आपके सामने वैलिन का structure दिया, ये वैलिन अगर आपके सामने दिया हुआ है तो वैलिन को कैसे बनाएंगे, प्रैक्टिस करिए कॉपी पर, कॉपी पर प्रैक्टिस करिए। बेसिक चीजें पढ़ा रहा हूं, जब तक बेसिक चीजें पढ़ा रहा हूं तब तक आराम से करते रहिए। जहां पे हवा हवाई चीजें शुरू होंगी वहां पे फिर रोना शुरू करोगे आप लोग, ठीक है। तो आपके पास ये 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 काहे का structure है, ये इस तरीके से C H, C H three, C H three, ये वैलिन का structure है ना। इस वैलिन के structure को अगर आपको लाइन डायग्राम में कन्वर्ट करना बहुत आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है। ये इस तरीके से, इस तरीके से हम क्यों शो कर रहे हैं, ताकि ट्रांस structure हम दिखा सकें। इस तरीके से दिखा दिया, ये आपका वैलिन का structure हो गया। कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी, बहुत आसान से structure है, लेकिन प्रैक्टिस कर लेंगे ना तो it will add you something new. ये यहां पर इस तरीके से कर लेंगे तो this is your alpha carbon, this is your alpha carbon, this is your beta carbon, this is your beta carbon, यहां से दो सी एच थ्री निकले हुए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरीके से थोड़ी सी केमिस्ट्री का भी नॉलेज इजीली हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी। इसी तरीके से अगर आपको ल्यूसिन का structure बनाना है तो ल्यूसिन का structure कैसे बनाओगे, ल्यूसिन का structure ये है, देखो इधर, ये ल्यूसिन का structure है, ये ल्यूसिन का structure, ल्यूसिन ल्यूसिन का structure कैसे बनाओगे, that is N H three plus, that's NH3 plus, <clears throat> that's NH3 plus and CH2, ये CH2 दिया हुआ, दैट्स CH2। तो अब दो CH2 एक साथ दिया हुआ, बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करोगे तो समझ में आएगा, एक CH2, दूसरा CH2 और ये इस तरीके से, तो तुम्हारा क्या बन गया, ल्यूसिन का structure बन गया, बराबर। बहुत ध्यान से देखो, जिनको नहीं समझ में आ रहा, that is your alpha carbon, that is your beta carbon, that is your gamma carbon. तो अगर इन तीनों कार्बन को अगर आपको शो करना है, तीनों ही चीजों को अगर आपको शो करना है, तो सबसे पहले क्या करिए, सबसे पहले आप ये NH3 लिखिए, बैकबोन बनाइए। बैकबोन बनाने के लिए आपने बैकबोन बना लिया। ये बैकबोन बनाने के बाद आपने क्या करना है, ये अल्फा कार्बन हो गया, अल्फा के साथ क्या जोड़ दीजिए, बीटा जोड़ दीजिए, बीटा के साथ क्या जोड़ दीजिए, गामा जोड़ दीजिए, और गामा को दो बाइफर्केशंस दे दीजिए, then your leucine will be drawn. कोई दिक्कत, कोई समस्या बताइए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? इतना क्लियर हो रहा है? इतना क्लियर हो रहा है? बताएं, बताइए, इतना क्लियर हो रहा है? बताएं, इतना क्लियर हो रहा है?
यस यस, इतना क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है? बहुत आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। Arnab Sen, congratulations, you got second rank in the yesterday's test. If you are so, if you are so, अगर आप वही हैं तो आपको बहुत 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 बधाई। आप बहुत अच्छा टेस्ट सीरीज में परफॉर्म कर रहे हैं, आप लोग बढ़िया तरीके से कर रहे हैं, कोशिश करिए और अच्छा करें, मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से हो जाएगा, कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। एग्जाम मुश्किल बिल्कुल नहीं होता, बहुत आसान से काम चलता है। यस, क्लियर क्लियर, हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, आइसोल्यूसिन के structure को कैसे ड्रॉ करेंगे? आइसोल्यूसिन के structure को कैसे ड्रॉ करेंगे? आप लोग कोशिश कर सकते हैं आइसोल्यूसिन ल्यूसिन का structure. आइसोल्यूसिन के structure को कैसे ड्रॉ करेंगे? That is NH3 plus, बहुत ध्यान से देखिए, ये इस तरीके से बैकबोन आ गई, बराबर। That is your alpha carbon, that is your beta carbon and that is your gamma carbon. तो ये alpha, that is beta, that is alpha, और यहां पर ये इसके साथ ये और ये इस तरीके से, ये बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है। ये आइसोलेशन में बीटा का मिथाइल कैसे होगा, बहुत ध्यान से, हाँ ये देखो ना, ये ये तो ये तुम्हारे पास अल्फा है, अल्फा, ये तुम्हारे पास, ये तुम्हारे पास अल्फा है, दैट इज अ बीटा, उल्टा मैंने बोल दिया था, गड़बड़ हो गया था मेरे से। हाँ ये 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 यहां पर इस तरीके से देख सकते हैं, that is your alpha, that is your beta, that is your gamma, that is your delta, इस तरीके से लग सकते हैं। तो that is your beta, beta के साथ ये मिथाइल ग्रुप, और ये फिर इस तरीके से हम इजीली ले लेंगे, बराबर, डन। बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से हो जाएगा, डन। इसी तरीके से अगर मिथियोनिन की कोशिश करें तो मिथियोनिन किस तरीके से बनाएंगे, NH3 plus, that is this, तो that is alpha, that is beta, that is gamma, तो that is alpha beta gamma और S के साथ ये CH3, that is S। तो कोई भी CH3 नहीं दिखाना है, CH2 नहीं दिखाना है, केवल नाइट्रोजन ऑक्सीजन के स्ट्रक्चर्स को दिखाना है। तो अगर इसका फायदा क्या है, अब बोलोगे सर इसका फायदा क्या है? इसका फायदा यह है कि अगर कोई भी पेप्टाइड चेन आपके सामने आ जाती है जो कि इस लाइन डायग्राम के structure में हो, तो वो आप इजीली रिकॉग्नाइज कर लोगे, क्योंकि आ, सलाम, तो क्योंकि इस तरीके के स्ट्रक्चर जब आते हैं तो अब देखो एग्जाम में कुछ ना कुछ तो इंप्रोवाइज करेंगे ना, ऐसा तो नहीं एग्जाम में इंप्रोवाइज नहीं करेंगे, एग्जाम में इंप्रोवाइज करेंगे। तो जब इंप्रोवाइज करेंगे तो इंप्रोवाइजेशन के लिए आपको भी तैयार रहना पड़ेगा। तो बेसिकली अभी तक होता क्या है, इन इन जनरल बहुत आसानी से क्या करते हैं कि सिंपल अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर्स को याद कर लिया, उनके चार्ज को याद कर लिया, उनकी प्रॉपर्टीज को याद कर लिया। लेकिन जब पेप्टाइड चेन के structure को इस लाइन डायग्राम के स्ट्रक्चर्स में शो कर दिया जाएगा, तरीके से शो कर दिया जाएगा, तो वहां पर थोड़ा पहचानना मुश्किल हो जाएगा, और जब पहचानना मुश्किल होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो अपने आप को इस तरीके से तैयार करिए कि वो जो इंप्रोवाइज कर रहे हैं उसके लिए आपका दिमाग पहले से रेडी है। तो that's that is more important. Yes yes, ओके डन, ठीक है। तो ये मीथियोनिन का स्ट्रक्चर हो गया। अब इसी तरीके से अगर आप सेराइन के स्ट्रक्चर को बनाना चाहें तो सेराइन के स्ट्रक्चर को भी इसी तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। कैसे? That is NH3 plus, that is C double bond O and that is CH2OH, that is CH2OH। इसी तरीके से आप थ्रियोनिन के स्ट्रक्चर को अगर आप बनाना चाहें, NH3 plus C double bond O minus, that is, ध्यान देंगे बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, that is OH and this is CH3। तो यहां पर एक तरफ इसको अगर आप यहां पर देना चाहें तो बहुत आसानी से एक ये दे दीजिए, that is one alpha carbon और उसके साथ OH दे सकते हैं और इसी के साथ CH3 दे सकते हैं। तो that's a very very important point. इसी तरीके से अगर आप सिस्टीन देना चाहें तो सिस्टीन भी दे सकते हैं, that is S CH3, that is SH, ये आपका सिस्टीन का स्ट्रक्चर हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप एस्प्राजिन देना चाहते हैं तो एस्प्राजिन को कैसे दे सकते हैं, एस्प्राजिन को कैसे दे सकते हैं, एस्प्राजिन भी दे सकते हैं, that is your NH3 plus CH3 CH2 C double bond O, यहां पे C दिखाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, तो यहां पर डबल बॉन्ड O और यहां पर NH2 दिखा सकते हैं, बराबर। तो ये, ये आपका यहां पर NH2 आ जाएगा। तो इस तरीके से आप हर स्ट्रक्चर को एक बार अपनी कॉपी पर ड्रॉ कर लीजिए, एक बार, ज्यादा नहीं, सिर्फ एक बार अपनी कॉपी पर ड्रॉ। ग्लूटामिन कैसे बनाएंगे? ग्लूटामिन के लिए NH3 plus, फिर वही बैकबोन, बैकबोन के बाद CH2 CH2 और ये C, ये C डबल बॉन्ड O और ये NH2 बनाते रहेंगे। तो इस तरीके से आप कई सारे स्ट्रक्चर्स को धीरे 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 आराम आराम से प्रैक्टिस करते रहिए। अभी इसी लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि इस तरीके से कैसे पेप्टाइड चेन ड्रॉ की जाती है, इन्हीं स्ट्रक्चर से किस तरीके से पेप्टाइड चेन ड्रॉ की जाती है और इन्हीं स्ट्रक्चर से किस तरीके से पेप्टाइड चेन को पहचाना जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है। That may give you a question, not for sure, but it will, it will give you an add-on knowledge or add-on, add-on, uh, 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 <laughs> thank you, ठीक है। तो it is an add-on knowledge, तो ये add-on knowledge हो सकता है, ठीक है, ठीक है, ये एड ऑन हो सकता है, जरूरी नहीं आपको क्वेश्चन मिल जाए। इसी तरीके से आपके पास और भी हैं, कौन कौन से हैं, कौन कौन से हैं, चलो ध्यान दो इधर, ध्यान दो इधर। ये लाइसिन है, क्या है? लाइसिन है। लाइसिन में क्या हो सकता है, लाइसिन का कैसे, किस तरीके से बनाएंगे, लाइसिन के स्ट्रक्चर को किस तरीके से बनाएंगे, दैट इज NH3 प्लस, बहुत इंपॉर्टेंट है, NH3 प्लस और that is alpha beta gamma delta epsilon, ध्यान दीजिए, that is alpha beta gamma delta epsilon और ये NH3 प्लस. तो ये जो आपके पास लाइसिन है, that is what this is known as epsilon lysine और एप्सिलॉन NH3 लाइसिन, है ना। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, ये क्वेश्चन कई बार सीएसआईआर के एग्जाम में देखोगे शिफ्ट बेस के तरीके से जो शिफ्ट बेस है उसके तरीके से भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब आर्जिनिन को भी बनाया जा सकता है। आर्जिनिन में जो आपका ग्वानाडीनियम ग्रुप है उस ग्वानाडीनियम ग्रुप को भी आपको दिखाया जा सकता है। तो आप जरा ग्वानाडीनियम ग्रुप के बारे में अपनी कॉपी पर प्रैक्टिस करिए, ग्वानाडीनियम ग्रुप में भी प्रैक्टिस करिए फटाफट। कैसे ग्वानाडीनियम ग्रुप कैसे करेंगे, फटाफट करिए, फटाफट करिए। कैसे करेंगे ग्वानाडीनियम ग्रुप, ये वाला structure कैसे शो करेंगे, that is alpha beta gamma delta, delta के बाद एनएच, तो ये कैसे शो करेंगे, that is NH3 plus, that is C double bond O, तो that is alpha beta gamma delta, और डेल्टा के बाद ये आपका एनएच, एनएच के बाद फिर कार्बन, कार्बन को शो नहीं करना है, बिल्कुल कार्बन और हाइड्रोजन को शो नहीं करना है, फिर उसके बाद NH2। तो that is a structure of your arginine. ये structure आर्जिनिन का structure भी बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट। रक्षा भार्गव सर ये लाइन डायग्राम पहली बार पढ़ा है, पढ़ा नहीं, सिंपल वाला structure, इससे काफी प्रैक्टिस नहीं, नहीं काफी बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं करना पड़ेगा। प्रीति प्रभा, कुछ बेसिक्स है, उन बेसिक्स को ध्यान रखो, दिमाग, कुछ बेसिक्स है उन बेसिक्स पे फोकस करो। कौन सा बेसिक्स फोकस करोगी? जैसे ये CH2 लिखा हुआ है, इसको शो ही नहीं करना है। CH2 जहां कहीं भी कार्बन लिखा हो, कहीं पर भी हाइड्रोजन लिखा हो, CH2 लिखा हो, CH2 लिखा हो, उनको शो ही नहीं करना है। अगर आप दिमाग से ये चीज थोड़ा सा हटाते हुए चलो कि हमें ये शो नहीं करना है, then it will be very easy to draw it. तो लाइन डायग्राम्स को आप इनको इसी केमिस्ट्री की लैंग्वेज में, जैसे नॉर्मली ये लैंग्वेज जो है ये तो सिंप्लीफाइड लैंग्वेज है, ये प्लस टू लेवल की लैंग्वेजेस में भी यूज हो सकता है, प्लस टू लेवल की जो लैंग्वेज है उसको ही, लेकिन मास्टर्स लेवल की लैंग्वेज में अगर आप देखेंगे तो आपको ये डायग्राम याद करना पड़ेगा, पढ़ना भी चाहिए क्योंकि थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा अच्छा है, और कर लेंगे ना तो एक एक इंपॉर्टेंट आपके आपका जो नॉलेज है ना उसमें एक, एक अलग तरीके की बात डेवलप होगी। बराबर मेरी बात समझ रहे हो? कुछ भी मुश्किल नहीं है। जैसे मैं एक बार जिन लोगों को थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है ना, मैं उन लोगों को बता दे रहा हूं, जिन लोगों को मुश्किल लग रहा है उन लोगों को मैं बता देता हूं। देखिए ये है और ये है। सबसे पहले किसी भी अमाइनो एसिड की जो बैकबोन है वो ऐसे बना लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बैकबोन कॉमन बैकबोन, इस बैकबोन में कोई चेंज नहीं आएगा। अब ये तुम्हारा अल्फा कार्बन है, अल्फा बीटा, ये बीटा हो गया, ये गामा हो गया, ये गामा हो गया, बराबर, अल्फा बीटा गामा, डेल्टा, ये डेल्टा हो गया, फिर उसके बाद एप्सिलॉन, ये आपका एप्सिलॉन हो गया, और उसके बाद क्या लगा हुआ NH3, तो इसको यहां से NH3 ऐसे करके दिखा दो, क्या ही प्रॉब्लम है। It's too easy to learn, बहुत मुश्किल नहीं है। दैट बस बस आपको थोड़ा सा करना क्या है, you need to make it practice, बहुत ज्यादा नहीं करना है, सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी है, बराबर। आ, एक बात बोलना है कि मेरे थ्री ईयर गैप हो गए हैं, एमएससी के बाद भी सीएसआईआर के लिए स्टार्ट करना ठीक होगा, समझ नहीं आते। But I think Bip song this is not a right time to ask. मैं नहीं समझता कि आ, खैर ये, ये दरवाजा बंद कर।
हाँ, मैं, मैं इस क्वेश्चन का आंसर अभी नहीं दे पाऊंगा। मेरे लिए इस क्वेश्चन का आंसर देना थोड़ा सा मुश्किल होगा कि because I don't want to waste my time, because I have lot to, uh, lot to, uh, teach. मेरे पास बहुत सारी चीजें हैं, तो आप एक काम कर सकते हैं, इस क्लास के बाद मुझे, यस, uh, इस, इस क्लास के बाद मुझे फोन कर सकते हैं। मेरा नंबर नीचे फ्लैश कर रहा है, आप मेरे से बात कर सकते हैं। There is no, absolutely no problem, है ना, बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, कतई भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं, ठीक है। तो इसी तरीके से आप हिस्टिडीन का भी स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हैं। प्लीज जस्ट ट्राई, थोड़ा सा आराम से करो ना, क्या जल्दबाजी क्या है, किसी भी चीज की जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए ना, जो चीज आ रही है वो चीज आ जाए, ठीक है। हाँ, बहुत ध्यान से देखिए, दैट इज NH3 plus, बहुत ध्यान से देखिए, दैट इज, फिर से बैकबोन बना लिया। अब बैकबोन के बाद कौन सा कार्बन मौजूद है, ये अल्फा है तो ये बीटा कार्बन मौजूद है, आपका बीटा कार्बन आ गया। अब इस बीटा कार्बन के साथ ये, ये, ये आपकी जो इमिडाजोल रिंग है, इस इमिडाजोल रिंग को शो कर दीजिए। रूल वही है, रूल क्या, कोई भी कार्बन शो नहीं होना, हाँ उनके बीच में उतना ही जिगजैग होना है, जिगजैग नहीं, this is trans configuration, don't tell it, I mean don't take it wrong, in in a scientific language it is not a zigzag, this is a trans configuration. Every time then every carbon has to attain a different plane, that is a trans configuration, that's not a zigzag. Don't tell anybody this is a zigzag, and he will definitely going to scold you out there. So it is not a zigzag, this is a trans configuration. Okay, तो अब, अब ये देखो तुम्हारे पास अल्फा है एंड बीटा है, this is your alpha, this is your beta. अब इसके साथ लगा हुआ इमिडाजोल, ये कार्बन नहीं शो करोगे, ये कार्बन नहीं शो करोगे, ये कार्बन नहीं शो करोगे, बाकी सब कुछ शो कर दोगे। That is NH, that is N, जहां जहां डबल बॉन्ड है उस डबल बॉन्ड को शो कर दो, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, बराबर। और अगर इसको प्रोटोनेट करना है तो इसको प्रोटोनेट करके यहां पे दिखा दो, बिलो सिक्स है ना। ये सारी की सारी चीजें बहुत आसानी से की जा सकती हैं, and that's not too tough to do that. It's very easy to do, it's, it's very, it, it all depends on your exercise. Yes, आगे बनाने बिल्कुल से कुछ नहीं है, बिल्कुल नहीं है। एक्चुअली में तुम लोग होता क्या है ना कि हम सभी के साथ ये ह्यूमन नेचर है, कुछ भी नया आता है ना तो उसको इम्बाइब करने में, उसको समझने में थोड़ा सा समय लेता है। दिमाग को थोड़ा सा, जो आपका ब्रेन है, जो आपके सोचने समझने की क्षमता है, उस क्षमता को थोड़ा सा समय दो, चीजें आराम से हो जाएंगी और चीजों को फिगर आउट करने की कोशिश करो how it will be done, है ना। तो कई सारी चीजें हैं जो हो जाएंगी, इसीलिए रिवीजन करवा रहे हैं। अभी, अभी तो ये बना रहे हो, फिर उसके बाद जब इनको चेन में, पेप्टाइड चेन में जब तुम इनको इनकॉर्पोरेट करोगे ना, तो वो हाँ, तो वो, वो अलग तरीके से दिखाई देंगे और उनको पहचानना अपने आप में एक टास्क होगा। So you need to recognize it which amino acid it is. So that's a very important, uh, part of the protein chemistry. अगर आप प्रोटीन केमिस्ट्री में अमाइनो एसिड को लिखा हुआ अमाइनो एसिड अगर आप नहीं रिकॉग्नाइज करते हो, that's not a good thing. So हर इंसान को समझ में आना चाहिए कि कौन सा अमाइनो एसिड आपने बनाया और कौन सा अमाइनो एसिड दिख रहा है। खैर, तो ये तीनों स्ट्रक्चर बना लिए पॉजिटिवली चार्ज के। अरे भाई बना लिए होंगे ना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। I am not going to, मतलब मेरे पास अभी इतना तो समय नहीं बचता कि मैं आप लोगों को इस पे, इस पे इंसिस्ट कर पाऊं कि नहीं ये बनाई लो और इस तरीके से कर लो। तो चलो देखो उधर, अब हमारे पास क्या है, एस्पार्टेट है। बहुत फिर से देखो, फिर से देखो, मैं सारे के सारे स्ट्रक्चर्स बनवा रहा हूं ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। फिर से देखो, ये, ये हो गया क्या, बैकबोन हो गई, ये बैकबोन हो गई। अब ये जो बैकबोन है, बैकबोन कॉमन रहेगी, कोई भी बैकबोन नहीं। This is your alpha carbon, this is your beta carbon और ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप। तो this is your alpha carbon, this is your beta carbon and this is your carboxylic group. हो गया, ये हो गया, done, clear. This is your beta. अब क्या ग्लूटामेट में क्या हो जाएगा, this is your alpha, this is your beta, this is your gamma. तो, तो यहाँ पर यस, ये लीनियर स्ट्रक्चर बनाने के लिए मैं बिल्कुल आना चाहिए। और किसी भी, अ, मास्टर्स लेवल के स्टूडेंट के लिए ये पहली रिक्वायरमेंट है कि आपको हर अमाइनो एसिड का structure at least finger tips पर होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप मानिए कि थोड़ा सा आपके अंदर कमी है, आपको याद होने ही चाहिए, बिल्कुल याद होने चाहिए। यस, डन, क्लियर। ये आपका बन गया ग्लूटामेट। क्या बन गया? Glutamate structure. ये ग्लूटामेट का स्ट्रक्चर बन गया। डन। बना रहे होंगे मेरे साथ, मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोग मेरे साथ साथ बनाते चल रहे होंगे। बिल्कुल बहुत आराम से बनाते चलिए, कोई कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसके बाद ये जितने भी अमाइनो एसिड आपने बनाए, ये 20 के 20 अमाइनो एसिड आपके 20 अमाइनो एसिड। अच्छा, इसमें से फिनाइल एलेनिन रह गया, चलो ये भी कर लेते हैं, वरना कहोगे सर ने सारे बनाए, ये नहीं क्योंकि सर को आता नहीं था। <laughs> चलो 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 चलो, ये देख लो, ये देख लो, ये भी बना लो, ये भी बना लो। मैं थोड़ा तिरछा बना रहा हूं क्योंकि लिखने में, हाँ ये थोड़ा तिरछा बना रहा हूं, थोड़ा सा तिरछा बना रहा हूं। That is your phenylalanine. हमेशा अल्फा बीटा, अल्फा और बीटा देखो, that is your alpha, that's how. ये, ये, ये आपका क्या हो गया, ये आपका फिनाइल एलेनिन हो गया। अब ये फिनाइल एलेनिन में कोई भी कार्बन नहीं शो करना है, बिल्कुल मत शो करिए, ठीक है। अब फिर इसके नीचे OH लगा दीजिए, ये क्या हो गया, टायरोसिन हो गया, ये टायरोसिन हो गया, बराबर। तो फिनाइल एलेनिन और टायरोसिन हो गया, बराबर। तो अब बहुत ध्यान से, अभी अभी हम लोग एक कॉन्सेप्ट और भी पढ़ने जा रहे हैं। उस कॉन्सेप्ट में जब हम पढ़ेंगे कि कोई भी अमाइनो एसिड की एब्जॉर्बेंस, तो जाहिर सी बात है टायरोसिन की एब्जॉर्बेंस हटाया गया होगा कोचिंग में, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। टायरोसिन की एब्जॉर्बेंस फिनाइल एलेनिन से ज्यादा होती है, मालूम है ना सभी को? नहीं मालूम है? सभी को मालूम हो गया, ऐसा क्या है उसमें, कौन सी नई बात है, ठीक है। तो लेकिन अब यहीं पे थोड़ा सा स्ट्रक्चरल फीचर देखोगे तो ये देखो, ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा सब सेम है, कुछ भी डिफरेंट नहीं है। तो इसका मतलब जो भी एब्जॉर्प्शन मिल रहा है, जो भी एब्जॉर्प्शन मिल रहा है, वो जो बढ़ा हुआ एब्जॉर्प्शन मिल रहा है वो केवल OH ग्रुप की वजह से मिल रहा है, है ना। तो ये जो यूवी स्पेक्ट्रोफोटोमीटर है, यूवी स्पेक्ट्रोफोटोमीटर में जो बढ़ी हुई एब्जॉर्बेंस है, जो आपको किसी 200, 260 nm, 280 nm पर जो आप 280 nm पर जो आपको एब्जॉर्बेंस मिल रही है वो बढ़ी हुई एब्जॉर्बेंस केवल और केवल हाइड्रोक्सिल ग्रुप की वजह से मिल रही है। मतलब the difference between the phenylalanine and the tyrosine residues is due to the hydroxyl group. The difference in the absorption between the tyrosine and the phenylalanine is due to the OH group. So you need to understand the structural differences and so that you can easily correlate with them with the absorption at the given wavelength in the UV spectrophotometer. I think I, I made my point very clear. Is it? Is it? Okay. Now if I look at the tryptophan mechanism, tryptophan के अगर हम structure को देखना कोशिश करें, चलो तुम लोग लास्ट structure है, तुम लोग एक भी एक बार ट्राई करके देख लो। ये लास्ट structure है, ट्राई करके देख लो। हम्म, ये लास्ट structure है, ट्राई करके देखो, ट्राई करके देखो, ट्राई करके देखो, ट्राई करके देखो, लास्ट structure है, फटाफट ट्राई, ट्राई करके देखो, लास्ट structure है ये, है ना। हम्म, मेरे चश्मे पे भाप जम जा रही है इतनी, मुझे मतलब मैं कपड़े मुझे लग रहा है मैंने ज्यादा पहन ली ठंडक की वजह से। खैर चलो जाने दो, हाँ डन डन डन, चलो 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 चलो, बहुत ध्यान से देखो, बना लिया। जिन लोगों ने नहीं बनाया कोई बात नहीं, हम बना देता। फिर से देखो, फिर से देखो, फिर से देखो, समझने की कोशिश करो। That is N H three plus, that's, अरे भाई ओके, ये तो नाराज हो गया। ओके हाँ ये, हाँ ये, ये बैकबोन, हाँ बराबर, that is your alpha carbon, that is your beta carbon. ये कौन सी रिंग है? ये कौन सी रिंग है? ये इंडोल रिंग है। कौन सी रिंग है? इंडोल रिंग है, बराबर। तो ये अल्फा कार्बन, अब बोलोगे क्यों इंडोल रिंग? इंडोल रिंग बनाना जरूरी है क्योंकि आपको कई जगह काम आएगी, प्लांट फिजियो में काम आएगी, जब आप ऑक्सीजन की बायोसिंथेसिस पढ़ रहे होंगे तो वहां पर ये बड़ा काम आएगा structure. अगर ये structure अभी नहीं ध्यान रखोगे तो प्लांट फिजियो में याद करना पड़ेगा, तो बेहतर ही यहीं याद कर लो, है ना। तो ये आपका ये ऐसे हो गया, बराबर, ये अल्फा हो गया, ये बीटा हो गया। फिर इसके बाद क्या करो, जो जो कार्बन है वो दिखाने की आवश्यकता नहीं है, कतई भी आवश्यकता नहीं है। तो क्या करो, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, और ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे और ये ऐसे, बराबर। केवल यहां पर नाइट्रोजन है, यहीं पर नाइट्रोजन दिखा दो, बाकी सब जगह जहां जहां डबल बॉन्ड लगा हुआ है वहां वहां डबल बॉन्ड लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका ट्रिप्टोफैन बन गया। क्या बन गया? ट्रिप्टोफैन बन गया। यस, ट्रिप्टोफैन वाले पाथवे में आपको ये याद करना पड़ेगा, ये 100% याद करना पड़ेगा। तो you can not skip many things. Yes, जहां कहीं भी Biochemistry आएगी उस Biochemistry में amino acid के स्ट्रक्चर्स को आप स्किप नहीं कर सकते।
कभी भी स्किप नहीं कर पाएंगे, बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते हैं। Is it, is it, is it done, is it done? Yes, I A बायस, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, आप लोग एकदम सही जा रहे हैं। डन। अब ये मैंने सारे के सारे स्ट्रक्चर्स आपको बता दिए, ठीक हो गया। अच्छा ईमानदारी से बताओ, तुम लोगों में से कितने लोगों को, सभी, सब लोगों को, सब लोग मैसेज करके मुझे बताओ, जो लोग देख रहे हैं, 100, 102 लोग देख रहे हैं, चलो सब लोग मुझे बताओ किसको किसको अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर्स आते हैं, पूरे पूरे स्ट्रक्चर्स आते हैं, फिर हम लोग कुछ आगे पढ़ेंगे। बराबर बराबर बराबर, बताओ बताओ, सब लोग मुझे बताओ, सब लोग मुझे बताओ किसको किसको आते हैं, फटाफट फटाफट बताओ, जल्दी बताओ, क्विक मैसेज करो, हाँ फटाफट बताओ, फिर हम लोग ये, ये एक टॉपिक खत्म हो गया। कौन सा टॉपिक खत्म हो गया बेटा? ये वाला टॉपिक जो मैंने अभी अब आपको बताया था, structure of amino acid हमने खत्म कर दिया। हाँ, structure of amino acid जो बोला था, ये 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 वाला जो फर्स्ट पार्ट था, ये I finished it, I made it finished. Yes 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 yes, बिल्कुल, बहुत अच्छे बच्चे, बिल्कुल। अब हम इसके बाद पीआई ऑफ प्रॉपर्टी को हम बाद में पढ़ते हैं, प्रॉपर्टी पहले पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हम प्रॉपर्टी हम बाद पहले पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हम पीआई पे, हाँ अब हम लोग फिर उसके बाद पीआई पे मूव करेंगे। तो पहले हम लोग प्रॉपर्टीज पे मूव करते हैं, है ना। चलो <clears throat> done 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 done, कोई बात नहीं, हाँ हाँ ये ज्यादा आसान है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आ जाने, आ जाने दो, आ जाने दो, बिल्कुल। चलो देखो इधर, अभी प्रॉपर्टी में जाने से पहले जो हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे हम उस पर बात कर लेते हैं, जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे हम लोग उस पर बात कर लेते हैं, बराबर। 280 एनएम पर, 280 एनएम पर तुम्हारा, तुम्हारे 280 एनएम पर तुम्हें कौन कौन एब्जॉर्प्शन देगा, कौन कौन एब्जॉर्प्शन देगा, ये देखो तुम्हारे पास एब्जॉर्प्शन 280 एनएम के आसपास टायरोसिन और ट्रिप्टोफैन ही देते हैं। फिनाइल एलेनिन का एब्जॉर्प्शन थोड़ा सा पहले ही मिल जाता है, फिनाइल एलेनिन का मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन 250 के आसपास मिलता है। तो ये जो डिफरेंस है, ये एब्जॉर्प्शन का जो डिफरेंस है, ये जो शिफ्ट है, ये किसकी वजह से है? ये OH की वजह से है ना। हाँ कर लो उसको, कर लो। गुड मॉर्निंग त्रिपाठी जी, विवेक भाई good morning, very very good morning, very very good morning. हाँ प्रैक्टिस की स्पेलिंग सही करो ज्योति गुप्ता, प्रैक्टिस की स्पेलिंग सही करो, हाँ अच्छे से, हाँ सही से लिखा करो, सही से लिखा करो। राघवेंद्र याद कर लो, निरंजन याद करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ 250 के आसपास आता है, तो ठीक है फैसल खान, वेरी गुड। तो ये जो डिफरेंस है, ये जो शिफ्ट है, that shift takes place due to the, yes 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 yes, बिल्कुल सही, 254, 250, 250 के राउंड में याद रखो, टू बी वेरी प्रिसाइज। तो 250 के अराउंड में अगर याद रखोगे तो हमेशा याद रहेगा ये। लेकिन जो टायरोसिन और फिनाइल एलेनिन के बीच का जो शिफ्ट है, that shift is due to the OH group only. जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है उस हाइड्रोक्सिल ग्रुप के वजह से ये शिफ्ट और चेंज आता है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, है ना। हो सकता है आपसे डायरेक्टली वेवलेंथ ना पूछे, हो सकता है आपसे एब्जॉर्प्शन ना पूछे, आपसे क्या पूछ ले, डिफरेंस। किसकी वजह से डिफरेंस? OH की वजह से डिफरेंस। तो अगर OH की वजह से डिफरेंस आ जाएगा तो बहुत सारी चीजें हो जाएंगी। और इस स्ट्रक्चरल डिफरेंसेस के बहुत सारे फायदे हैं। क्या फायदे हैं? अगर आप, मैं थोड़ा सा टॉपिक से डिविएट हो रहा हूं, थोड़ा सा टॉपिक से डिविएट हो रहा हूं, बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करो। अगर हम टायरोसिन के स्ट्रक्चर को बनाते हैं, सब लोग जो भी लोग मेरी तरफ ध्यान से देख रहे हैं वो लोग सुने, मैं, मैं थोड़ा सा डिविएट हो रहा हूं, I, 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 I beg your pardon, लेकिन जब आप टायरोसिन के स्ट्रक्चर को बनाते हैं तो टायरोसिन के स्ट्रक्चर में OH मिलता है और OH जो है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग में फ्रीक्वेंटली पार्टिसिपेट करता है। ध्यान देंगे, जो OH है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग में फ्रीक्वेंटली पार्टिसिपेट करता है। फ्रीक्वेंटली पार्टिसिपेट करने का मतलब क्या हुआ कि अगर हम इसको हीमोग्लोबिन के सेंस में देखें तो हीमोग्लोबिन के सेंस में ये फ्रीक्वेंटली, अगर हम उसके आर और टी कंफर्मेशन की बात करें तो वहां पर अगर टायरोसिन है तो टायरोसिन कहीं पर भी है तो वो उसका OH हाइड्रोजन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेगा। लेकिन अगर आप उसको म्यूटेट कर दो फिनाइल एलानिन से तो वहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होना बंद हो जाएगी। बहुत बड़ा डिफरेंस है। Single OH not only contribute to the difference in the absorption but also contribute in the structural diversity and structural anomaly. तो अगर हम कहीं पर भी टायरोसिन को हटाकर फिनाइल एलानिन लगा रहे हैं तो ये मान के चलिए कि आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग हटा रहे हैं, और अगर आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग हटाते हैं तो सबसे पहला इफेक्ट अल्फा हेलिक्स पे पड़ता है। तो अगर आप टायरोसिन हटा रहे हैं, फिनाइल एलानिन लगा रहे हैं, तो सबसे पहले आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग डिस्ट्रक्ट कर रहे हैं। और अगर आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग डिस्ट्रक्ट कर रहे हैं और वहां पर टायरोस फिनाइल एलानिन लगा रहे हैं, उसकी वजह से हाइड्रोफोबिसिटी इंक्रीज होती है। तो जब हाइड्रोफोबिसिटी इंक्रीज होगी तो स्ट्रक्चर जो है, प्रोटीन का स्ट्रक्चर जो है श्रिंक करेगा। क्यों श्रिंक करेगा? वो इसलिए श्रिंक करेगा क्योंकि हाइड्रोफोबिक इफेक्ट की वजह से protein molecules will not be able to interact with the water so efficiently, so will they will they will reduce their area, they will shrink their area. So once you change tyrosine with the phenylalanine, then obviously it break hydrogen bond, it removes hydrogen bond from the protein structure, as well as it shrinks the protein structure. Sir, arginine के कार्बन पर अमाइनो ग्रुप एप्सिलॉन ही होगा क्या? मैं आर्जिनिन के कौन से कार्बन पर अमाइनो ग्रुप होता है? देखिए इधर, इधर देखने की कोशिश करिए, इधर देखने की कोशिश करिए।
हाँ, ये, ये ग्वानाडीनियम ग्रुप है, बहुत ध्यान से देखेंगे। यस, हाँ बिल्कुल प्रोटीन का कंफर्मेशन चेंज है। प्रभात कुमार देखेंगे ये ग्वानाडीनियम ग्रुप है और इस ग्वानाडीनियम ग्रुप के साथ जो कार्बन लगा हुआ है ग्वानाडीनियम कार्बन है, तो इसे अल्फा बीटा में नहीं कैलकुलेट करेंगे क्योंकि बीच में ब्रेक है। तो ये ग्वानाडीनियम कार्बन के साथ अमाइनो ग्रुप लगा होता है, ध्यान देंगे प्रभात, सुनेंगे। तो ये जो ग्वानाडीनियम कार्बन है, this guanidinium carbon forms, I mean has a amino group, that's a important part. खैर, तो मैंने अपनी बात क्लियर कर दी। अब हम लोग प्रॉपर्टी ऑफ amino acid पर आते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टी ऑफ amino acid देखते हैं, बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे। प्रॉपर्टी ऑफ amino acid को हम लोग देखते हैं, फिर उसके बाद अनयूजुअल amino acid, फिर पीआई ऑफ amino acid, इन पर हम लोग आज फोकस करते हैं। बहुत ध्यान से देखते जाइए, बहुत ध्यान से सुनते जाइए। सुनिए, अब अगर हम एक एक amino acid को देखें, देखिए सुनने की कोशिश करिए, चलिए बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करिए, सुनिए। आ, जो लोग भी पढ़ रहे हैं, जो लोग अच्छा पढ़ रहे हैं, जो लोग देख रहे हैं, वो लोग इन प्रॉपर्टीज पे थोड़ा सा फोकस करें। कैसे फोकस करना है बहुत ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम ए फॉर एलेनिन निकालते हैं, है ना। सबसे पहले ए फॉर एलेनिन निकालता हूं, ए फॉर एलेनिन निकाल के देखते हैं एलेनिन में क्या है, सुनेंगे। Simple, optically active, favours the formation of all secondary structures. ये सभी को ऑलमोस्ट पता होगा। मतलब अगर मैं देखूं जो एलेनिन है, एलेनिन सिंपल है, ऑप्टिकली एक्टिव है और जितने भी सेकेंडरी स्ट्रक्चर है उनको फेवर करता है, चाहे वो अल्फा हेलिक्स हो, चाहे वो बीटा प्लीटेड शीट हो, any structure, any structure will be favoured by alanine, presence of alanine. Even जो आपका, जो डेल्टा डेल्टा जी है, जो थ्रेशोल्ड वैल्यूज है, जो आपकी प्रोपेंसिटी है, वो प्रोपेंसिटी भी पॉली एलेनिन हेलिक्स के लिए ही निकाली गई है, याद रखिएगा। जो प्रोपेंसिटी, हम इसके बाद वाले यानी कल वाले लेक्चर में हम इसको डिटेल करेंगे, तो जो प्रोपेंसिटी है वो पॉली एलेनिन हेलिक्स के लिए ही निकाली गई। लेकिन इसके अलावा देखिए, मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए एलेनिन के लिए कल रात में छांट के रखा हुआ है। श्रुति मैम अगर सुन रही हो, श्रुति मैम के काम को, श्रुति मैम आप लोगों को सिग्नलिंग पढ़ाएंगे, तो मैंने एक लाइन कहीं से छाटी है, in the cell expressing the mutant form of I kappa beta alpha, N F kappa beta की सिग्नलिंग है, ध्यान देंगे सब लोग, सुनेंगे बहुत ध्यान से। थोड़ा सा मुश्किल होने जा रहा है, मुझे मालूम है ये बेसिक से हटके है, लेकिन कभी-कभी चीजों को रिवाइज करने के लिए लीक से हटना पड़ता है।
In which the two serine residue have been changed to alanine. ध्यान देंगे, ध्यान देंगे, serine residues has been changed to alanine so that cannot be phosphorylated, NF kappa beta permanently inactive, demonstrating the phosphorylation of alpha kappa beta is essential for the pathway activation. क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम एलानिन की प्रॉपर्टी बोल रहे थे कि सिंपल है, ऑप्टिकली एक्टिव है, हर, अ, अ, सेकेंडरी स्ट्रक्चर फॉर्मेशन को फेवर कर रहा है, वो बारी सारी बातें ठीक हैं, लेकिन अगर सेक्शन सी के क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन आ गया, जैसे हम लोग भी अपने टेस्ट, टेस्ट में देते हैं ना, फिर तुम लोग चिल्लाते फिरते हो ये क्या दे दिया। तो अगर, अगर ये, ये है, what is it, what is it, it is serine. अब अगर CH2OH है, बहुत ध्यान से देखिए, ये CH2OH है, वरना फिर, फिर परेशान हो जाओगे, फिर परेशान हो जाओगे, दैट इज CH2OH। तो अगर ये सेराइन है और ये इजीली फॉस्फोराइलेट हो सकता है, तो लेकिन अगर आप इस सेराइन को हटाकर यहां पर एलानिन कर दें, OH हटा के केवल H लगा दें, तो ये एलानिन हो जाएगा। तो देखा जाए तो स्ट्रक्चरली कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन functionally the protein will not be phosphorylated. कितना बढ़िया कॉन्सेप्ट है। मतलब अगर किसी के प्रोटीन का फंक्शन फॉस्फोराइलेशन पर डिपेंड कर रहा है, that too on a serine phosphorylation पर डिपेंड कर रहा है, तो इसका पता लगाने के लिए आप सेराइन को म्यूटेट करके उसकी जगह एलानिन लगा दें तो प्रोटीन का स्ट्रक्चर वो कभी भी डिस्टर्ब नहीं होगा, केवल उसका फंक्शन अबॉलिश हो जाएगा, because now the alanine can not be phosphorylated. So तीन पॉइंट। पहला, alanine is easily replaceable with the serine. मतलब अगर आप छोटे मोटे चेंजेस करना चाहते हैं तो सेराइन की जगह पर आप एलानिन को प्लेस कर सकते हैं, because there is hardly difference of car oxygen atom, केवल एटम का डिफरेंस, एक ऑक्सीजन एटम का डिफरेंस है, बराबर, मॉलिक्यूल भी नहीं, ऑक्सीजन एटम का डिफरेंस है, बाकी सब कुछ सेम है। तो serine can be replaced by alanine, so alanine can replace serine in other words, बराबर। नंबर टू, सेराइन का फंक्शन एलानिन पे नहीं किया जा सकता, इसीलिए जितने भी फंक्शनल म्यूटेंट बनाए जा सकते हैं वो सेराइन के एलानिन के साथ बनाए जा सकते हैं। ये एक प्रॉपर्टी हो गई। बोलो मजा आया? बोलो मजा आया? हम आ गए अपने पुरानी वाली रो में, जो तुम लोगों को लगता है ना, हाँ हम आ गए अपने पुराने सेक्शन सी वाले पार्ट पे, कॉन्सेप्चुअल वाले पार्ट पे। बोलो बोलो भाई, तारीफ तो कर ही सकता हूं।
हम्म, अनम फातिमा थोड़ा सा लेट। <laughs> हाँ बिल्कुल पोजीशन भी मैटर करेगी, बिल्कुल पोजीशन मैटर करेगी, लेकिन पोजीशन कहां पर? फैसल खान, आ, फैसल खान अगर अगर केवल केवल क्वेश्चन रेज करना तो एक बात अलग है, but serine is serine is always hydrophobic या हाइड्रोफिलिक, पोलर अमाइनो एसिड है। Then serine always occupies, when it is to be phosphorylated then obviously it has to be on the surface. ये हमेशा ही सरफेस पे आएगा, बराबर। अगर ये फॉस्फोराइलेशन होना है तो, अगर अगर मतलब अगर आपने केवल क्वेश्चन के नाम पे क्वेश्चन रेज किया तो एक बात अलग है, लेकिन सराइन जो है पोलर है और अगर इसे फॉस्फोराइलेट होना है, हाँ हाँ ओके, तो अगर आपको इसको सराइन को फॉस्फोराइलेट करना है then it has to be exposed obviously. तो पोजीशन का कोई बहुत ज्यादा यहां पे मैटर नहीं करेगा। मैं कॉन्सेप्ट यहां पे लेना चाह रहा हूं कि सेराइन को अगर सेराइन की वजह से फंक्शन हो रहा है, that too for the phosphorylation of serine is going to function, then then if you replace serine with the alanine, then obviously it is not going to change the structure, but it is going to disturb the function. Is it, is it, is it, is it, is it? Okay. इस क्लास uh, के नोट्स आपके टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल होने जा रहे हैं। अनु मैम दो मिनट में शेयर कर रही हैं, काइंडली प्लीज लुक एट, इसको पढ़ लेंगे। जिस पीपीटी से मैं पढ़ा रहा हूं वो पीपीटी आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल होने जा रही है, बराबर बराबर। दूसरा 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 अमाइनो एसिड क्या? हाँ, तो ये प्रॉपर्टी ऑफ अमाइनो एसिड है। प्रॉपर्टी ऑफ अमाइनो एसिड बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, थैंक यू फैसल भाई। Aspartate phosphorylated in P type ATPases and two component signaling, मतलब एस्पार्टेट के नाम से आपके पास क्या ध्यान होना चाहिए, जब कभी भी एस्पार्टेट आपके दिमाग में आए तो आपके दिमाग में क्या होना चाहिए, एस्पार्टेट फॉस्फोराइलेट होता है किसमें, पी टाइप एटीपीएसेस में। Aspartate 357 is conserved residue in the P type ATPases, है ना, okay. And it is a functional in two component signaling, bacterial two component signaling as well as plant two component signaling as well as hybrid two component signaling. तो ये इसमें आपको मिलेगा। क्लियर? इतनी बात समझ में आती है? इतनी बात समझ में आती है? तो ये एस्पार्टेट के पार्ट से अगर आप प्रॉपर्टी की बात करेंगे तो एस्पार्टेट के पार्ट से ये प्रॉपर्टी हो गई। दूसरा बहुत ध्यान से देखेंगे, एस्पराजिन। एस्पराजिन क्या करेगा? That is that undergoes to the N linked glycosylation. मालूम होगा, सभी को मालूम होगा, एस्पराजिन जो है that undergoes to N linked glycosylation, N linked glycosylation में जाता है, सभी को मालूम है। अब आपको शायद याद होगा कि जब हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर आपके एन एसिटाइल ग्लाइकोसामीन मैनोज रेजिड्यूज को जब आप अंदर ला रहे होते हैं via a sugar carrier that is a dolichol phosphate, उस वक्त एक एंटीबायोटिक ट्यूनिकामाइसिन उस प्रोटीन ग्लाइकोसाइलेशन को रोक देती है by the inhibiting the transfer of UDP N acetyl glucosamine on to the cytoplasm. Clear? इतनी बात क्लियर होती है। यहीं पर एस्पराजिन का एक सेक्शन सी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है, क्या देखेंगे। In presence of tunicamycin the influenza virus hemagglutinin, बड़ा काम की चीज है, hemagglutinin precursor H is not is synthesized but can not fold properly, form a normal trimer. In this case, the protein remains misfolded in the rough endoplasmic reticulum. अब क्वेश्चन शुरू होता है, क्या बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। एस्पराजिन अगर हम कंसिडर कर रहे हैं कि एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन ही करता है, then moreover the mutation of a particular asparagine in the hemagglutinin sequence to the glutamine, अगर आप एस्पराजिन से ग्लूटामाइन में बदल दें, एन लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन नहीं होगा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। N-linked glycosylation is always, always specific for asparagine, not for glutamine. बराबर। और अगर ऐसा हुआ, ग्लाइकोसाइलेशन नहीं हुआ, एन-लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन नहीं हुआ, then protein will be accumulated in the ER in the unfolded state. Important question है। क्लियर? क्लियर? मेरी बात समझ में आई? मेरी बात आप लोगों को समझ में आई? नहीं आई? मैंने अब क्या बोला कि एन एस्पराजिन की पहली पहचान, एस्पराजिन जब भी दिमाग में आता है, एस्पराजिन जब भी साथ सामने आता है, तो एस्पराजिन की पहली पहचान क्या होती है? Asparagine is always known for its N-linked glycosylation. N-linked glycosylation होगा तो एन-लिंक्ड ग्लाइकोसाइलेशन केवल और केवल एस्पराजिन पर हो सकता है, ग्लूटामाइन पर नहीं हो सकता। इसको चेक करने के लिए क्या करो कि एस्पराजिन को हटाकर, एस्पराजिन को हटाकर ग्लूटामाइन लगा दो, तो अगर प्रोटीन ग्लाइकोसाइलेट हो जा रही है then you can easily say asparagine is not conserved, it can be replaced by the glutamine. But at the same time, if it is not glycosylated, then it will not move forward from the ER to Golgi, Golgi apparatus, so that it will be remain, it will remain in the ER and it will be unfolded. That's a very important, very interesting one. That is a very interesting phenomena. Clear? Done? बोलो। हम्म, गुरु पढ़ क्या रहे हो आजकल? है क्या पढ़ रहे? क्या पढ़ने आए थे? अमाइनो एसिड पढ़ने आए थे ना? क्या पढ़ने आए थे? अमाइनो एसिड पढ़ने आए <laughs> अमाइनो एसिड पढ़ने आए थे ना? तो अमाइनो एसिड ही पढ़ रहे हो, क्या दिक्कत है ना?
<laughs> चलो हाँ, अगला अमाइनो एसिड देखो, देखो इधर, A for alanine, A for aspartate, A for asparagine, A for alanine, A for aspartate, A for asparagine. ऐसा नहीं है, मतलब मैं, मैं केवल A for, A for, A for, A से याद करके चल रहा हूं ना, वैसे होता नहीं है ऐसा। लेकिन चलो बी, अगर मैं इसको याद करना, <laughs> हाँ हाँ, मैं इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि I, I will not waste your time, I will not waste your time. सुनेंगे, बहुत ध्यान से सुनेंगे। इसी तरीके से सिस्टीन को अगर देखें, सिस्टीन को अगर देखें, जैसे टायरोसिन है, आज ही हम लोग पढ़ेंगे, जैसे टायरोसिन है उसी तरीके से सिस्टीन भी नेगेटिवली चार्ज होता है। बहुत ध्यान से देंगे, बहुत ध्यान से सुनेंगे। जिस तरीके से सिस्टीन, जिस तरीके से टायरोसिन नेगेटिवली चार्ज होता है, यस, जिस तरीके से टायरोसिन नेगेटिवली चार्ज होता है उसी तरीके से सिस्टीन भी नेगेटिवली चार्ज होता है। एस माइनस अपने आप को डीप्रोटोनेट कर देता है। Clear? The mechanism by which the LDL receptor releases bound LDL particle now understood in the detail. जिनको याद करो, the pH 5 histidine residue in the region known for the beta propeller domain of the receptor become protonated, forming a site binding high affinity with the negatively charged cysteine in the LDL binding domain. याद करिए, याद करिए क्लेथरिन कोटेड पिट्स, जिसमें एलडीएल का हम लोग ट्रांसपोर्ट करते हैं। यस, हाँ, एलडीएल का ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो जब आप एलडीएल रिसेप्टर को, जब आप एलडीएल रिसेप्टर को एलडीएल के साथ बाइंडिंग कराते हैं तो वहां पर पीएच 5 टू 5.5 होगा, मतलब H प्लस आयन ज्यादा होंगे, हिस्टिडीन पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, यानी कि प्रोटोनेट हो जाएगा। और हिस्टिडीन जब प्रोटोनेट होगा तो उसकी एफिनिटी सिस्टीन जो कि नेगेटिवली चार्ज है अपने माइक्रो एनवायरनमेंट की वजह से, उससे ज्यादा होगी। ये भी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर है। वैसे सिस्टीन के साथ आप सब लोगों ने एक चीज और भी पढ़ी होगी, कौन सी चीज? ये जो डाइसल्फाइड बॉन्ड है, ये बहुत ध्यान से देखिए, देखिए समझिए, दे तो ये डाइसल्फाइड बॉन्ड कैसे बनता है? Disulphide bond, disulphide bond oxidation से बनता है कि रिडक्शन से बनता है? बताएं। जो आपका डाइसल्फाइड बॉन्ड है, ये, ये, ये आप जो डाइसल्फाइड बॉन्ड बना रहे हैं, दो सिस्टीन के बीच में मिलकर बना रहे हैं, बराबर। अब एक घंटा उसमें मत अपना आपको, अपने आप को वेस्ट करना कि इसमें से आई हटा देते हैं, आई हटा देते हैं और उसको सिस्टाइन बना लेते हैं। इस बकवास पे टाइम कम वेस्ट किया करो, है ना। जानना अच्छा है लेकिन ऐसा कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है कि जिस पर जीवन बिता दो, है ना। सिस्टाइन बना देते हैं और ये बना देते हैं, ठीक है, स्पेलिंग ही तो चेंज हुई और कौन सा जीवन चेंज हो गया, है ना।
चलो देखो, तो ये ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऑक्सीडेशन होने के लिए तुम्हें एल्कलाइन पीएच की जरूरत पड़ती है, ध्यान देना। और डाइसल्फाइड बॉन्ड तोड़ने के लिए आपको रिडक्शन करना पड़ता है, रिडक्शन करने के लिए आपको H प्लस आयन देने पड़ते हैं, तो एसिडिक एनवायरनमेंट की जरूरत पड़ती है। क्लियर? बहुत ध्यान से देखेंगे। तो जब भी डाइसल्फाइड बॉन्ड बनेगा तो हमेशा एल्कलाइन एनवायरनमेंट में बनेगा, और जब भी डाइसल्फाइड बॉन्ड टूटेगा तो हमेशा एसिडिक मीडियम में टूटेगा। ये पॉइंट याद रखना, बराबर। तो जब कभी भी, जब कभी भी H प्लस आयन निकालने होंगे तो हमें एल्कलाइन एनवायरनमेंट चाहिए होगा, जब कभी भी हमें तोड़ना होगा तो हमें H प्लस आयन चाहिए होंगे। तो डाइसल्फाइड बॉन्ड बनते कहां हैं? डाइसल्फाइड बॉन्ड बनते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का एनवायरनमेंट स्लाइटली एल्कलाइन होता है, that favours the formation of disulphide bond. And most of the disulphide bond, ध्यान देंगे, most of the disulphide bonds जितने भी हैं वो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स एंजाइम प्रोन होते हैं। जो भी एंजाइम डाइसल्फाइड बॉन्ड को मॉड्यूलेट कर रहा होता है, मॉडिफाई कर रहा होता है, उसके पास खुद डाइसल्फाइड बॉन्ड्स होते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप कोई भी एंजाइम ले लीजिए, जो एंजाइम डाइसल्फाइड बॉन्ड की पोजीशन को चेंज कर रहा हो या डाइसल्फाइड बॉन्ड बना रहा हो या तोड़ रहा हो, उसके पास खुद उसकी एक्टिव साइट में डाइसल्फाइड बॉन्ड्स या थायोल रेजिड्यूज पाए जाते हैं। हमेशा याद रखना, चाहे वो आपका पीडीआई हो, प्रोटीन डाइसल्फाइड आइसोमरेज हो, या कोई भी दूसरे भी एंजाइम्स हो, जितने भी एंजाइम्स होंगे उन सब में कहीं ना कहीं उनकी एक्टिव साइट में सिस्टीन रेजिड्यू या डाइसल्फाइड बॉन्ड या थायोल रेजिड्यूज पाए जाएंगे। क्लियर? दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब आप ये डाइसल्फाइड बॉन्ड बना लेंगे, इन डाइसल्फाइड बॉन्ड को मॉडिफाई किया जा सकता है। कैसे मॉडिफाई किया जा सकता है? मॉडिफाई मतलब तोड़ा जा सकता है। तोड़ा कैसे जा सकता है? तोड़ने के लिए आप, तोड़ने के लिए आप ध्यान देंगे, यस, तोड़ने के लिए आप रिडक्शन भी कर सकते हैं। डाइथायोथ्रियोटॉल, देखिए ये, ये, ये डाइथायोथ्रियोटॉल है, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल याद रख सकते हैं। ये डाइथायोथ्रियोटॉल रिडक्शन करेगा। आप ऑक्सीडेशन भी कर सकते हैं, परफॉर्मिक एसिड से ऑक्सीडेशन कर सकते हैं। तो जितने भी सल्फर रेजिड्यूज हैं, सल्फर रेजिड्यूज इजीली ऑक्सीडाइज हो जाएंगे और इनके बीच का डाइसल्फाइड बॉन्ड टूट जाएगा। क्या कर जाएगा? ब्रेक कर जाएगा। तो disulphide bond can be broken, can be hydrolyse, can be dissolve by oxidation as well as reduction, not only by reduction. Reduction से तोड़ने के लिए डाइथायोथ्रियोटॉल ले लीजिए, बीटा मरकैप्टोएथेनॉल ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, लेकिन अगर ऑक्सीडेशन से तोड़ना है तो परफॉर्मिक एसिड का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा। ये सिस्टीन रेजिड्यू की पहली पहचान है। दूसरी इंपॉर्टेंट पार्ट, जो आपका कार्बन रिएक्शन है, जो आपका फोटोसिंथेसिस है, जितने भी आपके डार्क रिएक्शन, क्या बोलूं मैं उसको, कार्बन रिएक्शन बोलूंगा, कार्बन रिएक्शन के जितने भी एंजाइम हैं जो आपके रीजनरेशन साइकिल में इस्तेमाल होते हैं, they all are regulated by ferredoxin thioredoxin system and they all modifies crucial crucial disulfide bonds of the enzyme. तो कहीं पर भी बहुत सारे एंजाइम्स ऐसे हैं जो डाइसल्फाइड बॉन्ड के बनने या बिगड़ने से मॉडिफाई होते हैं। मेरी बात क्लियर हो रही है? मेरी बात क्लियर हो रही है? बोलिए, मेरी बात क्लियर हो रही है आप लोगों को? बताएं, मेरी बात आप लोगों को क्लियर हो रही है? बताएं। एक minute, just a second, wait a minute, wait a minute, wait a minute, एक minute, wait a minute, two minutes. पता नहीं क्यों सफोकेशन सा हो रहा, ठीक है, गर्मी ज्यादा हो रही थी, ठीक है, ठीक, कोई बात नहीं, हो गया, मैंने कपड़े उतार दिए, sorry. Okay okay, wait a minute, ठीक है, चलिए। तो आ, हाँ, तो हम लोग क्या कर रहे थे? हाँ, हम लोग बात कर रहे थे, किसने बोला रिपीट करने के लिए? किसने बोला रिपीट करने के लिए? ज्योति गुप्ता ने रिपीट करने के लिए बोला। हाँ देखो, जितने भी डार्क रिएक्शन के या कार्बन रिएक्शन के, जैसे कि आप लाइट रिएक्शन करते हैं ना, वो डार्क रिएक्शन जिसे पढ़ते हैं, वो डार्क रिएक्शन ना बोल के कार्बन रिएक्शन बोला जाता है। तो जितने भी कार्बन रिएक्शन के एंजाइम्स हैं जो रीजनरेटिव होते हैं, जैसे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज और ये सारे के सारे जो एंजाइम्स हैं, वो एंजाइम्स का मॉडिफिकेशन फेरेडॉक्सिन थियोरेडॉक्सिन रिडॉक्सिन सिस्टम से होता है। मैं पढ़ा दूंगा जब फोटोसिंथेसिस पढ़ाऊंगा तो वहां बताऊंगा। और वो फेरेडॉक्सिन थियोरेडॉक्सिन सिस्टम क्या करता है कि जो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं उनको मॉडिफाई करता है in presence of light and in absence of light. तो जब ये डाइसल्फाइड बॉन्ड्स मॉड्यूलेट होते हैं, मॉडिफाई होते हैं, इन मॉडिफिकेशन से उन एंजाइम की एक्टिविटी भी मॉड्यूलेट होती है। तो ये पॉइंट सभी लोगों को याद रखना चाहिए कि cysteine not only participate in the tertiary structure formation, ध्यान रखना disulphide bond is a characteristic of tertiary structure formation, but also it participate in the function of various enzyme, especially light driven enzyme, है ना, light driven enzyme, ferredoxin thioredoxin system बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। खैर, तो ये सिस्टीन की बात होगी। इसी तरीके से जो आपकी प्रॉपर्टी है, एक और प्रॉपर्टी की अगर हम बात ध्यान से देखें, समझने की कोशिश करें, बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करिए, ग्लाइसिन। हम सभी लोग जानते हैं कि जो ग्लाइसिन रेजिड्यू है, ये ये जो ग्लाइसिन रेजिड्यू है बहुत कंजर्व है, क्योंकि इसका structure, इसका structure, इसका जो structure है वो बहुत यूनिक structure है, ऑप्टिकली इनएक्टिव है, कंजर्व्ड है, इवोल्यूशनरी बेसिस पर रिप्लेस नहीं किया जा सकता। यहां पर एक टर्म लिखा हुआ है ग्लाइसिन 12, कोई मुझे बताएगा ग्लाइसिन 12 का मतलब क्या है? मैंने यहां पर ग्लाइसिन 12 क्यों रखा हुआ है? यहां पर मैंने ग्लाइसिन 12 क्यों रखा हुआ, कोई मुझे बताएगा? हम्म, मुझे बताएंगे ग्लाइसिन 12 मैंने क्यों लिखा हुआ? नहीं, ग्लाइसिन 12 से किसी को कुछ याद आ रहा है? ग्लाइसिन 12 से किसी को कुछ याद आ रहा है? बताइए, ग्लाइसिन 12 से किसी को कुछ याद आ रहा है? आईटी के <laughs> बहुत सारे लोग देख रहे हैं, 102 लोग के आसपास देख रहे हैं, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, किसी को कुछ याद आ रहा है? कुछ लोगों को याद आ रहा है? नहीं नहीं नहीं, फैसल भाई थोड़ा सा और दिमाग लगाइए। ग्लाइसिन 12 से किसी को कुछ याद आ रहा है? Anybody? I am just inviting everybody's answer, please let me know what is, what do you mean by that, that is a glycine. Glycine 12 से किसी को कुछ अगर याद आ रहा हो तो ना, नहीं नहीं नहीं, वो तो नहीं, वैसा नहीं है बेटा, वैसा नहीं है। RAS protein, RAS protein, RAS protein cancer में याद रखिए, रैस प्रोटीन, रैस प्रोटीन में ग्लाइसिन 12 अगर म्यूटेट हो जाए तो उसकी जीटीपीएज एक्टिविटी अबॉलिश हो जाती है, और जीटीपीएज एक्टिविटी जब अबॉलिश हो जाती है, जीटीपीएज एक्टिविटी जब अबॉलिश हो जाती है तो रैस कॉन्स्टिट्यूटिव हो जाता है और वो कहलाता है रैस डी, रैस डोमिनेंट। याद रखिएगा, इसीलिए ग्लाइसिन मैंने बोला, ग्लाइसिन 12 याद रखिएगा, मैं, मैं इसीलिए बड़ा इंपॉर्टेंटली आप लोगों को बता रहा था ग्लाइसिन 12। इसके अलावा, इसके अलावा जैसे पॉली ग्लूटामेट चेन लगती है, पॉलीग्लूटामेट चेन लगती है, पॉली, बहुत सारे पॉलीग्लूटामेट ग्लूटामेट रेजिड्यू लग जाते हैं, इसी तरीके से ग्लाइसिन के भी रेजिड्यू लगते हैं। Glycine polyglycation is a important phenomena. आज ही मेरी श्रुति मैम से डिस्कशन हो रहा था। Polyglycation, glycylation is a very important phenomena in case of tubulin stabilization. जो ट्यूब्यूलिन टेल है उसके स्टेबलाइजेशन के लिए या तो पॉलीग्लूटामेट रेजिड्यूज जोड़े जाते हैं या पॉलीग्लाइसिन रेजिड्यूज जोड़े जाते हैं, बराबर। इसके अलावा ग्लाइसिन रेजिड्यू आपके टर्न्स में भी पाए जाते हैं, लूप्स में भी पाए जाते हैं, कई कई जगह पे पाए जाते हैं। कोलेजन फाइबर का एसेंशियल पार्ट है ग्लाइसिन एक्स वाई, आप लोगों ने कई बार पढ़ा होगा। ये वो इंफॉर्मेशन मैं रख रहा हूं जो इंफॉर्मेशन थोड़ी सी यूनिक है, बराबर। डन, क्लियर, इतनी बात समझ में आई। तो ग्लाइसिन, हाँ, तो मैं जो पढ़ रहा हूं, जो मैं पढ़ा रहा हूं, वो प्रॉपर्टी ऑफ अमाइनो एसिड पढ़ा रहा हूं और थोड़ा थोड़ा मॉलिक्यूलर का हिंट भी आपको देता जा रहा हूं। क्लियर, थोड़ा थोड़ा मॉलिक्यूलर का हिंट दे रहा हूं। फिर इसके बाद हमारे पास अभी बहुत सारे अमाइनो एसिड हो सकते हैं, लेकिन मैं कुछ ही अमाइनो एसिड कवर करूंगा, सारे के सारे अमाइनो एसिड नहीं कवर करने का कोई इतना टाइम है, बस याद रखिएगा, थोड़ा थोड़ा करके याद रखिएगा। फिर इसके बाद हम लोग directly PI of amino acids पर जाएंगे, पीआई ऑफ अमाइनो एसिड देखेंगे, कई सारी और भी चीजों पर देखेंगे। जैसे ग्लूटामेट है, ग्लूटामेट बहुत इंपॉर्टेंट अमाइनो एसिड है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट अमाइनो। क्यों इंपॉर्टेंट है? पूरी की पूरी न्यूरल फिजियोलॉजी ग्लूटामेट पर बेस्ड है। अभी जब आपको श्रुति मैम न्यूरल फिजियोलॉजी पढ़ाएंगी यूनिट टू में, तब आपको समझ में आएगा कि ग्लूटामेट का क्या रोल है। सबसे इंपॉर्टेंट रोल तो आपका जो न्यूरोट्रांसमीटर है, यानी न्यूरल फिजियोलॉजी में, इसके लिए जो आपके पास वेसिकुलर ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर्स VGUTL पाए जाते हैं, GLUTS पाए जाते हैं, उनका भी रोल है। मैंने ये टेस्ट सीरीज में भी कई बार क्वेश्चन पूछा है। प्लस ग्लूटामेट, ग्लूटामाइन सिंथेटेज, गोगैट, ये जितने भी एंजाइम है वो नाइट्रोजन एसिमिलेशन में बड़ा पार्टिसिपेट करते हैं। यस यस, विजन सिग्नलिंग में भी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी सिग्नलिंग में इंपॉर्टेंट है। तो ग्लूटामेट नेगेटिवली चार्ज होने के साथ साथ इसका फंक्शन न्यूरल फिजियोलॉजी में बहुत है, ठीक है। इसी से गाबा भी बनता है, गाबा भी न्यूरोट्रांसमीटर है, तो गाबा के लिए भी याद रखना पड़ेगा। तो बहुत सारे मॉडिफिकेशंस हैं। ये जो मॉडिफिकेशंस हैं, ये मॉडिफिकेशंस ग्लूटामेट के मॉडिफिकेशंस हैं, बराबर। इसके बाद अगर हम देखें ग्लूटामाइन, ग्लूटामाइन का मैंने ग्लूटामाइन का मैंने एक सीधा सीधा आप लोगों के लिए रखा हुआ है, that is expansion of CAG repeats. याद करिए In the first exon involved in Huntington disease. Huntington disease protein misfolding की वजह से होती है, जिसमें पॉलीग्लूटामाइन स्ट्रेचेस लगते हैं। यस, पॉलीग्लूटामाइन स्ट्रेचेस लगते हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मैंने डायरेक्टली क्वेश्चन ले लिया। ग्लूटामाइन को हमने एस्पराजिन और ग्लूटामाइन दोनों के सेंस में समझा था, लेकिन मैं वो प्रॉपर्टी लेके चल रहा हूं जो शायद आपको एक आध क्वेश्चन दे जाए। जैसे मुझे ग्लूटामाइन पे बहुत ज्यादा भरोसा है कि ग्लूटामाइन आपको एक क्वेश्चन दे जाएगा, है ना। ग्लूटामाइन का एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा कि जो हंटिंगटन डिजीज है, हंटिंगटन डिजीज है, उन हंटिंगटन डिजीज में आपको पॉलीग्लूटामाइन की बहुत बड़ी चेन मिलती है, जिसकी वजह से प्रोटीन मिसफोल्ड होती है और उनके एमाइलॉइड फाइबर्स बनते हैं, एमाइलॉइड फाइबर डिपॉजिट होते हैं, and that leads to Huntington disease. बराबर। इसके बाद हिस्टिडीन, इसके बाद हिस्टिडीन भी देख सकते हैं। हिस्टिडीन कैसे देख सकते हैं? टू कंपोनेंट सिग्नलिंग में इस्तेमाल होती है, सभी को मालूम। फॉस्फोराइलेशन ऑफ हिस्टिडीन होता है, सनाइन का भी होता है, थ्रियोनिन का भी होता है, एस्पार्टेट का भी होता है, हिस्टिडीन का भी फॉस्फोराइलेशन होता है। C two H two type zinc finger का एसेंशियल पार्ट है हिस्टिडीन, बराबर। ध्यान दीजिएगा, टाइम नहीं वेस्ट कर रहा हूं। और हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन की पोरफायरिन रिंग के नियर में डिस्टल और प्रॉक्सिमल हिस्टिडीन का प्रोटोनेशन, डिस्टल हिस्टिडीन का प्रोटोनेशन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ऑक्सीजन बाइंडिंग में, ऑक्सीजन रिमूवल में, ऑक्सीजन, यस, साइटोकाइनिन में भी बिल्कुल सही बात है, हाइब्रिड टू कंपोनेंट सिग्नलिंग, बिल्कुल याद रखिएगा। हीमोग्लोबिन की एक्टिव साइट में हिस्टिडीन पाया जाता है जो कि प्रोटोनेट होता है, डी प्रोटोनेट होता है। ये सारे के सारे प्रोटोनेशन और डी प्रोटोनेशन लंग्स और टिश्यू में हम लोग पढ़ेंगे आगे, प्रोटीन में पढ़ेंगे, बराबर। एक आरडीटी का क्वेश्चन है, कितने लोग इस हिस्टिडीन एनआईएनटीए कॉलम के बारे में जानते हैं? कितने लोग, आप में से कितने लोग हैं हिस्टिडीन सिक्स, हिस्टिडीन सिक्स एनआईएनटीए कॉलम के बारे में कितने लोग जानते हैं बताइए? आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो हिस्टिडीन सिक्स एनआईएनटीए कॉलम के बारे में जानते हैं? फटाफट बताइए, मुझे बताइए। Histidine six NINTA column, yes, affinity chromatography, Abdullah Khan, very nice, very nice, very nice. Protein purification, affinity chromatography, बिल्कुल सही, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लेरिंजर खोलिए, लेरिंजर खोलिए, लेरिंजर खोलिए, लेरिंजर खोलिए, बिल्कुल। अब्दुल्ला खान, कोई और, कोई और टैग? अब्दुल्ला खान, कोई और टैग, कोई और टैग जिसके बारे में आप जानते हो? अब्दुल्ला खान, कोई और टैग जिसके बारे में आप जानते हो? अब्दुल्ला खान, कोई और टैग? हिस्टिडीन टैग के अलावा कोई और टैग का एग्जाम्पल? हिस्टिडीन टैग के अलावा कोई और एग्जाम्पल?
नहीं नहीं, मैं और कोई किसी और टैगिंग की बात कर रहा हूं, कोई और टैग अब्दुल्ला खान बताया, अब्दुल्ला खान ने किया हुआ है। ग्लूटाथियोन, ग्लूटाथियोन का जो टैग है that is also very very important, याद रखिएगा अब्दुल्ला, बराबर। ग्लूटाथियोन, ग्लूटाथियोन, ग्लूटाथियोन वाला टैग वो, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बराबर। हाँ, ये, ये लेरिंजर में जाके पढ़ लीजिएगा, मिल जाएगा। ये histidine yes, N I N T A column yes, poly A tag नहीं, पॉली ए टैग नहीं, glutathione, Dhananjay Singh is right, glutathione tag is very very important. हाँ, पॉली आर्जिनिन भी ले सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। पॉलीलाइसिन, पॉलीआर्जिनिन आरआरएनए के, आरआरएनए के आइसोलेशन के लिए लेते हैं, आरआरएनए के आइसोलेशन के लिए लेते हैं। खैर बराबर। आइसोल्यूसिन, आइसोल्यूसिन से रिलेटेड क्या याद आता है? आइसोल्यूसिन से रिलेटेड क्या आता है? एएटीएस की प्रूफ रीडिंग याद करिए, वॉटसन में दिया हुआ है। वेलिन और आइसोल्यूसिन, वेलिन और आइसोल्यूसिन के बीच का जो डिफरेंस है वो दिया गया है, नहीं दिया गया। क्रिटिकल फोर रेजिड्यू सीक्वेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है, कहां? Critical four residue sequence phosphotyrosine, glutamate, glutamic acid and isoleucine. ध्यान दीजिए, phosphotyrosine, glutamate, glutamate and isoleucine. कोई मुझे बताएगा, कोई मुझे बताएगा ये कहां मिलेगा? ये मुझे कहां मिलेगा? Phosphotyrosine, glutamate, glutamate, isoleucine sequence कहां मिलेगा? कहां मिलेगा? याद करिए। ना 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 मुन्ना ना, कहां मिलेगा? फटाफट मुझे बताओ कहां मिलेगा, फटाफट बताओ कहां मिलेगा, अर्जेंट में मुझे बताओ कहां मिलेगा। हम्म, जो श्रुति मैम के फेवरेट स्टूडेंट्स हैं वो बता सकते हैं, अदरवाइज कोई नहीं बता पाएगा। जो श्रुति मैम के फेवरेट स्टूडेंट्स हैं वो बता सकते हैं, अदरवाइज कोई नहीं बता पाएगा। श्रुति मैम के यस आरटी के पाथवे में मिलेगा, बिल्कुल आरटी के पाथ, किस जगह मिलेगा आरटी के पाथवे में? आरटी के पाथवे में रिसेप्टर पर मिलेगा। याद करो, याद करो, जिनको नहीं याद है वो लोग थोड़ा थोड़ा सा याद करें। अरे भाई सुनेंगे सुनेंगे सुनेंगे। ये आपके पास ईजीएफ रिसेप्टर, ईजीएफ रिसेप्टर पे ईजीएफ बाइंड किया, यहां पर जो फॉस्फोराइलेशन हुआ, ऑटो फॉस्फोराइलेशन हुआ, तो ये जो एक्टिव साइट है ऑटो फॉस्फोराइलेशन की, यहां पर जो कंजर्व सीक्वेंस पाया जाता है वो फॉस्फोटायरोसिन, ग्लूटामेट, ग्लूटामेट और यस वेरी नाइस, और आइसोल्यूसिन पाया जाता है। ये कंजर्व्ड सीक्वेंस है। अगर इस कंजर्व सीक्वेंस से आइसोल्यूसिन आप हटा दीजिए तो इसका फॉस्फोराइलेशन बंद हो जाएगा, प्लस SH2 डोमेन से बाइंडिंग नहीं होगी, SH2 डोमेन से बाइंडिंग नहीं होगी। याद रखिएगा, याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए अमाइनो एसिड को हम याद करा रहे हैं। अमाइनो एसिड पढ़ रहे हो, अमाइनो एसिड पढ़ रहे हो, Biochemistry जा रहे हो मॉलिक्यूलर में, तो I just wanted to recall you out there. अरे कोई बात नहीं, बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं जो जीवन में नहीं होती है। ल्यूसिन सबसे ज्यादा पाए जाने वाला अमाइनो एसिड है। 9.1% of any protein are leucine amino acid. 9.1 amino acid, 9.1% amino acid of any proteins are leucine. Leucine का रोल कहां कहां है? टीएलआर में, टोल लाइक रिसेप्टर। <laughs> कोई बात नहीं, सब बिटिया धीरे धीरे सब आ जाता है। Toll like receptor, leucine rich repeats, याद रखिएगा, the core component of inflasome, very very important. पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे। हो सकता है आशुतोष सर से बोलें कि वो जब इम्यूनोलॉजी में इन्फ्लेमेशन पढ़ाएं तो वहां पर इन्फ्लासोम भी पढ़ाएं। इन्फ्लासोम का जो पार्ट है, इन्फ्लासोम वो प्रोटीन है जिन प्रोटीन में ल्यूसिन रिच रिपीट्स पाए जाते हैं। बगैर ल्यूसिन रिच रिपीट्स के इन्फ्लासोम नहीं बन सकते, जैसे फैगोसोम उसी तरीके से इन्फ्लासोम नहीं बन सकते। बहुत सारे मेंबर्स जो न्यूरल इनहिबिटर्स के हैं उनमें भी ल्यूसिन यानी एलआरआर पाए जाते हैं। बहुत सारे, बहुत सारे, बहुत सारे पाए जाते हैं, है ना, कई सारे पाए जाते हैं। डन। इसके बाद तुम्हारे पास एक, मैं मैंने 11 ही अमाइनो एसिड ले रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है कि आ, सारे के सारे, बहुत सारे अमाइनो एसिड आप लोग कर सकते हो, देख सकते हो, ऐसा कुछ बहुत प्रॉब्लम नहीं है। लाइसिन, लाइसिन आशना मैम आप लोगों को पढ़ाएंगी, लाइसिन हिस्टोन मॉडिफिकेशन में वो आप लोगों का खून पी जाएंगी पूरी तरीके से, इतना सारा लाइसिन का मॉडिफिकेशन आप लोगों को पढ़ा देंगी, मतलब आप लोग कहोगे ये क्या है। लेकिन मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, मेरी एक रिक्वेस्ट, लॉडिश जिनके जिनके पास है, जिनके जिनके पास भी है लॉडिश, वो लोग यूबिक्यूटिनाइलेशन वाला जो फिनोमेना है जिसमें आइसोपेप्टाइड बॉन्ड बनता है, प्लीज पढ़ लीजिएगा। देखिए बहुत सारी चीजें होती हैं जिन चीजों को हम लोग रिवीजन सेशन में नहीं इंक्लूड कर सकते, हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। क्यों मुश्किल होता है? इसलिए मुश्किल होता है कि that is that is that is very practical type of thing, not all the things can be you know encapsulated in a 2 hours or 2.5 hour session for any educator. So I request everybody, अभी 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 अपनी कॉपी पर, अपनी किताब जहां कहीं भी हो वहीं पे लिख लो कि हमें लॉडिश से, लॉडिश से यूबिक्यूटिनाइलेशन हमें पढ़ना है। यस, नहीं नहीं, सुनो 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 अब्दुल्ला खान, यहां पर ना मेरी मेरी बात ध्यान से सुनो, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करो। वहां पर कई सारे लाइसिन रेजिड्यू मेंशन्ड है, लाइसिन 26 भी मेंशन्ड है, लाइसिन, कई सारे लाइसिन रेजिड्यूज मेंशन्ड है जिन लाइसिन रेजिड्यूज के साथ आइसोपेप्टाइड बॉन्ड बनता है। मैं ये चाहता हूं कि एग्जाम है, ठीक बात है, लेकिन जो बात मैं बोल रहा हूं उसके लिए आप लोग कुछ नया गेन करने के लिए वो पढ़ सकते हैं ना। तो बस लाइसिन में यूबिक्यूटिनाइलेशन में जहां पर लाइसिन के साथ आइसोपेप्टाइड बॉन्ड जो बन रहा है उस आइसोपेप्टाइड बॉन्ड के फॉर्मेशन को कायदे से पढ़ लो। मेरी बात मानो, एक क्वेश्चन तुम्हें मिल जाएगा।
है ना। तो this was the property of, these was the property of amino acid which I can, uh, I thought कि मुझे ये पढ़ाने चाहिए, है ना। आई होप आप लोगों को कुछ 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 नया मिला होगा, टाइम नहीं वेस्ट हुआ होगा, है ना। देखो एक बात मैं बताना चाहता हूं, हो सकता है थोड़ा सा शुरू शुरू में खराब लगे, बहुत सारे लोग देख रहे हैं। ये जो सेशन है ना, वो सेशन, हाँ कहां से पढ़ना है, कहीं से पढ़ लो, विल्सन वॉकर से पढ़ लो, निहारिका पांडे, निहारिका पांडे विल्सन वॉकर से पढ़ लो, लेरिंजर से पढ़ लो, कई सारी बुक्स में दिया हुआ है, कहीं से भी पढ़ लो। और अच्छा टॉपिक है, क्वेश्चन आया है, गेट में भी आया है, सीएसआईआर में है, बराबर। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो, हम लोगों ने इस कोर्स को, तीस दिन के कोर्स को, दुआ करो कि हम ये कोर्स बहुत सक्सेसफुली रन करें। हम लोगों का, हाँ सुनिए, अभी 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 बहुत सेशन बाकी है सना खान। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हम लोगों ने इस सेशन को डिजाइन किया इस तरीके से कि हम लोग बहुत सारी चीजें डिलीवर कर सकें। मुझे लगता है, मैं मैं जब पर्सनली फील करता हूं, हालांकि मुझे लगता है कि नहीं बोलना चाहिए, कि जो नए बच्चे हैं जो थोड़ा तैयारी करना चाह रहे हैं उनके लिए ये ये एक सेशन हो सकता है जिसमें वो ये समझ जाए कि हमें ये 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 पढ़ना है। ये सेशन उनके लिए भी फायदेमंद है, जो लोग तैयारी कर चुके हैं, जो लोग पढ़ चुके हैं, उनको रिवीजन करने का मौका मिलेगा। जो छूट गया वो पढ़ लें, जो पढ़ लिया है वो आप रिवाइज करें। लेकिन मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं चीजों को कुछ नए तरीके से प्रेजेंट करूं और आप लोगों को कुछ नया देकर जाऊं, ताकि आप लोगों का बहुत सारा जो तैयार है उसमें कुछ एड ऑन हो जाए, है ना। तो उसी के लिए आगे बढ़ रहे हैं। तो ये तो एक पार्ट ये हो गया। यस, <laughs> गौतमी के नंबर खराब आए तो गौतमी तब से बेचारी मरी जा रही है कि टेस्ट होंगे। टेस्ट नहीं बंद होंगे, टेस्ट नहीं बंद होंगे, बिल्कुल कोई भी टेस्ट बंद नहीं होगा। टेस्ट के क्वेश्चन हम लोग यहीं पे डिस्कशन कराएंगे, याद रखिएगा। टेस्ट के जो क्वेश्चंस हैं हम लोग यहीं पे बीच बीच में डिस्कशन कराते रहेंगे। डन, आगे बढ़ें, बताएं, आगे बढ़ें। इसी तरीके से, इसी तरीके से बहुत ध्यान से देखो, हाँ पढ़ तो लिया है लेकिन भूल भी जा रहा हूं। बिल्कुल नहीं, मस्त होके आराम से रजाइया, अगर तुम अगर तुम नॉर्थ इंडिया में हो तो रजाई में आराम से केवल हेडफोन लगा के आराम से बैठो और चीजों को केवल सुनो। बिलीव मी, टाइम नहीं वेस्ट होगा। यहां पे वो टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, क्योंकि मैं टाइम वेस्ट कराने के लिए आप लोगों का नाम, मैंने अपने जितने भी मेरे साथी हैं, जितने भी मेरे कलीग्स हैं, जितनी भी मेरी टीम है, मैंने हम सब लोगों ने मिलकर डिसाइड किया है कि किसी भी बच्चे का नुकसान नहीं होना चाहिए, किसी भी बच्चे का नुकसान नहीं होना चाहिए, किसी भी बच्चे का टाइम का नुकसान नहीं होना चाहिए। जो भी बच्चा मेरी क्लास अटेंड करना आ रहा है उसका रिवीजन होना चाहिए और उसको एक ऐसी चीज मिलनी चाहिए जिसमें वो कहे कि नहीं है एग्जाम में। और मैं बता रहा हूं, जो मैं जो मैं हम लोग पढ़ा के जा रहे हैं वो सिर्फ उसी पर्पज से पढ़ा रहे हैं कि जो एग्जाम में आ जाए। तो आप लोग ध्यान रखिए, अच्छा लगता है रहिए, नहीं तो आप घर पे बैठ के अपनी कॉपी खोल के रिवाइज करिए। चलिए आगे बढ़ते, चलो। <clears throat> Then uh, those who are living, they should, they uh, Boost Academy, they should uh, they should search uh, what is the meaning of MSG, whether it is a protein or lipid or nucleotide. <laughs> They should they should they should go for they should go they should go for uh, search what is MSG. It is lipid, protein or nucleotide. You know, monosodium glutamate, what is it? Isn't it? That's joking, and this is the part of the joke, don't tell. <laughs> Aman भाई, चलो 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 चलो, कोई बात नहीं, ठीक है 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 ठीक है। <laughs> चलो, तो बहुत सारे मॉडिफिकेशंस हैं, बहुत सारे मॉडिफिकेशंस हैं। मॉडिफिकेशन में क्या है, जैसे फॉस्फोसराइन है, फॉस्फोथ्रियोनिन है, फॉस्फोटायरोसिन है, बराबर, एन मिथाइल आर्जिनिन है, एन मिथाइल आर्जिनिन है, बहुत ध्यान से देखिएगा। फिर इसी तरीके से एसिटाइल लाइसिन है, ये एसिटाइल लाइसिन हो रहा है ना। इसी तरीके से एडिनाइल टायरोसिन है, इसी तरीके से ग्लूटामेट मिथाइल ईस्टर है, है ना। ये सारे के सारे जो ये जो आपको गुलाबी गुलाबी कलर में जो दिखाई दे रहे हैं ना, ये गुलाबी दिखाई दे रहा है, रेड दिखाई दे रहा है, पिंक पिंक दिखाई दे रहा है कि रेड दिखाई दे रहा है? हाँ, ये जो पिंक पिंक आपको दिखाई दे रहा है, these are the modification, just go go with it. हो सकता है पूछ ले, कभी कभी पूछ सकते हैं, नहीं तो नहीं भी पूछेंगे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि वो आपसे पूछे। डन डन, क्लियर, ओके। चलिए, तो आपका क्या क्या खत्म हो गया, आपसे मैंने क्या क्या आज खत्म, अभी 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 तक मैंने क्या क्या खत्म कर दिया, अभी तक मैंने आपका खत्म किया structure of amino acid, property of amino acids, ये मैंने खत्म कर दी, बराबर। तो अभी तक के डेढ़ से डेढ़ घंटे के सेशन में मैंने आप लोगों का खत्म किया, that is your structure of amino acids and properties of amino acid. अब आते हैं पीआई ऑफ अमाइनो एसिड। इतने सारे लेक्चर्स आप लोगों ने पढ़े होंगे पीआई ऑफ अमाइनो एसिड के कि टेंशन लेने की जरूरत नहीं है सभी लोग। और मुझे लगता भी नहीं कि अब वो लोग पीआई ऑफ अमाइनो एसिड पे क्वेश्चन वेस्ट करेंगे, लेकिन धर्म है, पढ़ना धर्म है, पढ़ाना भी धर्म है। तो तीन तरीके के अमाइनो एसिड, बल्कि चार कैटेगरी में हम बांट सकते हैं। आ, हाँ, चार हाइड्रोपैथी इंडेक्स पढ़ा दिया बेटा हमने, ठीक है, बता दिया, शुरू में ही बता दिया, तुम लेट आई होगी। तो पहला नॉन पोलर अमाइनो एसिड या non polar amino acids and non ionizable amino acids, non io ionizable amino acid, है ना, थैंक यू विश्वास जी। Non ionizable amino acids, non ionizable amino acid कौन कौन से, नॉन पोलर सभी को पता है कौन कौन से, ग्लाइसिन है, एलानिन है, आइसोल्यूसिन है, वेलिन है, मिथाइलिन मिथा, मिथियोनिन है, आपका फिनाइल एलानिन है, जितने भी ये सब नॉन पोलर अमाइनो एसिड उनकी हम बात करें, बराबर। और फिर उसके बाद उसके बाद नॉन आयनाइजेबल अमाइनो एसिड जैसे सराइन है, थ्रियोनिन है, ग्लूटामिन है, और आपका जो आपका एस्पराजिन है, इन इन अमाइनो एसिड की हम बात कर रहे हैं। तो जितने भी नॉन पोलर अमाइनो, जितने भी नॉन आयनाइजेबल amino acids हैं, डन, समझिए नॉन आयनाइजेबल का मतलब क्या है, जिन जो अपनी बैकबोन को छोड़कर अपने ग्रुप से या अपनी साइड चेन से ना तो प्रोटॉन ले सकते हैं ना प्रोटॉन दे सकते हैं, ये नॉन आयनाइजेबल कहलाते हैं, है ना। तो जितने भी amino acids, yes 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 yes, protein is charged molecule और नॉट, पता नहीं यार, ये तो बहुत बड़ी बात है। <laughs> चलो खैर <laughs> बहुत बड़ी बात पूछी, चलो खैर बताते हैं, समझो सुनो तो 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 बहुत ध्यान से देखो, बहुत ध्यान से देखो। तो अब ये जितने भी अमाइनो एसिड, चाहे वो ग्लाइसिन हो, चाहे वो एलानिन हो, चाहे वो आइसोल्यूसिन हो, चाहे वो वैलिन हो, मिथाइल मिथियोनिन हो, ये हो, इतने सारी चीजें हो, कोई दिक्कत नहीं। अगर इनका पीआई, पीआई मतलब net charge, net charge on given pH हम निकाल सकते हैं, net charge on given pH और the pH at which the net charge is zero, दोनों ही चीजों को हम लोग कंसिडर कर सकते हैं, net charge on given pH और vice versa the zero charge, zero charge at any pH, at any pH, ये दोनों ही डेफिनेशंस को कंप्लाई ऑफ करता है, that is a isoelectric point, बराबर, दैट्स अ आइसोइलेक्ट्रिक। यहां पर आइसो आयोनिक पॉइंट भी आता है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट भी आता है, कई कई तरीके की डेफिनेशन आती है, मैं उसमें ड्रैग नहीं करना चाह रहा, काम की बात समझेंगे। तो NH3 plus C double bond O minus, this is a pK1. Why this is pK1 and this pK1 lies in an acidic range? Why this lies in an acidic range? Because it can easily be protonated, and once it is protonated, then it becomes, then it becomes neutral or uncharged. So protonation of carboxy terminus at the pH known as pK1. और दूसरे शब्दों में बोल सकते हैं क्या, जिस pH पर कार्बोक्सी टर्मिनस प्रोटोनेट हो जाए, that is known as pK1 in a simple meaning. And the pH at which this is deprotonated, this is known as pK2, or the pH at which, pH at which NH3 plus is deprotonated, then it is known as, then it is known as pK2, or it lies in alkaline pH or pH between 7 to 14, and this lies between 7 to 1. बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। जो लोग पहली बार पीआई पढ़ रहे हैं, जो लोग इसके बाद पहले भी पढ़ चुके हैं, उन लोगों के रिवीजन के लिए I must, I must include a point. कौन सा पॉइंट समझने की कोशिश करेंगे। अगर पीके वन वो पीएच है जिस पीएच पर कार्बोक्सी टर्मिनस प्रोटोनेट हो रहा है, तो pK1 की वैल्यू जैसे जैसे क्लोज टू जीरो बढ़ेगी वैसे वैसे it will be very hard to protonate, hard to protonate. याद रखिएगा, जैसे अगर किसी स्पीशीज का pK1, ध्यान देंगे, किसी स्पीशीज का pK1 क्या है, से 2 है और इसका pK1 3 है। So that means it needs 10 to the power of minus 2 moles of H plus ions to get converted into this, and this need 10 to the power of minus 3 moles of H plus ion to get protonated. So obviously this concentration is low. This concentration is low. Matlab this is weakly, this is weakly ionic and this is very strongly ionic. तो जैसे जैसे pK1 की वैल्यू 1 या 0 के पास बढ़ेगी, it will be, it will be very hard to protonate. And similarly vice versa, similarly vice versa, you can easily see that if, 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 if NH3 plus, NH3 plus के structure को अगर हम दिखाने की कोशिश करें तो ये NH3 plus का structure है, यहां पर पॉजिटिव इसलिए लिया क्योंकि एक एक्स्ट्रा वैलेंसी है। अगर इससे डीप्रोटोनेट कर रहे हैं और डीप्रोटोनेट करने के लिए हमें OH आयन चाहिए, इसीलिए इसका जो pK2 value होता है that lies always in a alkaline environment. किसमें डिपेंड करेगा? एल्कलाइन एनवायरनमेंट पर डिपेंड करेगा। इस एल्कलाइन एनवायरनमेंट की वजह से इसका pK2 बनता है। तो जैसे जैसे pK2 14 के पास बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे इस स्पीशीज से H plus ion निकालना मुश्किल होता जाएगा, वैसे वैसे हार्ड होता चला जाएगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम आर्जिनिन, ध्यान देंगे, जो लोग, जो लोग जानते हैं, जो लोग समझते हैं, वो लोग देखें, आर्जिनिन का पीकेआर वैल्यू 12 होता है, 12.48, 12.58 या जो भी होता है, 12 होता है। तो इसका मतलब इससे H plus ion निकालना बहुत मुश्किल है, जबकि लाइसिन का pK2, लाइसिन का पीकेआर जो है that is 10.58 which is more easy. मतलब लाइसिन से लाइसिन को डीप्रोटोनेट करना, लाइसिन की साइड चेन को डीप्रोटोनेट करना, it's much more easy than the arginine, than the arginine simply. तो अगर हम यहां पर पीआई की बात करें तो सभी लोगों ने बहुत अच्छी तरीके से देखा होगा, बहुत सारे लेक्चर्स पढ़े होंगे कि जितने भी non polar non ionizable amino acids हैं उनके लिए हम पीआई निकालते हैं PK1 plus PK2 divided by 2 से। सभी को पता होगा, कुछ मैं नया नहीं बता रहा हूं, बहुत आसान है। लेकिन अगर इसके टाइट्रेशन को देखा जाए तो टाइट्रेशन में हम पीएच वन से जब हम मूव करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें पीके वन मिलता है, फिर हमें पीआई मिलता है और फिर हमें पीके टू मिलता है, फिर हमें 14 पीएच मिलता है, है ना। तो अगर हम किसी भी नॉन पोलर अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर को देखें तो 1 से लेकर पीके वन तक की रेंज में जो स्ट्रक्चर मिलेगा that will be NH3 plus CH CH3 and COO minus COOH. So the structure, the charge will be plus 1 from 1 to PK1. यही क्वेश्चन बनेगा, यही क्वेश्चन बनेगा, बहुत ध्यान से। PK1 से लेकर PK2 तक जो ओवरऑल स्ट्रक्चर बनेगा वो NH3 plus CH C double bond O minus बनेगा और CH3 मिलेगा, तो ओवरऑल चार्ज जीरो मिलेगा और एग्जैक्टली बैलेंस्ड पीएच मतलब जहां पर इक्वल डिस्टेंस लगेगी दैट विल बी जीरो। इसके बाद PK2 से 14 के बीच में जो लगेगा वो जो चार्ज बनेगा that will be your NH2, that will be your CH, that will be COO minus and that is your CH3, so it will be minus one. एक बात सबको यहां पर ध्यान रखनी, बहुत इंपॉर्टेंटली यहां पर याद रखनी है, क्या इंपॉर्टेंटली याद रखनी है कि नॉर्मली PK1, नॉर्मली PK1 2 लिया जाएगा, नॉर्मली, नॉर्मली ध्यान रखेंगे सभी के अमाइनो एसिड के लिए नॉर्मली PK1 की वैल्यू आप 2 लेंगे और PK2 की वैल्यू केवल दो अमाइनो एसिड को छोड़कर 9 लेंगे। ध्यान देंगे, 9 लेंगे, बहुत ध्यान से समझेंगे। सारे के सारे अमाइनो एसिड के लिए नॉर्मली PK1 की वैल्यू 2 होती है और PK2 की वैल्यू 9 होती है, बराबर। तो PK2 की वैल्यू, PK1 की वैल्यू 2 होने का मतलब जितने भी कार्बोक्सी टर्मिनस हैं वो PH2 पर प्रोटोनेट हो जाएंगे सारे के सारे अमाइनो एसिड के, और most of the amino acid का एन टर्मिनल और अमाइनो ग्रुप डी प्रोटोनेट हो जाएगा और NH2 में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अब 9 पीएच 9 पर हो जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर? अब कौन कौन से अमाइनो एसिड ऐसे हैं जिनका PK2 9 नहीं होता है या 9 के बराबर नहीं होता है, तो बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करो, हो सकता है कभी तुमसे क्वेश्चन में पूछ ले। पहला, proline has pK2 value 11, pK2 value 11, ये क्वेश्चन तुमसे पूछा जा सकता है, ध्यान देना। जो प्रोलिन है वो प्रोलिन pK2 वैल्यू जो है आपकी, that pK2 value can be, can be 11, वो 11 होगी। डन।
पीके टू वैल्यू 11 होगी। और किसकी वैल्यू 9 से ज्यादा होगी? देखो सबकी सबकी पीके टू वैल्यू 9 के आसपास है, सबकी पीके टू वैल्यू 9 के आसपास। सिस्टीन की पीके टू वैल्यू 10.28 होती है। तो प्रोलिन और सिस्टीन दो ऐसे अमाइनो एसिड हैं जिनकी पीके टू वैल्यू 9 से ज्यादा, यानी कि प्रोलिन की सबसे ज्यादा दैट इज 11 एंड और बाकी सबकी सिस्टीन की that is PKR value, that's a PKR value, that's not a PK, हाँ, that's a PK2 value, that's a 10.28। अब यहां पर थोड़ा सा समझने की भी जरूरत है, थोड़ा सा क्या समझने की जरूरत है, थोड़ा सा क्या समझा जा सकता है, बहुत ध्यान से देखा जा सकता है। जैसे मैंने बोला कि सारे के सारे अमाइनो एसिड के पीके टू वैल्यू जो है वो 9 के आसपास है, तो सारे के सारे अमाइनो एसिड में जो NH3 मिल रहा है वो NH3 मिल रहा है, उसकी वैल्यू 9 है। जो तुम्हारा प्रोलिन मिल रहा है, बहुत ध्यान से देखो, प्रोलिन में ये है आपका NH2 प्लस, मतलब जो टेट्राहाइड्रोपायरल रिंग है उसकी वैल्यू 11 है, बराबर। और इसी तरीके से अगर हम आर्जिनिन में देखें तो आर्जिनिन में ग्वानाडीनियम ग्रुप की जो वैल्यू है दैट इज 12। तो सबसे जल्दी प्रोटोनेट होगा normal amino group, imino group of proline उसके बाद में आयोनाइज होगा, और इमिडाजोल ग्रुप और जो ग्वानाडीनियम ग्रुप है वो सबसे बाद में आयोनाइज होगा। मतलब, मतलब सबसे ज्यादा स्ट्रांगली, बहुत स्ट्रांग जो पोलर है या जो बहुत स्ट्रांगली बॉन्डेड है that is your guanidinium group, come strongly bonded है that is your imino group of proline, और जो सबसे इजीली प्रोटोनेट हो सकता है, बहुत इजीली आयोनाइज हो सकता है, that is your amino group. ये बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आप लोगों को समझनी चाहिए। बताएं मेरी बात समझ में आई? मेरी बात, मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि जितने भी अमाइनो एसिड, सारे के सारे अमाइनो एसिड का जो पीके टू वैल्यू है वो 9 के आसपास है, एक्सेप्ट 2। कौन कौन से? प्रोलिन 3 ले लीजिए, प्रोलिन अगर हम साइड चेन भी कंसिडर करें तो आर्जिनिन, तो प्रोलिन की जो वैल्यू है वो 11 के आसपास। इसका मतलब अमाइनो ग्रुप और इमिनो ग्रुप ऑफ प्रोलिन में जो आयनाइजेशन बिहेवियर है वो डिफरेंट है। आयनाइजेशन बिहेवियर कैसे डिफरेंट है? Yes, what about cysteine? Cysteine has a side chain. Cysteine side chain की बात करें, सिस्टीन और आर्जिनिन दोनों ही एसएच है, यहां पर एसएच है, यहां पर अमाइनो ग्रुप नहीं है, इसीलिए मैंने सिस्टीन का नाम यहां नहीं लिया। ध्यान दो, सिस्टीन में एसएच होता है इसलिए मैंने सिस्टीन का नाम नहीं लिया। अमाइनो ग्रुप की साइड चेन में तुम्हारे पास ग्वानाडीनियम ग्रुप होता है इसलिए मैंने अलग लिया। तो अगर केवल हम केवल इन्हीं दोनों के बीच के डिफरेंस को देखें, दोनों का जो पीके टू वैल्यू है, हम पीके टू वैल्यू की बात करें तो एक में अमाइनो ग्रुप है और एक में इमिनो ग्रुप है। तो which is most powerful and what do you mean by the most powerful? Powerful से क्या समझोगे?
पावरफुल से क्या समझ में आता? पावरफुल से अगर मान लो कोई भी बहुत पावरफुल आदमी है, उससे पैसे लेना या उसकी कोई चीज छीनना इतना आसान तो नहीं होता, बहुत मुश्किल होगा, है ना। मोहब्बत से दे दे तो दे दे, नहीं तो नहीं देगा। और वो भी अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट में, अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट जब तक उसका कोई तुमसे काम नहीं फंसेगा वो धेला नहीं देगा तुमको कुछ। तो जो अमाइनो ग्रुप है वो थोड़ा सा मॉड्यूलेटेड है, सिंपल है, मिडिल क्लास टाइप है, ठीक है भैया ले जाओ तुम यार, हमारा क्या है, हम दोबारा प्रोटोनेट हो जाएंगे, है ना। और yes, hard to take, yes yes, not easily protonated, yes, strongly attached. तो imino group of proline can not easily donate its proton और even take up the proton. तो ना तो अमीर आदमी, जो बड़े आदमी हैं जिनके पास पैसा बहुत ज्यादा है ना, वो उनको ना तो उनसे पैसा ले सकते हो ना तुम उनको बहुत आसानी से पैसा दे सकते हो। वो पैसा देना शुरू करेगा तो वो तुमसे बोलना शुरू करेगा ये हमको पैसा काहे दे रहा है। <laughs> तो मतलब एक, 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 एक चीज ये हो सकती है, पॉसिबिलिटी है। तो ये बात बहुत ध्यान से देखने की है कि याद रखिए अमाइनो, इमिनो और ग्वानाडीनियम ग्रुप के आयोनाइजेशन बिहेवियर अलग होते हैं, ध्यान देना। और यहीं पे और इमिडाजोल रिंग का आयोनाइजेशन बिहेवियर और कमजोर होता है, मतलब आप हिस्टिडीन को पीएच सिक्स पे प्रोटोनेट भी कर सकते हैं, पीएच सिक्स पे डीप्रोटोनेट भी कर सकते हैं। तो सबसे सस्ता मद्दा वाला प्रोटोनेशन जो होता है वो इमिडाजोल रिंग पर होता है ना, सबसे सस्ता वाला जो प्रोटोनेशन होता है। उससे थोड़ा महंगा वाला, थोड़ा स्ट्रांग वाला अमाइनो ग्रुप पर होता है, जो सारे के सारे अमाइनो एसिड, बराबर। और उससे महंगा वाला प्रोलिन पे होता है, और सबसे महंगा वाला ग्वानाडीनियम आर्जिनिन पे होता है। आर्जिनिन सबके पिताजी कहते हैं, हम किसी से ना प्रोटॉन लेंगे ना किसी को प्रोटॉन देंगे, और इसी तरीके से जाओ। हाँ, तो सबसे महंगे वाले सिस्टीन हमने इसलिए नहीं डिस्कशन किया क्योंकि सिस्टीन में एसएच ग्रुप होता, अमाइनो ग्रुप नहीं होता। My point is clear? बोलो बच्चा, अबे तारीफ भी कर दिया करो कभी कभी। Almost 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 Aniket Kaushal, almost, है ना। तो अगर अगर हम इसको बहुत ध्यान से देखें, क्रिस्टल क्लियर, अगर हम बहुत ध्यान से देखने की कोशिश करें, ध्यान से देखने का क्या मतलब, तुम्हारा इमिडाजोल, इमिडाजोल, दूसरा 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 अमाइनो ग्रुप, अमाइनो ग्रुप, तीसरा तीसरा तुम्हारा क्या हो गया, तीसरा तुम्हारा हो गया that is your imino group, imino group. चौथा क्या हो गया, चौथा तुम्हारा क्या हो गया, that is a guanidinium group. ये हो गया, ये हो गया। <laughs> आ, अच्छा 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 अच्छा, चलो यार, एक्चुअली में होता क्या ना कि मेरी मेरी आत्मा जो है ना, थोड़ी सी जब से मैं पढ़ा रहा हूँ या जब से मैं पढ़ रहा हूँ तब से, जब से बायोलॉजी पढ़ रहा हूँ तब से मुझे यही समझ में आता कि बगैर केमिस्ट्री के बायोलॉजी कुछ नहीं होती। तो अब लोगों को धीरे धीरे समझ में आने लगा कि हाँ बायोलॉजी केमिस्ट्री के बगैर कुछ नहीं होती। <laughs> तो ये अच्छा लगता है मुझे देख के, ये बहुत बड़ा चेंज है, ट्रांजिशन है बहुत बड़ा, कि लोगों को अच्छी बात है ये समझ में आ रही है कि chemistry is everything. To learn the biology you first you learn the chemistry. Yes. अरे बेटा क्या छोट, ये मैं छोटा सा कोचिंग मास्टर मेरे जैसा क्यों बनोगे भाई? मेरे जैसा मत बनो, साइंटिस्ट बनो, रिसर्चर बनो, अच्छे रिसर्चर बनो, ईमानदार आदमी बनो, ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रेदर रेदर मेरे जैसा बनने की जरूरत नहीं, मैं बहुत छोटा आदमी हूँ। <laughs> I can not be idol for anyone. चलो खैर, I don't want to be idol for anyone. मैं जैसा हूं वैसा ठीक हूं, मैं बहुत छोटा इंसान हूं, बहुत बहुत <laughs> यस। खैर चलो हो गया ये। तो ये तुम्हारे अमाइनो एसिड का पीआई केवल non polar, non polar, non ionizable के लिए था। तो मैं जो पीके वन और पीके टू बता रहा था उसी के बारे में। अब अगर हम आ, हाँ हाँ बिल्कुल <laughs> चलो अब दूसरा अमाइनो एसिड क्या है तुम्हारे पास? ग्लूटामेट है और एस्पार्टेट है। ग्लूटामेट है एंड एस्पार्टेट, बहुत ध्यान, नॉट मॉडेस्ट यार, this is truth. I am not modest, I don't want to be modest. Modest बनने का कैसा कि मुझे कोई शौक नहीं। किसमें प्रेजेंट होता है? कोमल जर्मल imidazole, imidazole that is in histidine बेटा, दैट्स इन हिस्टिडीन, याद करो अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया, that is in histidine, that is in histidine, yes, that is an imidazole ring. It is easily protonated at pH 6. Uh, तुम थोड़ा सा pH 6 से नीचे आओगे ना, it will be protonated and above it will be, it will be deprotonated. पढ़ेंगे इसको भी जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, है ना। तो जो ग्लूटामेट और एस्पार्टेट है इनमें एक सी एच थ्री ज्यादा होता है, एक मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप ज्यादा होता है। कई बार पढ़ चुके हो यार, केवल रिवाइज कर लो जल्दी जल्दी, इस पर टाइम मत वेस्ट करो, वरना फिर वरना फिर लेके बैठोगे यही इसी से और क्वेश्चन वोश्चन आना नहीं आएगा। पेप्टाइड से मैं तुम लोगों को पहले लिख के दे रहा हूं, अमाइनो एसिड के पीआई से क्वेश्चन नहीं आएगा, जल्दी जल्दी बस रिवाइज कर लो। इसमें दो है, तो एक पीके वन हो गया, एक पीके आर हो गया और एक पीके टू हो गया, बराबर। पीकेआर और पीके वन दोनों ही एसिडिक रेंज में लाई करेंगे। जो क्वेश्चन बन सकता है, जो मेरा दिल कहता है जिससे क्वेश्चन बनेगा, वो क्वेश्चन क्या बनेगा? टाइट्रेशन से बनेगा। पहले पड़ेगा वन, फिर पड़ेगा पीके वन, फिर पड़ेगा पीआई, ध्यान दो रोना नहीं बाद में, पीकेआर, फिर पड़ेगा पी पीके टू और फिर पड़ेगा फोर्टीन, बराबर। यहां पर प्लस वन चार्ज होगा, मर मत जाना, सुनो सुनो मनो, प्राण मत त्याग देना, देखो इधर, प्राण बिल्कुल मत त्याग देना, देखो इधर, हाँ समझो इधर, यहां से लेकर यहां तक जीरो मिलेगा, यहां से लेकर यहां तक पीकेआर से लेकर ये तुम्हें, ये तुम्हें मिलेगा माइनस वन और यहां से लेकर यहां तक माइनस टू मिलेगा। घर जाके आराम से बैठ के बनाते रहना, बराबर। और जो तुम्हारा पीआई वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, जो जिस रेंज में जीरो मिलता है उस रेंज का average PK one plus PK R divided by two. बोलो हाँ या ना। स्ट्रक्चर बना के दिखाएं, स्ट्रक्चर बना के दिखाएं क्या?
Structure बना के दिखाएंगे आप कि क्यों प्लस वन होगा, क्यों जीरो होगा, क्यों माइनस वन होगा, क्यों माइनस टू होगा। बोलो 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 बोलो। नहीं नहीं ना, अरे बच्चा बोलो बोलो बोलो, अरे पूछ लो, अरे शर्माओ नहीं, शर्माओ नहीं, शर्माओ अरमाओ नहीं, ऐसे शर्माओ नहीं, ससुराल में थोड़ी ना, शर्माओ अरमाओ नहीं, शर्माओ अरमाओ नहीं। <laughs> हाँ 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 हाँ, नहीं टाइम तो ले गई लेगा, मेरे पास कौन से टाइम की कमी है। हाँ <laughs> मुझे कौन सा डेट पे जाना है। <laughs> तुम लोगों को जाना हो तुम बताओ, नहीं ना। <laughs> एग्जाम्पल, अरे जियो मेरे अक्षय कुमार, <laughs> जियो मेरे अक्षय कुमार, <laughs> अभी तो बताए थे। चलो अच्छा कोई बात नहीं, मत पढ़ो, मेरा क्या है, मैं कुछ अगला बता दूंगा। ठीक है, तो एल्कलाइन अमाइनो एसिड जो है, <clears throat> नो सर कोई बात, आ जियो, जितने लोग मतलब जितने लोग पढ़ रहे हैं ना, मतलब वो इस माइंड, वो मतलब दो बातें तो क्लियर हो रही हैं, जितने लोग पढ़ रहे हैं, जो लोग जवाब दे रहे हैं, जो लोग आंसर कर रहे हैं, ये बात तो बहुत क्लियर हो रही है कि हाँ वो लोग प्रिपेयर्ड हैं, अच्छी चीजों के लिए प्रिपेयर्ड हैं और लोगों को मालूम है कि कहां से क्या पढ़ना है, है ना। चलो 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 चलो। <laughs> अच्छा सीएसआईआर जेआरएफ के साथ जाएंगे डेट पर, अच्छा अबे जाओ बे बेकारी हो, डेट पे ही जाना तो सीएसआईआर जेआरएफ के साथ ही जाओगे, अबे जाना तो किसी आईएएस के साथ डेट पे जाओ, मतलब जेआरएफ के साथ ही क्यों जाना है तुम्हें? <laughs> जेआरएफ तो गरीब होता है, <laughs> उसको बेचारे को मिलता ही क्या है। <laughs> हम लोग तो सिर्फ साइंस की सेवा कर रहे हैं, we are just serving the science, we are getting nothing, we are JRF scientist are getting nothing. हम लोगों को कुछ मिल विल नहीं रहा, हम लोग सिर्फ समाज की सेवा कर रहे हैं, हम लोग तो मतलब पढ़े लिखे संत हैं, इसलिए कुछ परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब डेट पर ही जाना तो I S Y S के साथ जाओ तो ज्यादा ठीक रहेगा, है ना। Underpaid, obviously we are underpaid, scientist are underpaid. हाँ और क्या, scientist are underpaid. We discover drugs, we save the world from the COVID, we save the world from many diseases, many pandemics, many, yes. <laughs> Oh, thank you, Ruz. <laughs> मुझे भी पता है वो क्या कहना चाह रही थी, लेकिन <laughs> yes, yes, okay. Just keep respect, don't date. <laughs> M S I don't know, यही मुझे पता होता तो मैं खुद ही आई एस से शादी कर लेता। चलो चलो, अबे यार तुम लोग ना फालतू में टाइम वेस्ट करा रहे हो। चलो basic amino acid. Sir antibiotic resistance कहाँ से लाए? Uh, when I was doing MSc thought I will become scientist till now. <laughs> चलो चलो चलो, साइंस इज अ लव। ये एक बात ध्यान रखो ना, मैं जो भी पढ़ रहा हूं, मैं जो भी पढ़ा रहा हूं, या तुम लोग जो भी पढ़ रहे हो पढ़ा रहे हो, इसके दो ही चीजें हो सकती है, तो तुम मजबूरी में पढ़ रहे होगे या चॉइस से पढ़ रहे होगे। जो चॉइस में पढ़ रहे होंगे, जो अपनी अपनी इच्छा से पढ़ रहे होंगे, जो अपनी मोहब्बत से पढ़ रहे होंगे साइंस को, वही सफल होंगे। जो मजबूरी में पढ़ रहे होंगे वो सफल सफल नहीं होंगे। बता दे रहा हूं, लिख के दे रहा हूं, चाहे कुछ मानो। ठीक, बेसिक अमाइनो एसिड क्या है? Lysine, arginine and histidine. Lysine, arginine, histidine, कोई भी लाइसिन आर्जिनिन, अगर हम लाइसिन के लाइसिन के स्ट्रक्चर को अगर हम बनाएं तो लाइसिन के स्ट्रक्चर में सी एच टू फोर बना लेते हैं, सिंपल सा जल्दी जल्दी कर लेते हैं। तो आपके पास पी के वन मिल रहा है, पी के आर मिल रहा है और पी के टू मिल रहा है। पी के टू और पी के आर जो है, आ, <clears throat> चलो यार ठीक है ना यार, तुम लोग बहुत जल्दी पॉलिटिकल हो जाते हो। चलो देखो, तो पी के आर और पी के टू दोनों ही एल्कलाइन में, एल्कलाइन में मिलते हैं, एल्कलाइन रेंज में मिलते हैं। ठीक है, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो। ठीक है, चलो बहुत ध्यान से देखो, बहुत ध्यान से समझो। तो एल्कलाइन रेंज में मिलते हैं, टाइट्रेशन पे जाओ, क्योंकि मुझे लग रहा है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ टाइट्रेशन से क्वेश्चन आएगा। तो वन, वन के बाद पी के वन, पी के वन। अब तुम लोग बताओ इसके बाद क्या आएगा, एल्कलाइन अमाइनो एसिड के लिए क्या आएगा? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ क्या आएगा, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अरे चलो छोड़ो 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 छोड़ो, दुखी दुखी नहीं हो, अब बताओ। चलो एल्कलाइन अमाइनो एसिड के बाद टाइट्रेशन में पी के वन के बाद क्या आएगा, पी के वन के बाद क्या आएगा? चलो बताओ यार, जल्दी जल्दी बताओ, फिर टाइम नहीं नहीं अभी अभी अगला लेक्चर भी है, जर्नल, अभी जर्नल सेक्शन, जनरल एक, जनरल सेक्शन ए का भी, जनरल सेक्शन ए का भी क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। आ पी के थ्री, वाह अंजना शर्मा, वाह जियो मेरे लाल, हम्म हट नालायक, पी आई, जबरदस्ती पी आई, पी के टू आएगा, पी के टू आएगा, पी के टू के बाद पी आई आएगा, पी आई के बाद पी के आर आएगा और पी के आर के बाद फोर्टीन आएगा। That is for lysine and arginine. चुल्लू भर पानी में जाके डूब मरो, इसीलिए हम चिल्ला रहे थे एक घंटे से। लाइसिन का, लाइसिन का पी के वन टू, पी के, पी के आर, पी के आर टेन पॉइंट फाइव एट और पी के टू नाइन होता है।
पीके टू नाइन होता है। तो पहले पीके वन मिलेगा, पीके टू, पीके वन मिलेगा, फिर उसके बाद ये पीके टू मिलेगा नाइन, फिर पीकेआर मिलेगा टेन पॉइंट फाइव एट, और फिर उसके बाद पीकेआर में, सॉरी, पीआई, सॉरी, पीआई पे चार्ज जीरो मिलेगा और जो चार्ज मिलेगा वो जीरो ऑलमोस्ट टेन के आसपास मिलेगा। यहां पर पीकेआर वैल्यू टेन पॉइंट फाइव एट मिलेगी और ये पीकेआर फोर्टीन मिलेगा। ये लाइसिन और आर्जिनिन के लिए। हिस्टिडीन के लिए वन के बाद पीके वन तो मिलेगा, लेकिन पीके वन के बाद सीधे सीधे पीकेआर मिल जाएगा। पीकेआर के बाद पीके, पीकेआर के बाद तुम्हारा पीआई मिलेगा, पीआई के बाद पीके टू मिलेगा, पीके टू के बाद फोर्टीन मिलेगा। दैट इज फॉर हिस्टिडीन। याद रखना, कई बार बताया हुआ है, गड़बड़ सड़बड़ नहीं करना, क्योंकि हिस्टिडीन का पीकेआर वैल्यू सिक्स होता है और पीके टू वैल्यू नाइन के आसपास होता है, तो गड़बड़ नहीं करना। मैं दस बार बोल चुका हूं कि लाइसिन और आर्जिनिन के लिए जो टाइट्रेशन है, लाइसिन आर्जिनिन का टाइट्रेशन सेम होता है और हिस्टिडीन का जो टाइट्रेशन है वो अलग से काम करता है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो रही है? इतनी बात क्लियर हो रही है? नहीं क्लियर हो रही? तो इतनी बात जो आपके सामने है, मेरे बात बहुत ध्यान से देखो और समझने की कोशिश करो। कल, कल मेरा काहे का लेक्चर है? कल मेरा काहे का लेक्चर है? चलो मुझे बताओ कल मेरा किस चीज का लेक्चर है, जल्दी जल्दी बताओ मुझे। कल मेरा, हाँ कल है लिपिड्स एंड विटामिन्स का लेक्चर है ना। तो कल हमें लिपिड्स एंड विटामिन्स भी हम पढ़ेंगे, कल हम लिपिड्स एंड विटामिन्स भी पढ़ेंगे। सुनो मेरी बात, लिपिड्स एंड विटामिन्स पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम पेप्टाइड का पीआई निकालना सीखेंगे, क्योंकि थोड़ा सा, थोड़ा सा फ्रेश माइंड में पढ़ोगे तो वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो हम पंद्रह मिनट में पीआई ऑफ पेप्टाइड निकालना शुरू करेंगे, पेप्टाइड का पीआई निकालेंगे, फिर उसके बाद लिपिड्स पे आएंगे और लिपिड्स के बाद विटामिन्स पे आएंगे। दोनों ही चीजें खत्म करेंगे बहुत शार्प। कल सुबह पहले आशना मैम पढ़ाएंगी, फिर मैं पढ़ाऊंगा। Those who wants to take subscription for yearly, the, for yearly mode for one year, fee is twenty-five thousand five hundred, and they can, they can write, they can use a promo code that is revise, और revise use कर सकते हैं, टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। करना हो लेना हो ले लो, नहीं कोई बात, जैसी तुम्हारी इच्छा। मेटाबॉलिज्म का पढ़ेंगे, follow the, follow the notification, सब कुछ यूनिट वाइज चलेगा। आप नोटिफिकेशन फॉलो करिए, नोटिफिकेशन फॉलो करिए सारे के सारे। Yes yes, below six it will be protonated, बिल्कुल नोटिफिकेशन फॉलो करिए। शाम को श्रुति मैम, अभी अभी सेक्शन ए की क्लास होगी एक से ढाई, एक से ढाई सेक्शन ए की क्लास होगी। तीन बजे से सात बजे तक unit two mitosis meiosis cell cycle, Ashutosh sir basics of mitosis meiosis पढ़ाएंगे। फिर उसके बाद, उसके बाद श्रुति मैम सेल साइकिल का पार्ट पढ़ाएंगी, तो सेल साइकिल वाला जो पार्ट है वो पढ़ाएंगे, तो आप लोग वो ध्यान रखिएगा। आज का क्लास खत्म हुआ या बारह चाल, बारह तीस तक चले, अब बड़ा परेशान हूं। चलो आज का क्लास खत्म हुआ, जय राम जी की, bye bye, tata, take care, all the best.